गुट अफ्टिनून एवरीवन जल्दी से मुझे एक बार बता दीजे क्या अपनी ओडियो वीडियो सब कुछ सब कुछ बड़िया बड़िया है या रही है जल्दी से बता दीजे सर अपनी ओडियो वीडियो सब कुछ बड़िया बड़िया है या रही है क्या आप मुझे स शांदा शांदा मुझे जल्दी से बता दीजे क्या सब कुछ सब कुछ बढ़िया बढ़िया है अपना या नहीं ओके जल्दी से बता दीजे क्या आप लोग मुझे देख पा रहे हैं एवरीवन जल्दी से जल्दी से अपना नाम लिख दीजे किस सिटी से आप हैं जल्दी से लिख दीजे बिकॉस आज जो है बहुत मज़ा आने वाला है आज बहुत मज़ा आने वाला है सर्थ थोड़ा से system हमको समालना पड़ रहा था जल्दी से गितान जली दिलशाद वृत प्लेयर्स गर्वित गगनप्रीत रिदिमा प्रतिक्षा प्रभजीत कार्तिक ड्रीम्स अरोरा जी भी है वेशनवी प्रभजीत मिस्टर डीप फर्स लेक्चर बिल्कुल बिल्कुल क्या सब म में लिग दो हाँ सर प्रेजेंट लिग दो अपनी और वीडियो को लाइक जरू कर दीजेगा सो दट आई केंट इन इंडिकेशन विए सब कुछ बढ़िया बढ़िया शांदार तरीके से है आज हमारा system कैसे चलने वाले हम क्या क्या करने वाले मैं तुमको सब कुछ आराम क्रॉस करना है सिए फॉंडेशन में और उसके लिए यह एकनोमिक्स का 90 प्लस बहुत ज़्यादा जरूरी है और इसलिए आज हम मेहनत करने के लिए आज यहां पर आया है और वहीं मेहनत करने आज हम यहां पर आया है आज अगर आपका साथ रहा तो सर बड़ी बड़ी तो को आज हम गिरा देंगे 95 प्लस लिखाएंगे क्या सबके पास मेरी आवाज मेरी ओडियो वीडियो सब कुछ प्रॉपर ली जा रही है जल्दी से बता दीजे ऑडियो वीडियो परफेक्ट जल्दी से एक बार अगर आपने लाइक नहीं किया हो तो लाइक करके मुझे बहुत ही धमाकेदार होने वाला है कि आप मुझे अच्छी तरीक से देख पा रहे हैं सब सब कुछ करवाँगा चिंता मत करना अचा चैप्टर 1 नी करवाओगे चैप्टर 2 नी करवाओगे सब कुछ करवाँगा एक बार सीक्वेंस वगळा तुम पूरा समझ लो मेरा मेर बहुत पीएंगे गर्मी का मौसम बहुत है दोस्त और एकदम धमाकेदार तरीके साँ आज के सेशन के सुरवात करेंगे अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा जो ये सेशन आज रिकॉर्डडड देख रहे हैं अगर आपने ये सेशन स्टार्ट कर दिया है तो थोड़ी से इमानदारी रख मैं हुद के साथ मेरी एनरजी बहुत रहेगी तुमको अपनी एनरजी मेंटेन करनी रहेगी और इमानदार से रहेंगे अपनी इस सेशन के हमारा बेंश्मार्क क्या रहेगा आज को समय आपको बता देगा क्या सब कमफर्टेबली अपनी जगा पर बैट चुके हैं जल्दी से बताईए बिल्कुल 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 सरह हम अपनी जगा पर बिल्कुल बैट चुके हैं सब कुछ जो है शांदार तरीके से धमाकेदाब तरीके से करने के लिए एकदम ready steady सब ready steady क्यों है सब कुछ होगा notes वगरा कहां मिलेंगे सर ये notes से कैसे पढ़ना है कहां से download करने सब कुछ सब कुछ सब कुछ जो है हम चीज़े देख लेंगे चिंता करने वारी कोई बात है हम सब ready है steady है इस session के लिए आज हमारा सबसे पहले हम सबसे पहले कर लेंगे हमारा B6 अच्छा strong हो जाएगा क्या बोलेंगे सब कोरिंग चेप्टर अपने जो है स्कोरिंग चेप्टर उसको हम सबसे पहले कर लें कोरिंग चेप्टर हम सबसे पहले कर लेंगे जिससे हमारा confidence भी build up हो जाएगा और जिससे feel good factor आएगा कि हाँ यार हम जो है अच्छी तरीके से आगे बढ़ रहे है अच्छी तरीके से आगे बढ़ रहे है जिसमें आज तक मेरा कोई भी क्लास नहीं देखा है आज तक जिन्होंने केवल एक दो क्लास देखें या फिर केवल मुझे यूट्यूब बगेरा पर देखा है उनके लिए भी यह सेशन जबर्दस तोड़ू-फोड़ू होने वाला है जब आपको कोई डाउट आए तो आप जो है कमेंट सेक्शन पर आना है या फिर जब मैं चाहूं कि यार एक बार आप आके जो है चैट बॉक्स में कुछ लिग दीजे या फिर मुझे कुछ चाहिए होगा तो मैं आपको चैट बॉक्स में वेलकम करूंगा बाकि अपने स् सामने रख लीजेगा अगर नहीं है तो आप पूरा कॉंसेंट्रेशन स्क्रीन पर रखिएगा नोट्स कहां से लेने हैं क्या लेने हैं वो भी मैं तुमको बाद मैं बता दूगा ठीक है तो सारे डाउट्स अभी तक क्या आपके क्लियर होगा येस तू माइं बेस्ट एफ है तो आज पहली बार देख रहे हैं बस मेरे साथ इस सेशन में जुड़ जाइए आपका मैं बेस्ट कारिकरम करवा के दूगा बात समझ में आ रही है ठीक है अब चैट बॉक्स में हम तभी आएंगे जब हमको कोई डाउट आएगा या फिल मैं चाहूंगा कि आर एक बार सारे मित्र सब एकदम फुल-on energy है सब कुछ एकदम concept clear है कि कैसे यहां पर हमको काम करना है बिलकुत सब एक बार सब अपने नाम के आगे CA लगा दीजी और खुद को motivate कर दीजे हम नाम के आगे लिख देते ना CA कॉपी पैन में तो आज चैट बॉक्स में एक बार लिख कीजे अपने नाम के आगे ताकि अपना जो है मस्त कारिक्रम बन जाए ठीक है तून दिसंबर जो भी अटेंब्स में हो क्लास 11 12 सारे जो भी अटेंब्स के हो आज आज आपको मस्त कारिक्रम करवा करवा के जो हूँ प्रियंका इस प्रेजन्ट प्रभजीद लीजा पतेल प्रेजन्ट सुपनोजीत गौश इस प्रेजन्ट सिए धीरत जिगवी अमारे साथ है सीए रिधिमा, सुझीज, सीए गितान्जली, सीए कार्तिक, सीए दिल्शाद, सीए श्रेया, सीए धेर्य, सीए पूझा, सीए गर्वित, सीए मुहझ शहू, सिए श्रीनिदी, सिए लक्ष, सिए वेशनवी, सिए कुनाल, सिए आयशा, सिए जय, सिए प्रनव, सिए निकिता, सिए इशा, सिए कार्तिक, सिए प्रतिक्षा, सिए कुशिष, सिए आराध्य, सब हमारे साथ आचुकें, सिए प्रतमेश, सिए सक्षम, प्रतिक्षा, सिए ग हो तब आप आईएगा सीए दीप बहुत शांदार दोस्त ये सफिया सीए निकेट सीए शिवांश बहुत सारे चाट्रेट अकाउंटेंट्स आज हमारे साथ यहां पर बहुजू दे और हमका मज़ा बहुत आएगा सर विकॉस हम जो है अपना 100% यहां पर देने के कोशिश कर बिल्कुल कोशिश करेंगे अब पूरा कॉंसेंट्रेशन हमको यहां पर शीएगा सीए रुशिकेश सीए अक्षै शीए इशाप सीए मोहत सर अंशल सीए निशा बहुत बढ़िया दोस्त तनिश्क बहुत शांदार आजाओ दोस्त महा मेरेथान महा संगराम में हम आपका स सबका स्वागत करते हैं इमानदारी से अपना जो है सीट ग्रहंड कर लो अपनी एनरजी फुल और लगना हो सकता है बीच में ऐसा होगा रहे यार बहुत पढ़ लिया है चलो सोने चलते हैं नहीं भाई सुना नहीं है आज जागना है आज खदम करना है अच्छे मांक्स ल पढ़ेंगे चैट बॉक्स में तभी आना जब आपको तुमको ज़रूरत पैसे हो कोई डाउट वगर आओ बाकि अगर मैं चाहूं जब तुम मुझे धबजब दे सकता हो इमानदारी से डेडिकेशन से पूरा अपना काम करिएगा बहुत मजा आए बहुत मजा आए ठीक ह ठीक है सर शुरू करते हैं सबसे पहली बात स法, theory of demand. सबसे पहली बात आजाती है सर demand होता क्या है? सर demand कुछ भी नहीं होता है, demand होता है जब इनसान की willingness, ability, इसी भी चीज़ को चाहने की और उसको चाहकर उसको खरीदने की, सर जब हमें पास willingness भी होती है, जब हमें पास ability भी विलिंगनेस मतलब सर मुझे चाज ताड़ने तोड़कर लाजे क्या तुम्हार रपास इतने पैसे है क्या तुम उसको एबिलिटी है तुमको वो पुरा करने के लिए सर नहीं कर सकते इसलिए सर वो डिमांड नहीं होती आपकी गल्फ्रेंड बोले कि सार तादे तोड़कर क्या तोड़कर ला सकते हैं तो नहीं तोड़कर ला सकते हैं इसलिए उसको हम डिमांड नहीं बोलेगे लेकिन अगर बोले तुमको यार मुझे रहा एक बहुत अच्छी बॉटल खरीद नहीं यार वो मुझे चाहती ही आला इक इस टीन का बॉटल हो मस्क पानी प्यू दि लिख भी दिया है विल डिमांड इस इकल्स टू डिजायर प्लस विलिंगनेस प्लस एबिलिटी यह सब चीज़े मिलती है किसी भी प्रोड़क्टर सर्विसेस में तो सर उसको हम क्या बोलते है ठीक है सर फेक्टर सेफेक्टिंग निमांड करके एक एक करके हम पढ़ लेते सर सबसे पहला फेक्टर प्राइज अगर इस बॉटल की प्राइज उपर जाएगी तो क्या मैं इसकी डिमांड कम कर दूगा सर अगर इस bottle की price उपर जाएगी तो क्या मैं demand कम कर दूँगा हाँ सर इसकी demand में कम कर दूँगा और सर अगर इसकी price नीचे जाएगी तो क्या मैं जाधा bottle खरीदूगा हाँ सर मैं price इसके कम जाएगी तो bottle में जाधा खरीदूगा मतलब क्या सर universal law क्या हो गया सर universal law देखो तु प्राइस इंक्रीज होगी तो प्राइस क्वांटिटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटी सहा तो हमारा डिमाण कर ना डिमांड कर दो उहाँ पर देख से यहाँ पर अब बताता जाना तो कि समया है किसका यहा है सर यहां पर हम Born cannotemporary कि या बिल्कुल गिया सर जब हम देखें प्राइज जब सहाट रुपे थी एक आइस क्रीम की प्राइज तो क्या हमने खरीदा थोड़ा भोद भी सर हमने नहीं हमने बोला जाया कि ओं कुल फथे न बहुत महेंग़ ओढ़ा आइस्-क्रीम दे रहां इतने दुवहीं में दुकान दार ने 10 रुप Say दुकान दार ने 10 और रुपइ कम कर दिये तो तुम नहीं पिटाग से बोल दिया एक कामकर मेरी और मेरे दोस्त के आईस-क्रीम मना दे रहे हैं 5 Saints दे का तुम इसी की वजह से डाउनवर्ड स्लॉपिंग हमारी Summa मना रहा हूं चीजऔ पिर बहुत जयाद रिक्रीज़ Recht सब्सक्राइब चिंतानी करनेगा सब्सक्राइब 50 रुपे से 40 कर दी 50 रुपे से 40 कर दी हम quantity और बढ़ा दिए 2 की 4 कर दिए सब्सक्राइब क्या हो रही है जैसे जैसे प्राइब decrease हो रही है, जैसे जैसे price decrease हो रही है, हमारी quantity increase हो रही है, होरी नहीं होरी, ठीक है सर, सर, जब मैंने इस को जब demand curve पर डाला, मतलब क्या सर, जब price 36, सर, जब price कितनी थी सर, जब price 36 में कितनी quantity खरीद रहाता सर, सबस्क्राइब जब दुकांदार को बोलनें आइस क्रीम वाले बिया दो आइस क्रीम देड़ो मतला सब्सक्राइब आइस क्रीम की तो 20 रूपे प्राइस पर ना बन जा चुन्नो और वुन्नू भी आ गया और हमारा क्या बन इसको ऐसे करते करते मैं अलग अलग-अलग पोइंट पर इसको दिमांड करत्व को बना से करते करते मैं अलग-अलग पोइंट ना तो सर फसल intern zijn अन स्लोपी ठीक कारण ही क्या वोगे डाउनवर्ड स्लोपी एक्जाम में एगा मेंसे रिलेशंशेब की वज़़े से तुमको ग侌साम में पूच रहे हैं वो इस्ट इसी यहाँ पर इधरकी कि साई लिखते हैं चेट का do эфф क्या हो जाता है तो पिक्षा निट्वर्ड यह मेरे साथ हिं अज़ाता है ऑप इसी कि सब सब आपने बहुत अच्छे बता है सर इसी को हम प्यार से क्या बोलते हैं सर इसी को आप प्यार से बोलीएगा law of love नहीं बोल रहा हूं law of demand law of demand economist ने इसकी रशना करी क्या बोला सर law of demand बात समझ मारी है बात समझ मारी है नहीं आरी सब बिलकुल सर everyone how's the सब्सक्राइब बिलकुल सर पहली बात हमारी clear होगी इंवर्स relationship होता है सर दूसरी बात पर हम जाते है सर दूसरी बात हम जाते है सर दूसरी बात है हमारी income मुझे यह बताओ तुम्हारी जब जॉब लगेगी तुम नए नवेले CA बनोगे जब तुम तुमारी जब लगेगी नवेले CA बनोगे तुम्हारी first salary आईगी तो क्या तुम गिफ्ट्स खेडओंगे तुम पहली बास CA बनोगे तुम क्या अपना गिफ्ट्स खेडओगे क्या आइफउन वगे पापव मम्मी को बढ़ियान गिफ्ट्स जो बढ़ेगी तो हमारी इंकम बढ़ेगी तो हमारी इंकम बढ़ेगी तो हमारी इंकम बढ़ेगी तो हमारी इंकम बढ़ेगी लेकिन मान लो एक मजदूर व्यक्ति था सर उसकी कोविड के वज़े से जो है जॉब चली गई सर उनकी इंकम डिक्रीज हो गई सर उसकी इंकम डिक अच्छा अच्छा मतलब इंकम और डिमांड में लेकिन सर इसके कुछ एक्सेप्शन होते हैं इसके कुछ एक्सेप्शन होते हैं मुझे यह बताओ कॉंसा फोन खरीदोगे सर कोई बोलेगा सर मैं सेंसुं खरीदोगा सर कोई बोलेगा सर मैं आईफोन खरीदोगे हाँ आइफोन खरीदोगे मतलब क्या हुआ सर मतलब क्या हुआ सर जब आपकी income बड़ी सर जब आपकी पहली salary आई जब आपकी income बड़ी तो सर आपने जो है MI का phone के demand decrease कर दी ओरे बाप रे बाप सर जब आपकी first salary आई आपने MI की phone के demand decrease कर दी क्या बात कुर दिया, MI की फोन की डिमांड डिक्रीस कर दी, इसका क्या मतलब वँज़ जो MI का फोन था तुमारा, MI का फोन था, सर ये आपका inferior goods था, ले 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 ले, सर ये आपका inferior goods था, था नहीं था सर, ये आपके लिए inferior goods था, सर तुमको ये inferior goods था, तुमने इसकी demand झो है, कर दी मतलब तुम्हारी income बढ़ी पर तुमने inferior goods के demand कम कर दी मतलब क्या ही exception नहीं हो गया इसका ते यह major चीज का exception नहीं हो गया सर्बिलकुल exception होंगा inferior goods तो एक exception हो गया पता है तुम्हारी मम्मी पापा को थोड़ी सी दवाई की ज़रुति, मैडिसेंस की ज़रुति, तुम्हारी पहली सेलरी लगी न, तुम्हारी पहली सेलरी इंकम आई न, तो तुमने मम्मी को बोला, मम्मी आप दो दवाई खाते थे, आज से चार दवाई लिना चालू करो, मम्मी मम्मी आप दो necessity है तेरी income बढ़ने से क्या ज़्यादा खाने लगेंगे अरे भाई तेरी income बढ़ने से ज़्यादा खाने लगेंगे क्या नहीं सर इंकम बढ़ने से ज़्यादा खाने नहीं लगेंगे मतलब हमारी income बढ़ी क्या सुमने necessity सीजों का ज़्यादा consume किया क्या नहीं किया कि वह समझ में आ रही क्या कि वह समझ में आगया नहीं 더 बिलकुल समझ है लेकिन इसके डू एक्सेप्शन कौन सें सड ऐसे प्राइज दूसरा मतलब हमने सब दोनों चीज़ा पढ़ ली पहला प्राइस दूसरा इंकम के दो अब आजाओ सर रिलेटेड की दो प्राइटेड की गुड्स होते हैं सबसे पहला सबसेटीट गुड्स और दूसरा कॉपलमें कर दो प्रकार की गुड्स ओते हैं related goods दो प्रकार के होते हैं, substitute goods सर, substitute goods कौन से होते हैं, सर, जो लड़ाई करते हैं, सर, जो एक दूसरे से लड़ाई करते हैं, सर, इसका जो normal example चलता है, market में वो यूज कर लेते हैं, tea और coffee, tea और coffee यूज कर लेते हैं, tea और coffee बहुत प्रचलान में, tea और coffee यूज कर लेते हैं, दे चाई भी चलेगा वोगी चाई की बढ़ा दी कि पती की प्राइज बढ़ा दी चाई पती की प्राइज बढ़ा दी चाई वाला तुमको महंगी चाई देने लग जाएगा तो तुम क्या as a normal consumer क्या करोगे तुमको चाहे और coffee equal पसंद है कोई दिक्कत ने सर जब price ती की बढ़ात दी जाएगी तो आप क्या हो जाओगे shift हो जाओगे किस पर shift हो जाओगे किस पर में को बताओ ना coffee पर मतलब तुम demand किसकी जादा करने लगोगे demand किसकी जादा करने लगोगे सा डोनो एरोज आपने ऊपर-उपर वाले लगाये मतलब क्या हुआज है मतलब क्या हुआ सर इसका यह मतलब वह दोनों में हुई direct relationship क्या हुआ सर no magak मस्ती पूरा concentration दो सर इसका भी बड़ा, ये भी बड़ा, दोनों बढ़े ना सर, यह दोनों बढ़े रहे इसका क्या मतलब है सर? इन दोनों में है direct relationship, क्या बोलोगे सर?itting दिरेट रलेशन्षिफिट्प इसी प्रकार अगर मान लो ती की प्राइस का मोघा Richtonे ने v는지 जाहिक होती हूं कफी दी जाठे कौफीन अनुद्फ इसिक जासे कोफी ने कोफी को न पहिं पृतों पृते DR demand of other goods, demand of other, खलब एक का अगर भाव बढ़ेगा, तो दूसरे की demand बढ़ जाएगी, बात समझ में आ रही है, आज ने, बिल्कुल समझ में आ रही है, सर बिल्कुल एक दम focus से समझ में आ रहा है, सर दूसरा है complimentary goods, सर complimentary goods कौन से है, सर complimentary goods है, साथ निभा के चलना, साथ चलेंगे हम तो, pencil और shopner, pencil और shopner, ठीक है, car और petrol, सर car और petrol, कमल मारिए, ये सब साथ साथ चलते हैं, चाई का कप और उसके अंदर चाय, bottle और इसके अंदर का पानी, pen और इसके अंदर की inc, साथ साथ चलते हैं, हाथ नहीं छोडते, वो कौन होतें, सर, car और petrol, मुझे ये बताओ, कल को सर, पेट्रोल की prices बढ़ जाया, सर कल को पेट्रोल की प्राइज बढ़ जा तो नॉर्मल लोग क्या करेंगे लॉंग रन में लॉंग रन में लोग क्या करेंगे अरे या पेट्रोल बहुत बेंगा यार पेट्रोल तो नहीं जेले बनेगी कि काम करते कार नहीं करें मतलब क्या हो पेट्रोल का प्राइज इसमें क्या हो रहा है इसमें हो रहा है आपका इन्वर्स रिलेशन्शिप चल्दी बताइए दोस्तों हो रहा है नहीं हो रहा है इसमें हो रहा है अपना इन्वर्स प्रेट्रोल के प्रैज में और कार की बाने हैं सब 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 मेरे साथ है अभी तक हमने क्या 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 पढ़ा है एक बार फटा फट देख लो सब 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 पहले हमने पढ़ा theory of demand theory of demand मतलब होता है कि जब हम willingness ability कोई भी चीज को खरीदेने की कुसी भी चीज को चाहत रखनेंगी तो उसको हम demand बोलते हैं सबसे पहले हमने प्राइज के बारे हम बढ़ती है तो demand कम होती ही प्राइज गिरती है तो demand बढ़ती है ऐसा हमने normal phenomenon समझे सर इसको हम law of demand बोलते हैं सर प्राइज में और दिमांड मे इन्वर्स इलेशन्शिप होता है और सर इन्वर्स इलेशन्शिप के वज़़े से downward sloping अपना करव बनता है सर फेक्टर सफेक्टर निमांड के हमने बात करें सबसे पहले हमने price of the product समझा जो कि मैंने तुमकर समझा दिया दूसरा आपन ने समझा income of the consumer generally क्या होता है income बढ़ फोन नहीं बापर होगे बात समझ बारी सर बिल्कु समझ बारी सर दूसरा फिर हमने related goods के बारे मात करा सर related goods दो प्रकार के होते है सर related goods दो प्रकार के होते हैं सर अपने एक substitute goods समझा एक अपने complimentary goods समझा सर सब्सेट्यूट गूर्स कौन से होते हैं सर चाई प्योगे तो coffee नहीं प्योगे कॉफी प्योगे तो चाई नहीं प्योगे अगर चाई का प्राइस बढ़ गया चाई का प्राइस बढ़ गया तो लोग कॉफी पर shift हो जागे कॉफी की demand increase कलते हैं मतलब जिसमें क्या होती direct relationship substitute goods direct relationship substitute goods सर complimentary goods कौन सी होते हैं सर जो साथ साथ चलते हैं हाथ नहीं छोड़ते साथ साथ चलते हैं सर अगर कार की प्राइस बढ़ जाती है सर कार की प्राइस अगर बढ़ गई सर कार की प्राइस अगर बढ़ गई सर कार की प्राइस अगर बढ़ गई तो लोग कार नहीं खरी देंगे सब renewal और प्रिख साथ जल्दी से मुझे थमजब देजीए बहुत चांदार बहुत चांदार में दोस्टाइब आजाओ टेस्ट प्रिफेरेंसेज ऑफ वायस पे या जुबान के सरी बोलो सर कुछ स्वाद लग जाता है अपने मूंको तो सर वह चीज हमको पसी आने लगती है तो पर आगर कुछ स्वाद लग जाता है ना तो हमको बहुत खरीदते हैं कोई चीज पसंद आती हैं इसके अब अलग-अलग एफेक्ट दे रहें सब्सक्राइब करते हैं अगर वह चीज उसने खरीदी तो मैं भी खरीदने लगो अगर सब लोग मेरे आस पास जो है बाहर टूर पर जाने लगे बाहर ट्रेवलिंग पर जाने लगे बाहर घूमने जाने लगे को इम आएफोन बढ़ जाती ही इसको बोरते demonstration इफेक्ट में हम इमुलेट कर रहे थे जैमस जूसेंबेरी ने दिया हुआ है और बैंड बजा रहे थे दूसरों को देखे बलब उसने खरीदा तो हमको भी खरीदना नाम अलग अलग है बात एक ही है अब आजाओ स्नॉब इफेक्ट पर स्नॉब इफेक्ट क्या होता है जब हमारा जो दिमांड ये हो जाता है वह इंड तो इफेक्ट यह थे अधर सर आईफोन यूज़ कर रहे है मैंने देखा मेरे सारे इच्पार इच्प नहीं खरीदना बहुत कॉमन हो गया सρ आईफोन नह लगेंगे ना वही मैं खरीद हूँगा अगर वह वाली कार सबसे महंगी है तो मुझे चाहिए अगर वाला फोन सबसे महंगा है ना तो मुझे चाहिए पतलब डिमांस्टिक्शन और बेंड विगन एफेक्ट में क्या हो रहा था जो दूसरे कर रहे थे जो दूसरे कंज्यूम कर रहे थे मैं सेम तो सेम कंज्यूम करने के कोशिश कर रहा था जो दूसरे कंज्यूम कर रहे थे वह सेम तो सेम में कंज्यूम करने के कोशिश कर रहा था था अगर दूसरे कंज्यूम कर रहे तो मैं को यह कंज्यूम नहीं करने दूसरे expectation की वज़ए से भी हमारी मांड जो है उपर नीचे जा कते फ्यूचर में प्राइज उपर जाने वाले कुछ सब्सक्राइक में बढ़ने वाली क्या सर अगर सौटेज होने वाला ने जोने वाला है supply का सरर इसकी वज़े से मेरी demand पर एकक्ट आएगा नहीं आएगा demand पर एक्ट आएगा बिल्कुल demand पर एक्ट आएगा बिल्कुल 100 तका demand पर एकक्ट आएगा बिल्कुल population की size हो गया अगर इंडियां की population अभी को पता उगा पहले पता सर नहीं में पता कि आपके प सब्सक्राइब का अच्छे से distributed है कोई भी गरीज नहीं है देश में कोई अच्छे खासा खर्चा कर पा रहा तो सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब बढ़ेगी सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब अच्छे से चल रहा है सब क्या चाने के लिए कमाने के लिए चीज़ें तो सब्सक्राइब बढ़ेगी सब्सक्राइब अगरे नहीं आए नहीं आया तर बिल्कुस अगर्ण क्या होता है सर दिमांड फंक्शन कुछ नहीं होता quantity of x quantity मतलब आपकी quantity of demand किस किस पर इफेक्ट होती सर function of function of price पड़ा हमने price बिल्कुल पड़ा सर अपने income पड़ा सर इंकम भी पड़ा सर हमने जो है कंज्यूमर के expectation के बारे में पड़ा सर हमने बहुत सारी इस ते related जो है चीजे पड़ी उपर दिमांड जिस जिससे effect होती सर इसी को इसी को सब्सक्राइब जल्दी से मजा आ रहा है नहीं आ रहा है सर एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में आईए और एक बार लिख दीजे कैसा अभी तक पील हो रहा है कि इसने आज तक सेशन नहीं देखने उनको भी समझ में आ रहा है ना डाउट है तो आप लिख लो मैं सारे जो हैं सॉल्व कर रहा हूंग चिंता ना करना बेंड वेगन और डिमॉन्स्टेशन में डिफरेंस ऐसे मत सोचो लगबग दोनों से में ऐसा करके एक्सेप्ट कर लो बस नहां अलग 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 ठीक है जादा उसके लोचा मत करो अब बिल्कुल होंगे यार तुम पूरे चका चक होशो आवाज में बैठे रहना चांती सेट मत छोड़ना हम सब कुछ करके जाएगे मज़ा आ रहा है ना काउंट बगरा सब कुछ पॉफेक्ट है क्या हम आगे बड़े कॉन्फिडेंस आ रहा है 90 प्लास वाला बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलो भी यह वापस शुरू करते है तब कुछ समझ में आ रहा पूरा कॉंसेंट्रेशन देना सब कुछ बढ़िया बढ़िया आएगा चलो दूसरे नंबर पर आ जाओ मारकेट डिमांड पर मारकेट डिमांड पर अजया आ जब हमने एक का और बंदा रहता है वह है मोहन पापन की इंगे शрийक है और कि अलग एक सब्सकेます रोह óran बोलता है अगर इसकी प्राइश जीरो तो मैं तीन क्वांटिटी खरीद दूगा ँए जिरो नी होगाए ज़िरों शरहराई कि इस की प्राइश १न सोग सरक्ड़ हो Sao 30 होगी तो वापस यहां पर मैं इंक्रीज करते जाओं और जीरो के दो प्लस वन इसको हम क्या बोलेंगे मार्केट देमाड यहां पर देखो तीनो के गराफ मैं लिशोगण कर दे मार्केट डिमाड प्लस रोहन की टोटल डिमांड जब आप गरभ डाल देंगे डिमांड जब करभ पर डाल देंगे इसको हम क्या बोलेंगे अब आजाओ exception to law of demand नहीं चलता मेरे दोस्त सर कब-कब law of demand नहीं चलता वो हम बात कर ले तो सर जनरली क्या होती है सर जनरली बाते क्या होती है सर जनरली होता है ये price increase demand decrease price decrease demand increase सर यह होता है सर अब ये कहां कहां नहीं चलता नहीं चलता नहीं चलता उसकी बात कर ले कहां कहां नहीं चलता बहुत interesting पार्ट है ये तो सर कहां कहां नहीं चलता ये देखें कहां कहां नहीं चलता इसर देखें सबसे पहला सबसे पहला स्बस्क्राइब आख एड़ सोश स्बते लोग नहीं बोलने चीछ दो चार लोग ने को प्रिंट शेटेशितिक放心 अपना वाट मांगता है सर जब लोग ऐसा सोचते है ना तो प्राइस जाए भाड में क्या बोला सर प्राइस जाए भाड में प्राइस कितनी भी हो मैं तो साथ लूँगा मतलब क्या सर जब स्नॉब एफेक्ट प्रेस्टीजिस वेल्यू पर बात आ जाती है रिच पीपल की ज गिफन गुट्स कौन होते है यारी गिफन गुट्स का सर अपने इंफिरियर गुट्स पड़ा न वैसे इसको जानी गिफन भाड इसाब एक प्यारी जोया इस टोरी साथ एक हमारे घिफन भाई साब उन्होंने क्या देखा एक फैक्ट्परी में मजदूर लोग काम करते है एकैक्तेरी में जो है वर्कर उपर्कर लोक शायता और लोको यह साथ क्या हुआ यह यह जन्रन python करते थे जो इनका बेसिक नैसेसिटी था जो इनका बेसिक नैसेसिटी पता है क्या था वो था ब्र § लोग ब्रेड खाते थे हैं थे मस्ट जीवन में मज़े करते थे ब्रेड इसका अग्दम पेस्ट चीज था और कभी सभी पता है क्या खाते थे जैसे आपन जो है कभी-कभी आलू की सब्जी की जगे पनीर की सब्जी बना लेते न वैसे ही सदे भी नहीं करना चाहिंब पर उ अब हुआ क्या जब प्राइब के बड़ी न मरेड की बड़ी तो जन्रली होना क्या था ब्रेड की डिमांड काम वोनी ती यह जन्रली होना छी एता लेकिन ऐसा नहीं हुआ और इब आपरे ऐसा नहीं हुआ भाई ऐसा नहीं हुआ क्या नहीं हुआ सर डिमांड कम नहीं हुए डिमांड कम नहीं हुए क्यों नहीं हुए डिमांड कम क्योंकि सर जब प्राइज बड़ी ना ब्रैड की सर जब प्राइज ब्रैड की बड़ी ना तो लोगों के पास पैसे कम पढ़ गए पैसे जो थे ना उनकी जो disposable income थी ना पैसे कम पढ़ गए पैसे कम हो गए पैसे कम हो गए मतलब उनके पास 1000 रुपे थे ना उनके पास 1000 रुपे जो है खर्चा करने के लिए थे ना तो उनके पास जो है मेट नहीं खा सकते हैes price ब्रैड की बढ़ गई ही अपना basic necessity क्या है sir basic necessity क्या है तो क्या हुआ जब price bread की बढ़ी तो demand भी bread की बढ़े demand और बढ़ गई Sir क्यों, क्योंकि लोग बाग इस यहां पर जो खर्चा करते थे meट पर जो खर्चा करते थे अब वह वापस किस पर करने लगे सर ब्रेड पर करने लगे सर ब्रेड पर करने लगे मतलब क्या हुआ सर गिफन गुड्स क्या होते हैं सर गिफन गुड्स वो गुड्स होते हैं जब हमारी प्राइज इंक्रीज हुई तो हमने उसकी डिमांड और इंक्रीज करी क्योंकि सर वो हमारी बेसिक जरूरत थी जिवन का एक मात्र असूल था मतलब क्या सर यह exception of law of demand नी हो गया जनरल ही क्या होना था price increase से demand decrease होनी थी ऐसा हुआ क्या नहीं सर ऐसा नहीं हुआ ऐसा नहीं हुआ क्या हुआ उल्टा इसका उल्टा हो गया लोगों ने meat का consumption और कर दिया अगर लीजिये अगर ब्रैड की जो प्राइज है ब्रैड की प्राइज अपने पता है प्रेड की प्राइज हो गई तो तो तुम डिमांड ब्रैड की बढ़ाओगे ना यह बढ़ा बहूत है तो फिर्क व्यवों को बोला नहीं करेंगे विकौज हमको क्या पवसंद है डिर्प पास यदिक उवनेंगे भाई जितनी जरुत है उतना खा लेंगे bread हम meat का consumption बढ़ा लेंगे हम meat का consumption बढ़ा लेंगे और जब लोग meat consumption ज़्यादा बढ़े लगा ना तो इसके कारण automatically क्या हुआ जब price decrease होई तो demand इसकी decrease होगी बताओ demand इसकी decrease होगी मतलब क्या हुआ सारी जब price increase होने के कारण demand increase होजाए और price decrease होने के कारण demand decrease होजाए क्यों क्योंकि सरी हमारी basic जरुरत होती है life की यह inferior goods जैसा है तरी basic जरुरत है इसको छेड़शाड नहीं कर सकते हैं इसलिए exception में लिखा हुआ है मैंगे देखो यहाँपर exception में लिखा हुआ है देखो रहे देखो देखो दोस goods which are inferior with no close substitutes no close substitute सर जैसे हमारा बाजरा रहे बाजरा सर जैसे हमारी rice रहे rice जैसे wheat रहे wheat सर इसके कारण हमारा budget को जब है सर हम अलग अलग बखल अखल बखल नहीं कर सकते हैं यह हम को जरुत है इसी के कारण सर क्या होता है different goods में क्या होता है different goods में price increase होती है तो demand increase हो जाती है और हमारे law demand की दजिया उड़ा देते है बात समझ माई यह है गिफू भाई गिफू बात समझ माई ओहो मज़ा आया सर conspicuous necessities अरे तुम्हारे घर के घर में जो यह जो फ्रीजर रखा हुआ है टीवी रखा हुआ है इनकी अगर पचास सो रुपे हजार दो हजार रुपे प्राइस बढ़ी जाएगी तो क्या तुम जो है cooler खरीदना बंद कर दोगे अगर मान लो इस वाले सीजन में अपनी घर्मी हो रही है तो क्या cooler का जो है प्राइस बढ़ जा तो क्या cooler चलाना बंद कर दोगे नहीं सर cooler तो चाहिए ना है मनदर क्या जो एकदम necessities वाली चीज़ है conspicuous necessities जिसके बिना life जो है possible नहीं लगती तो क्या तुम ज़्यादा उस पर demand को नहीं सर सर अगर मान लीजे future expectation of price अगर future में price बढ़ने वाली है future में price बढ़ने वाली है future में price बढ़ने वाली है तो सर अभी मैं demand क्या करूँगा सर अभी मैं demand क्या करूँगा अभी demand ज़्यादा करूँगा मतलब यह भी law of demand का exception होगा सर बिलकुल सर तुम जो है ना बहुत बुद्धु आदमी थे तुमको जो है नॉलेजी निये मार्केट मम्मी ने बोला जा सबजी लेके आजा ना एक तिलो तुमको पता ही निया आधियर दर्जन कितने का आता है और एक दर्जन किस्ते का आता है क उनको पते ही तुम बुद्धू lोगो तुम national consumer हो तुम तुम्हारे पास incomplete information है तो क्या तुम law of demand का पालं करपाऊगे क्या तुम law of demand का पालन कर पाओगे नई सर कैसे law of demand का पालन करेंगे हम तो बुद्दूल होगे न हमको पता ही नहीं भाव क्या चल रहा है कब price increase होती तो demand increase करने हम बुद्दूल होगे सर speculative goods तुमने देखा होगा अगर मानलो stock market उपर जाता रहता है stock market stock market उपर जाता रहता शेयर्स की price बढ़ती रहती है shares जो है उपर जाते रहते है shares उपर जाते रहते तो क्या हम shares और ज़धा डिमांड नहीं करते और ज़धा लोग खरीदे सर इसको क्या बोलती सर बुल और खरीदो और खरीदो बढ़ेगा बढ़ेगा और बढ़ेगा खरीदो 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 क्या हो रहा है प्राइस बढ़ने से प्राइस शेयर की बढ़ने से डिमांड और बढ़ती है इलकुल बढ़ती सर यही तो हमारे एकसेप्शन है है और हमने एकसेप्शन खतम कर लगाता है। बिलकुल मत आळगंव और कंके पडमाइणी कर साथ मैं और कंट्रैक्शंग टिमांड और के साथ में सबसक्र sóण अब पढ़ेंगे बहुत ही प्यारी चीज्व कर congratção एक्सपांशन और कॉंट्रेक्शन हमेशा याद रखना है सब किसकी वज़े से होता है सब चेंज होता है अगर स्पांशन और कॉंट्रेक्शन ये बात करते हैं अब यहां पर ध्यान से देखें, यहां पर ध्यान से देखें, मेरी जो प्राइस थी, वो P2 से P1 चली गई, पर ध्यांपल 500 रुपई की बॉटल आती थी यह जो बॉटल आती थी यह 500 रुपई की आती थी, तो मैं पता है कित्ती कौन्टिटी खरीद था था, मैं केवल दो बॉटल खरीद के लाता था, यहां जब यह प्राइस 500 रुपई की जो रहा गई ना, चार सु रुपे पर आगे ना मैंने बोला यार दू के जगे चार खरीद लो यार क्योंकि सस्ती हो गई है अच्छा खासा जो है offer दिख रहा है खरीद लेते हैं तो जब मैंने demand curve बनाया ना अपना demand curve बनाया तो यह यहाँ से ऐसा फिसल गया किस की वज़े से हुआ सरी प्राइस की वज़े से हुआ सरी प्राइस की वज़े से हुआ सर क्या हुआ जब प्राइस आपकी इंक्रीज हुई दिमांड आपकी डिक्रीज हुई तो हमने क्या देखा फिसल पन देखा और इसको हम बोलते हैं expansion of demand curve वन युवा सर दो बोटल से चार बोटल पर आगए नहीं आगे सर बिलकुल आगे सर इसको हम बोलते हैं expansion of demand curve when the price falls from P2 to P1 quantity quantity demanded is increased from L to N L से लेकर N तर increases होगे उसको हम बोलते हैं downward of demand कि याद रखना मेरे बच्छे expansion मतलब क्या बोलोगे सर downward movement element of बोलोगे नी बोलोगे downward moment of demand हमेशा याद रहेगा सर बिलकुल याद रहेगा एकदम फिसल पन से याद रहेगा अब उसी का उल्टा पूल्टा है क्याosit उसी का उल्टा पूल्टा है सर उल्टा पूल्टा है सर पांसो रुपए की थी, जब पांसो रुपे की न시간ि देखिर ॐले तो इसके कारण क्या हुआ उपर में चल पड़ा हूँ उपर में चल पड़ा हूँ इसको हम क्या बोलते हैं सर इसको हम बोलते हैं काम हो गया ना क्या बोलोगे प्यार से अपवर्ड मूवमेंट ओफ डिमांड करव अपवर्ड मूवमेंट ओफ डिमांड कर देखो यहां पर लिखा हुआ है क्या कॉंट्रेक्शन और एक्सपांशन अच्छे सवन माया है जल्दी बताइए अच्छे आगया बिलकुल आगया सर अब आ सर एक्सपांशन और कॉन्ट्रेक्शन किसकी वज़ए से होता है में शों बताइए ऐगा All-ap अब ऐन जाओ मेरे दोस्त नीच यहां पर आ ड़िखा बहुत अच्छे से ग्राब दे रखा तो यहहाँ पर देखो, conservation भी सौर रुपे, सर बिलकुल्बाइज हमारी सेम है लेकिन सर मेरी बात सुनुए सरी सेम है लेकिन हमारी quantity सरी मेरी بात सुनुए है सर हमारी quantity यहां से लेकर Q1 पर चलिए quantity Q से Q1 चलिए सर ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों हो गया है प्राइस तो सो रुपे ही है ना मेरी बास तो ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सर आपकी जॉब लग गई थी आपके पहली सेल्डी आई थी आपने बुला मम्मी को जार आपकी प्राइस तो ओकी होई है लेकिन आपकी दिमांड जो है बढ़ गई इसके करएं कजग होता हुआ है सर या फिसमें तुम को बोलू सर या फिसमें बोलू सर या बोलू सर ये Cindy जो करव है न यह वाला जो करवे वह है ती का करव चाय चाय का करव है सर दो कार्व हमको यह पता चला कि कौफी का जो है प्राइस बढ़ी है यह जो करव में बना रहा हूं को सुनने में ईंभी है कॉफी पर deck और पिचले दर रूपे वह गई है Sum नहीं बिखा क्या तुमको यह नहीं लगता क्या तुमको यह नहीं लगता लोगborg सारे कहां पर है मतलब क्या हुआ, rise in the price of, rise in the price of substitute, मैंने तुमको बोला था, substitute goods में क्या होता, direct relationship, substitute goods में क्या होता, direct relationship, जब coffee की price decrease हुई, coffee की price increase हुई, काफी की price increase हुई, demand T की बढ़ गई न, demand बढ़ गई, बिलकुल बढ़ गई, मान लीजिए, यह T का कर्व नहीं है मान लीजिए T का कर्व नहीं है यह कर्व अपना कार का तर यह कर्व है अपना पेट्रोल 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 का फॉर एजांपल यह कर्व मान लीजिए पेट्र प्राइस तो सो रुपे ही है मेरी बास सुनिए प्राइस तो सो रुपे ही है लेकिन क्या क्वांटिटी बढ़ जाएगी पेट्रोल डलवाने की पहले आप दस लीटर डलवाते हैं अब 20 लिटर नहीं डलवाओगे सर्थ हां डबल जो है कार खरीद लेंगे लोग तो सर्थ हम यह सो रुपे का सो रुपे लेकिन बायर जादा आगए सर्चेंज इन देस्ट प्राइब निये देश में क्या देमांड बढ़ेगी प्राइस वहीं के वहीं है तो हमको लग रहा है एक्सपेक्टेशन की फूचर में प्राइस बढ़ते हैं प्राइस जो है बढ़ने वाली प्राइस सो रुपे की सो रुपे लेकिन देमांड जादा हो जाएगी और इसी के सब उल्टा इसका सब उल्टा इसका सब उल्टा मतलब क्या सर अगर आपकी इंकम डिक्रीज हो गई या फिर आपका फॉल इंद प्राइस सब्स्टीट गुर्ज हो गया राइस प्राइस कॉंप्लिमेंट हो गया नंबर ऑफ वाया आपकी डिक्रीज होगे टेस्ट वगरा जो है अच्छा नहीं लगने लगा लोगों को लगना रहे क्या पाल्चू चीज है सर क्या डिस्टिबूशन ओप इंकम जो है अच्छी नियोंगी सर एक्सपेकटेशन इसा लग रहा कि फ्यूचर में प्राइस गिरेगी फ्यूचर में फ्राइस गिरेगी अरे याथ फ्यूचर में खरीद लेंगे अभी क्या खरीदना तो अभी की अभी आपकी डिमांड कम हो तुम्हारे दिमाग में चले के आओगा ना मज़ा आजागा आया नहीं आया सर बिल्कुल समझ में आया कोई दिक्कत तो नहीं है कि मज़ा आया ठीक है दोस्तit ओके डन अब हम पूछते है आखिर ला अफ दिमांड काम क्यों करता है मनला प्राइज इंक्रीज दिमांड डिक्रीज प्राइज डिक्रीज डिमांड इंक्रीज अखिर हो क्यों रहा है why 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 ऐसा हो क्यो रहा है तो हम क्या बोलेगे तर ये इसलिए हो रहा है कि क्योंकि सर अगर जब pride की increase होती है जब substitute हमारी economy में present होते हैं इसकी वज़े से rational law of demand काम करता है उसी प्रकार उल्टा अगर इसका example लोगे तो टी की price जब decrease हो रही है तो लोगबाग क्या कर रहे है क्या कर रहे है सर कॉफी से switch हो कि सर क्या कर रहे है कॉफी से switch हो कि यहाँ पर आ रहे है इसकी वज़े से हमारी demand टी की बढ़ रहे है इसकी वज़े से हो रहा है substitution effect दूसरा income effect जब price decrease होती है न हमारी रिया जेम में जो पैसा ना होने लगता है इसके कारण automatically quantity increase हो जाती है अगर price decrease होती ही तो हमारी जेम में पैसा रखा हुआ जो net पैसा रखा होता है न तो हम जो है हमारी जेम में ज्यादा पैसा बचने लगता तो हम quantity increase कर देते हैं सर जब price increase होती ही तो real income जो है यूटिलिटी maximizing behavior of customer क्या बोलता है सर मार्शल साब यह बोलता है कि जैसे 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 जो है अपना जो है यूनिट्स हम consume करते जादा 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 जैसे जैसे हम यूनिट्स जादा consume करने लगते लोगों का satisfaction कम होने लगता है मैंने जो है एप चॉकलेट खाई ठीक है जब satisfaction अगली यूनिट पर कम होने वाला है अगली यूनिट पर satisfaction कम होने वाला है तो अगली यूनिट जादा महेंगी नहीं बेच सकते है इसी के खारण तुमको प्राइस decrease करना पड़ता है अगर तुमको demand increase करने तो इसलिए तो law of demand follow हो रहा है सर arrival of new customer जब प्राइस decrease होती ह लोग एक चीज़ को अलग अलग चीजों में यूजस करने लगते है अलग अलग चीजों में यूजसे झायलगते है इडिशनल उसके बढ़ जाते थे हैं तो सर पॉर्मूला का ऐ सर अबको याद रखना सब अरे इधर मत जो है वो करो यार जिसको जो है जिस स्पीड में समझ में आ रहा उस स्पीड में कल लो बाकी बाद में तुमारे लिए रिविशन को भी बढ़ा की देख सकते हो चिंता मत करो देखो अपना फॉर्मुला क्या है परसेंटेज चेंज इन प्राइस बिल्कुल है त रखनी है सरी कॉंटिटी का मतलब क्या है और यह वाला फॉर्मूला अपने को हमेशा याद रखना है यह वाला हमेशा हमको फॉर्मुला याद रखना है और यह हमको बार-बार काम में आने वाला यही हमें को बारबार काम में आना सुरह कौन सा वीठा के रखें यही फॉर्मूला अपने को दिमाग में बढ़ा के रहिए लेकिन अभी जो है ओवर और बहुत ताइम हो घया तुमको रिफ्रेश्च कर रहा हो तुम जाओगे तुमको सब कुछ मल जाएगा चिंता मत परूँ चैसी कि सिर्फ पॉइंट रखकर देखते हैं फिस्ट्राइब पंड कर यह इंपर मैं भी है कि यह हमारा पॉइंट कहा पर आ तो हमारी elasticity equal to 1 होती, क्यों होती सर, इसका formula होता है lower segment divided by upper segment, क्या होता है सर इसका formula, lower segment divided by upper segment, और ये वाला जो area है, और ये जो उपर वाला area है, जब same है, तो elasticity बीच के कितनी आईगी मुझे बताईए, elasticity हमेशा 1 आईगी, सर जो सबसे top पर है, सर, elasticity इसकी कितनी आईगी, जो सबसे जो नीचे है, उसकी elasticity कितनी आईगी, 0 आईगी, अब तुम ही दिमाग लगाओ, 1 और 0 के बीच में कैसा आएगा system, सर 1 और 0 के बीच में कितना आईगा, सर, elasticity less than 1 आईगी, इलास्टिसिटी लेस देन वर श्रॉच सेवं इंफिनिटी और वन के बीश में रखेज में कितना है Somal सुरॉ घ्रिकुरार मुद्श के सिफ्जाद क्यान से समझभी चीज़े यकर कि करके हम और उमने एक पूरे innovation पर समझ लिए कि बीच की जो elasticity उसको हम equal to 1 आईगी सबसे नीचे जो है 0 आईगी और सबसे उपर जो है infinity आईगी इसके बीच में जो elasticity आईगी उसको अम greater than 1 बोलते हैं और इसके बीच में जो elasticity आईगी उसको हम less than 1 बोलते हैं बास समझ में आई नहीं सर बिलकुँछ इमारा formula यह वाला फॉमुला है इस से जो डिराइव हुआ है परसंटेज चेंज इन कॉंट्री डिमांडेर से और यह आला फॉमुला जब आप यूज करोगे आपके नियुमेरिकल्स जो है आसानी से जो है सॉल हो जाएंगे बात समझ मारी सर्भी कुछ नहीं कुछ नहीं होता जब हम सब्सक्राइब करनेगा मेरे दोस्त सर्भण बनेगा या मतलब क्या सर प्राइज आप सो रूपे कर लो या 1000 रुपे करेंगे, हम कितनी quantity purchase करेंगे, केवल हम quantity 10 unit ही purchase करेंगे, किसी भी चीज की for example medicine हो गई, drugs हो गया, life saving drugs हो गई, यह मैंने सब example भी लिखनी है साइड है, इन case में सर क्या होगा सर, हमारा parallel to y axis हमारा graph बनेगा, हमारा क्या बनेगा सर, parallel to y axis, बात समझ में हारी है सर, parallel to y x बनेगा सर, बिलकुट बात सब दूसरे पाईए, सर greater than 1 है, less than 1 है, सर greater than 0 है, less than 1 है, मतलब सर elasticity, मतलब percentage change in quantity demanded जो है आपकी, percentage change in quantity demanded आपकी जो है, वो percentage change in quantity demanded जो है, वो less than है percentage change in price, मतलब प्राइज में जादा changes है, quantity में कम है, क्या बोल दिया सर, प्राइज में जादा changes है, quantity मे में कम हैं सर इसको हम क्या बोल सब्सक्राइब करें थी सब्सक्राइब पियारा सा चुल्म्नूसा घ्रॉप ऐने सब्सक्राइब क्या नए एक्सिटिप क्या बोलेंगे is अम्हारा कर्व जो होगा वह फ्लेटर होगा सर उसको हम यूनिट इलास्टिक बोलेंगे मतलब क्या होगा सर प्रसेंटिग इंग्वांट्री डिमांड़ परसेंटेज चेंज प्राइस दोनों के दोनों इक्वाल है सरी सब्सक्राइब करनेशन राना नहीं होताओ सब्सक्राइब उखे लेट्टिउबन्टेंगौतु सर्सेटरेब इलेटिव ब्दाइब कितना घीचा पने, अगर तुमने price में कितना change किया, तो कितना आया, sir, इसको हम elastic ब स्यूंकों, भागता है graph, price जैसे ही change होती ही, दूर-दूर भागता है, because इसमेn change जादा है ना, देफो, quality में चेंज जादा है, इसलिए दूर-दूर भागता है, टेखनेको लतास पर कितनी बोलोगी उतनी कौण्टिटी परचिज करने के लिए रेड़ी हैं और उस प्राइस पर हम ठिके रहते सार उसको हम बोलते परक्रेक्टली कॉंपरटीटिटीब मार्केटेज वह जो हम बोलते ङुद सर बिल्कुल समझ में को तो समयून अर्क के लास्टिसिटी क्या होता है पतहिए शर रा क्ल बीच से बीसट गाईफ़ें सर जब दो और के बीच में Elasticity देखी तो अब इसको क्या बोलोगे और पर पॉयंट Aistics एक एक बीच में Elasticity देख रहा है तो इसको हम क्या बोलते हैं इसको हम बोलते है और इसको हम बोल हेरा क्यों समयला सर्ट यहां पर वबする यहां ओलोन Our profit & görün is Equal वहता है इसको हम क्या बोलते हैं सर बल्कुल बोलते हैं तो हम जब elasticity निकाल लेंगे कौन से वाले मेथट से आरक लास्टिसिटी मेथट से जब आप elasticity निकालोगे कौन से वाले से आरक लास्टिसिटी से तहां पर old p के साथ new p भी add कर देना. new p भी add कर देना. old q के साथ Wish एक चीज़ और add कर देना. क्या, sr? new q भी add कर देना. कर दोगे, sr? बिलकूल कर देने. बिलकुल कर देने, चका चक कर देने, कोई दिख्याँद बाल जाए. और अपना formula नया क्या बन जाएगा? यह हमारा नया formula यह बन जाएगा R classes R classes सबस्वाइब आया सर बीकोज हो नहां कोई दिक्क्यत आलिवाद Total Outlay method पर आजाओ Total Outlay method पर आजाओ Total Outlay method क्या होता है सर हम यहाँ पर expenditure देखते हैं यहाँ पर हम expenditure देखते सर कैसे देखते हैं यहाँ पर देखिए 10 kg था हम quantity कित्ती खरीदते थे 2 kg हम 2 kg खरीदते थे 10 रुपे जब prise था जब 10 रुपे प्राइस था तो हम 2 kg जो है quantity खरीदते थे Total आप expenditure कितना करते थे 20 Total expenditure कितना करते थे 20 जब price दस से 5 हो गया अरे रे भाई 10 से 5 हो गया मतलब आधा, half price हो गया, half, मतलब आधा price हो गया, हाँ सर, आधा price हो गया, तो आधे से जाधा, यहाँ पर कितना करना था, 4 kg आप purchase कर सकते थे, आधा हुआ है price, तो आधा सा जाधा quantity increase कर दो, लेकिन नहीं, आपने कितनी quantity increase कर दी, plus 1, 5 kg आपने order किया, मतलब क्या, जितने से price decrease ह उससे ज़्यादा आपने quantity में change कर दिया मतलब क्या total expenditure आपने increase कर दिया मतलब जो price decrease हुई price decrease हुई तो आपने total expenditure increase कर दिया आप तो भया बहुत ज़्यादा व्यक्ति थे बहुत ज़्यादा elastic व्यक्ति थे कि जैसे थोड़ा सा price कम होगा मैं तो बहुत कुछ खरीद दोगा ऐसे वाले व्यक्ति थे मतलब क्या total expenditure जो आपका था वो increase हो जाता है when price reduced उसको हम क्या बोलते है उसको हम बोलते है तो उसको हम बोलते है कि हमारा जो price elasticity greater than unit लेकिन अगर मान लोπο जब आपका price से जार हुआ पहले वाले केस में यहां पर आधे से ज़्याधा होगया तो यहां पर सात किलो पर शेकिती ही केवब श्याधा नीश रूपे और 4 into 5, 20 रुपए, यह expenditure हुआ आपका, सर बिल्कुल expenditure हुआ, मतलब जब आपका price decrease हुआ, तो आपका total expenditure भी decrease हुगए, क्या बात बूल दीजिए, सर, हाँ हाँ, जब आपका price decrease हुआ, तो आपका total expenditure भी decrease हुगए, मतलब आपको ज़्यादा खर्चा नहीं करना चीए था, इसी आपकी जो यहाँ पर price elasticity, उसको हम क्या बोलेंगे, सर, less than unity, क्या बोलोगे, सर, less than, less than unity, बात समझ मारीए, less than unity, less than unity, लेकिन अगर मान लीजे, सर, लेकिन अगर मान लीजे, 10 से 5 रुपए हमारी price हुई, हमारी quantity भी, 10 से 4 रुपए हुई, मतलब आदे से decrease हुई, यह half decrease हुई हाफ अगर decrease हुई आपने जो है double, इसको कर दिया, half decrease हुई तो double quantity increase कर दी, तो इसके कारण जो आपका expenditure आया, वो सेम आया, मतलब सेम कैसे, 10 इंटू 2 कितना आया, 20, तर 5 इंटू 4 कितना आया, 20, मतलब आपका expenditure सेम है, तो इसको हम बोलते है, 1, price elasticity of demand is 1, या फिर या फिर या बात समझ में आई किया, जल्दी से बताइए, जल्दी से total expenditure method समझ में आया, हमारा बस यह chapter खतम ही होने वाला है, बात समझ में आई किया, हमने speed भी बढ़ा दी, speed is okay now, speed is okay, speed is okay, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है, everyone, मज़ा आ रहा है, audio वीडियो सब कुछ प्रापर होतो, वीडियो को लाइक जरू करा दीचेगा, सब कुछ ठीक है, बहुत शान्दार, ओके, सब बढ़िये चल रहा है, ओके, यह सर मस, बहुत मज़ा आ रहा है, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, price, last, demand के determinants क्या-क्या होता है, कब हमारी elasticity जादा, और कब हमारी elasticity कम होगी, कब हमारी elasticity जादा, और कब हमारी elasticity कम होगी, यह वो आपन देख लेए, तेखो ज्यान से सर जब हमारे substitute होंगे वो बहुत जादा वेलेबल है substitute बहुत जादा वेलेबल है old drink के ब्रैंड्स हो गये आगर cold drink हमको एक जमेंगी क्या अगर मालो cold drink का प्राइस बढ़ी या coco cola का प्रइस बढ़ी गया और cold drink लगबग सेंगी होती है अगर आपका जो है किसी भी चीज़ को खरच करने का अपनी जएव में अगर 1000 रुपे में से 900 रुपे आप अपने खाने पर खर्च करते हैं लेकिन अगर छोटा सा सॉल्ट हो गया सर आपका मैचे अगर आपके वह जो नीड यह लगजरी वाली नीड है कि आठीए कि बाद में पोस्पोन कर सकते हैं कार खरीद भी बाद में खरीद लेंगे लेकिन अगर मान लीजे लेकिन अगर लगजरी गुड्स होई उसको पोस्पोन कर पाओ गया सर उसको पोस्पोन कर पाओगे नहीं सर कीज़ाशिवनान सर सक सब्सकार अरी नहीं आरी अरी लेकिन अगर मान लिजे higher up the uses of the commodity to put इमिल्क है जय से क्या मिल्क अभी जोब्लड अलग यूज का सकते हैं उसकी मिठाई बना सकते हैं सरे अगर प्राइज मिलकी बड़ेगी तो तुम क्या करों प्राइज करोगे तुम जब्सक्राइब सब्सक्राइब मतलबlicherन में क्या होगा ठोट रन में आपकी झा मोगी ऑगर्फ हा सब्टना एडजस्रों जूले पर आम कारक्षा पर थेटल तरह पर जो है आधिन कर लेंगे, लॉगरन में हमारी elasticity जदा होगी, शोर्ट रॉन में हमारी elasticity कम होगी, अगर आप habitual consumer है, सर अगर आपको लग गयी, लग गयी, मतलब अगर इसको फार आप उसको छोड़ पाऊगे, बले उसकी दलवाना धनी कारी है। अगर आपने पेटरोल बाहता भी है. थोड़ा बहुत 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 बढ़ता भी है. थोड़ा भुट बढ़ता भी है, तो आप क्या बोलोगे? ठीक है ? एजए गर म्यın fp प्रिंटर जो है? अगर सर गुड्स विचार इन वेरी हाई प्राइज और इन वेरी लो प्राइज रेंज अगर तुम बहुत महेंगी चीज खरीदने जा रहो दस लाग की बिश लाग की और उसमें एक दो हजार रुपे का डिफरेंस आएगा तो क्या सोचोंगे नहीं सोचोंगे अगर तुम पर इसमापल कार हो नाग एक एसे सरी जारी है अज़ार दो हजार रुपे की लिए कार दस लाख रुपे की खरीद क्या बोलोगे अ रहा यह आज चल डलवा दे किने लास्टिक केसी होगी इनकम लासिश टीटी का फॉर्मूला अपना पना सेम यह सर इनकम लासिश्टी का फॉर्मूला अपना सेम है सर कौन सा फॉर्मूला था ना चेंज इन क्वांटिटी अपॉन चेंज इन प्राइस इंटो प्राइस अपॉन क्वांटिटी बस यहां पर प्राइस की जगे हम क्या कर देंगे इंकम कर देंगे इंकम कर देंगे इंकम कर देंगे और हमारा फॉर कुछ भी चेंज लिए तुमारी इंकम इंकम 10 लाग से 20 लाग हो गई लेकिन तुम डिमांड इंक्रीस करें निरोसा इसको हम बोलते है परकटली इनलास्टिक सर अल्टिमेट नेस्सिटी जो होती है आपकी कोविट ड्रग वगरा हो गया भी आपकी बहले 10 लाग से एक करोड ह इंक्रीस करोगे क्या तुमारी 10 लाग से 20 लाग हो गई इंकम ठीक थोड़े-बहुत कपड़े जाधा खरीदने लग जाओगे थोड़े-बहुत जो है फूट बगेरा जो है जाधा खाने लगजाओगे लेकिन इतना जाधा करोगे कर नहीं इसको हम बोलते इनलास्टिक ल हमारा जो है जो है यह फोन खरीब लिया इलास्टिक हमको पता है लगजरी बहुत सिंपल सा को रिचर प्रॉस लास्टिक इसको बोलते सार चेंज इन क्वानिटिटी और वन गुड तो दूसरे की क्वानिटिटी के चेंज में आपन देखते सर दो गुड्स हमारे बेसिकली क्यत में केसी सब्सट्षिट और कॉम्लेमेंटी सा शस्वानिट्ट इस यसे इसमें क्या वा हुआ ुल्टा होगा सर इनवर्स रिलेशनिट होती है इसे कारण प्रॉस एलासिटिस्टी इसकी नेगेटिव होती है । यहां पर यह table बहुत ध्यान से देखिए अगर perfect substitutes होते हैं एक दूसरे के बात perfect substitutes है तो सर् उसमें cross elasticity infinite होगी perfect substitutes है तो उसमें cross elasticity कैसे होगी infinity फटाफ़ लोग change करेंगे ना इसमें थोड़ा सा प्राइज बड़ा फटाफ़ जो है shift होगी तो पॉजिटिव तो होगी थोड़ी सी large सब्सक्राइब तो जिरो होगी प्रॉप्र कॉम्प्लिमेंट नेगेटिव और उदर साथ में चलने लगेंगे ना वीक कॉम्प्लिमेंट तो नेगेटिव लोगी जो मैंने उपर समझा वह सब्सक्राइब और यसले नेगेटिव यह लेकिन उतने प्रपोर्शन से नीरों पर खरचा कर दिया ता इड़रीजमेंट बर खरचा कर दिया तो जतना हमने एड्वर्टाइजमेंट पर खरचा कर दिया तो उतने से ही होगी सर जब हमने advertisement पर जो खर्चा किया था उससे जदा हमारी demand कंबट होके उससे जदा हमारी demand कंबट होके बात समंझ महीं किया इसका बाट इमान forecasting वाला जो नीचे का session सेशन उसको मैं अलग से one लिए उसको वन शॉट तुमारा अच्छे से देख लोगे तो तुमारा मस्त काम हो जाए अभी हमारा डिमांड का चप्टर कंप्लीट हो चुका है कैसा लगा आपको डिमांड का एक दम शौर शॉर्ट सक्सेस हमने लगबग एक गंटा लिया है इस तो हमने शुरुवात के ज अज़े से कैसा लगा जल्दी से बताइए मजा आया दिवांश मजा आया एब्रिवन जल्दी से बताइए सर मजा आया निया आ मस्ट एकदम मजा आगए सर मस्ट एकदम मजा आगए वेरी नाइस ऐसे करकर के हम सारे चप्टर जो है आज अपने सारे इंपस्वाले सारे चेप्टर जितना हो पाए तो आपन कन लेंगे और बेस्ट तरीफिया से काम, आप आजाओ सेक्ड़ वाले चेप्टर पर तो नारंब करेंगे, डियो के वाला चेप्टर कांज्यूमर बीहेवियर, कंज्यूमर बीहेवियर, तर एकदम सर मज़ा आ गया सर मैं अब आपसे ही पढ़ूँगा देखो मैं तुमको बता दूँ वैसे मैंने पूरे सेशन मेराथान में ले रहा हूं लेकिन मैं एक चीज़ बोलूँगा अगर आप मेराथान पूरा अट्रेंट तो बहुत साइच की से सिंक में आ जाएगी तुमारा लेकिन इसके बाद वन चॉट हमारा इसी चैनल में प्ले 30 मिनिट पर अब भी थुरुआ सा जो है ब्रेक लेकर आ देगे ब्रेक लेते हैं एक अपन पर अपन कंज्यूमर ब्रेविजर स्टार्ट करेंगे दो बच करें तू थाटीफाइब से हमारा नेक्स से स्टार्ट होगा तू थाटीफाइब के ओके वाटर ब्रेक जो भी आप जो लोग बचे रहेंगे आक्री तक में उन्हीं को जाबास खिलाडी समझूबा कि हाँ यार पढ़ना है हमको जो है टाइम पास करने नहीं है वाले बच्चे हैं हम जो है पूरा कॉंसेंट्रेट करेंगे और प्रेक के बाद फिर से इसी एनर्जी के साथ बढ़ जाएंगे कंजूमर बिहेवियर खतम बने है ठीक है ओक के दोस्त मिलते हैं दो बचके पैतेश मनेट एबर ग्रुप पर ज़रूर मैसेज कर दीजेगा सब को की कंजूमर बिहेवियर अपना सेकेंड चेप्टर स्टार्ट होने वाला है झाल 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 पूरा फोकस पूरा डेडिकेशन लगा दीजेगा बहुत मज़ा आएगा करेंगे और तेजी से भी करेंगे अपने दिल और दिमाग ते जाना शहीं है पूरा प्रसेंट तरीके से करना है नोट्स वगरा कहां से निकालने क्या करने वो सब में बता दूँ आप पूरा प्रसेंट रखियेगा हमारी अलग अलग चीजे होती है नेचर ऑफ यूमन वांट्स हम पढ़ेंगे निचर ऑफ य मैं अब बॉस्ट होती है काल दिल में मचलती है और यह हमारा दिल जो है हमेशा चाहता है दिल मांगे मोर करके लेकिन वो हमेशा अलग अलग टाइम पर हम चाहते है पूरी हो जैसे यह बोक्स है तो अभी की अभी चाहिए कुछ चीज़ होती चलो बाद में ले लेको सर्व हम यह मानकर सलते हैं कि है needs पूरी होला कि पहले मुझे पूरा कर, sir, wants complimentary होती है, कुछ-कुछ चीज़े साथ में चलती है, for example, petrol अलग से ढ़र बटल में भर के नहीं लाते हो, तुम पीने के लिए, sir, वो कार में डलवाने के लिए ही हम petrol घरितते हैं, ठीक है, तो कुछ-कुछ demand जो होती है, तर्भी करती थी टाइम के साथ लेसे के साहगे साथ पेडि्एस साथ maid के साथ अगर हमनेन चाहीं के सांथ कुछ आधा देखा वन अर्च के सब्सक्राइब अग्योंट प्रस नाचेज चीज कंफट वाली होती है जो हमारी life को तो अच्छा बनाती है, close वगेरा साथ, कुछ चीज होती है, luxury वाली, जो एकदम life को मजा मा rich बनाती है, ठीक है, sir, utility की आओती, sir, utility कुछ भी नहीं होती, it is a one satisfying power of kilometer, जैसे हम पूरे रास्ते को नापते हैं, कितनी kilometer तक का रास्ता हमको तही करना है, उसी प्रकार ह एक cup जो है, मैंने चाई पिया, या फिर एक जो है, मैंने apple खाया, एक मैंने ice cream खाई, तो उसको मैं नापूंगा क्या, utility मैं नापूंगा, मैं बोलूंगा, यार मैं को 10 utils मिले, इसको नापते कैसे है, कुछ वो measuring tool होता है, उस पर दिमांग ने लगाना, बस मैं बोल सकता इसा है, मुझे 10 utils मिले, बास समन महीं, सर बिल्कुल, utility जो होती ना, सर वो subjective होती है, रिलेटिवली होती होती है, और person to person vary होती है, for example, निकीता है आप बोल सकती है, सर में को 50 utils मिलते हैं, मैं बोल दो 40 utils मिलते हैं, हमारी निशा बोल सकती है, सर नी 30 utils मिलते हैं, तो सब अपने हिसाफ से utils बोल सकते हैं, सर जो utils का concept ना, वो ethically neutral होता है, मतलब ऐसा नहीं होता कि जो दारू वाले लोग है, जो दारू पीते हैं, वो यू नहीं बोल सकते हैं, हम तो utils बताई नहीं सकते हैं, हमने दारू पिया, तो हमने alcohol drink किया, हमने तामाखू खाया, तो हमको कितना utils मिला है, हो यह नहीं सकता, वो नहीं बता पा, because utils जो है, सर वो ethically neutral है, जो लोग legal चीजे करते हैं, या फिर जो ethically चीजे करते हैं, वह ही utils नाप सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सर हर कोई utils नाप सकते हैं, सर दो theory अपनी market में चलती है, सर दो theory कौन से चलती है, सर उतिलिटी है किया बॉलोगे स्वार्टि कोधिये स्वार्टी्ट मार्षल का नाम क्या से कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच लोगी मार्जिनल ऊटिलिति किस ने सर्ध हम को दिया अल्फरंड ने ऊइसको क्या से चारिनल मने नबर में नबर में मुन्य कर्ण सकते मिलेगा ये इसा हम नाप पाईएंगे तब दूसरा होता है इंडिफरेंस कव एनलीस सब्सक्राइब इंडिफरेंस कव एनलिस कई ने दिया सब ज्यादा बनाना पसंद है यहां फिर नहीं बोलता है सर पिंदिफ्रेंश पप इनलिशिस ने थिया है और यह मार्जरN यूटिलियू से अलग है सर मार्जिन धेले हैं मितलब सब हम क्या सोसता है कि मैंको साटिसफेक्शन मैक्सिमाइज करना हर यह सोसता है इसमें अपना जाधा चाहिए तरह हम यूटिलिटी को किसमें आपते मैंने बता द्यूसमें वही हमारी ओंट सटिस्फाइंग पावर अब लिखन हुआ ज्छेसे आप जो एक आपड़ाते जाता है यहाँ पर हमने एक्जाम्पल लिया है। पुरा फोकस करो इदा दोस्त, चॉकलेट, टाइम पास नहीं कर रहा है, पना पड़ाई कर रहा है। है चॉक्लेट का हमने एक चॉक्लेट हाइं दूसरी एक चॉक्लेट खाते गए रटेश बिलकुल खाते गए इंचेनल और गये तो पना इक पर आया तो कितना आया कि एक से दो पर आया तो कितना आया हैster हमारी मार्जिनल टोटल इंट लिए चेंज इन टोटल इन तोटल इंट लिए इंग रिए तो कैसे pernah बनेगा जब आपका जो है जब आपका जो है आपने एक कॉंटिटे खाया तो आपको सटीस्टीन किता अ मिला चैनल यूटिलिटी का ग्राफ कैसे बनाओगे इतर देखो everyone पुरा पूरा focus एक quantity पर हमको कितना satisfaction मिला तर 20 का दूसरी यूटिलिटी खाई दूसरा chocolate खाया तो कितना satisfaction मिला 14 सर कम हुआ कि satisfaction हाँ एक से दो पर shift हुआ तो मेरा satisfaction 20 से 14 होग गया change की बात कर रहा हूं सर में change की बात कर रहा हूं ndように दूसरे से तीसरे पर गया तो सर में को कुतना satisfaction मिल रहा है 11 11 11 11 मतलब सर मेरा satisfaction और decrease हो गया मेरा satisfaction और decrease हो गया पासंहु Mm Wha नहरी है इसका क्या मतलब है लेकिन ध्यान रखना इसमें एक relationship मेरे भाईईओं मेरे दोस्तों इसमें एक relationship है जैसे जैसे आप quantity increase कर रहा है आपका marginal utility decrease हो रहा है क्यों होता है क्योंकि law of of diminishing margin utility है, बात समझ मैं, सर, जब आपका law of diminishing margin utility काम करता है, सो आपका total utility increase तो करता है, मेरी बात समझीए, जब आप जो है, जैसे जैसे quantity बढ़ते जा रही है, आपका total utility तो increase कर रहा है, देखो ये, एक से दो पर गया, तो कितने से increase हुआ, सर, 14 से, सर, 2 से 3 पर गया, तो कितने से increase हुआ, 11 से, 3 से 4 पर गया, तो कितने से increase हुआ, सर, 5 से, ऐसे करके आपका total utility increase तो हो रहा है, लेकिन decreasing rates हो रहा है, मतलब initially जब आप quantity increase करोगे, initially आपके quantity increase करोगे, तो आपके marginal utility decrease होगी, और marginal utility decrease होने के वज़े से total utility इंक्रीस होगी लेकिन कैसे रेट्स होगी सर डिक्रीजिंग बात समझ माई ही डिक्रीजिंग रेट वाली बात समझ माई ही तुमको ठीके एक पॉइंट आएगा सर आपका जब आपका maximum satisfaction हो जाएगा maximum satisfaction मैक्सिमम satisfaction आएगा जब सर कब जब आपकी एम यू जो होगी सर जब आपका जो margin utility होगा सर जीरो हो जाएगा और आपका total utility सर maximum पर चले जाएगा total utility maximum पर चले जाएगा और सर जब उसके बाद में अगर आपने quantity फिर increase करी सर इसके बाद में भी अगर आप नहीं माने आपने quantity increase करी तो सर आपका marginal utility fall हो जाएगा marginal utility negative चले जाएगा marginal utility negative चले जाएगा और आपका total utility क्या हो जाएगा फॉल हो जाएगा यह relationship मैंने अलग से यहाँ पर liquid ही है देखो यह तो मैंने TU और MU के बारे में बताया यहाँ पर यह देखें यह देखें मेरे दोस्त यह देखें जब आपका MU 0 पर होता है ना आपका total utility maximum पर होता है और इसको क्या बोलते है सर सेटीएशन इसको क्या बोलोगे सर सेटीएशन याद रखो कि सर सेटीएशन पॉइंट जल्दी से बताइए यह सर नेगेट दो भी जा सकता है सर उल्टी भी हो सकती है आपको सिसी को हम बोलते सर इसी को हम क्या बोलते है सटीएशन पॉइंट समझ नहीं सो होता है सर monsieur जो होता है अ कि सलोब होता है वही तो आपको सलोब होता आ उसी के वज़्ज़े से आपको kitty हएं मेरे athletes हो बात समझ मांग है कोई रिक्कत तो नी eco knob परिशानी कर नहीं अब इसके बाद समझिए हम कुछ-कुछ assumption मान के चलते हैं किस एप्रोच में सर हम मान के चलते हैं marginal utility एप्रोच में कुछ-कुछ assumption हमारे मान के चलते हैं सर जब से पहला rationality सारे consumer जो है दिमाग वाले है सर हमारे जीव में जो पैसा हुआ है उसके बिस्यस पर हम utility नाप पा रहे हैं हम ऐसा सोच के चलेंगे सर एज्यूम्स ओल अदर फेक्टर्स कॉंस्टेंट जैसे कि सर टेस्ट प्रिफरेंस इंकम हैबिट टेंपरामेंट फेशन यह सब हम कॉंस्टेंट मानते हैं उतने ही हिसाफ से हम काम करेंगे एक चॉकलेट आज खाई दूसरी कल खालेगे हम एक के बाद एक खाईगे तब ही तो पता चलेगा marginal utility होती जाजए होती जाजए होती जाजए हो हो इसा नहीं है कि सारी चीज़े अलग-अलग आ रही है चॉकलेट एक जैसी है होमोजीनिस है ऐडेंटीकल है एक जैसा टेस्ट है एक जैसा पहले वाले कप चाय दी तो उसमें बहुत अच्छी शक्कर डली थी दूसरे들이 नहीं कि आप पहले वाले कप अप आपके चाई對不對 हं गंदी चाय थी जे यूटिलिटी आफ मनी मतलब मुम आपका आपका यूच्ट रहेगा यह क्या होता है यह क्या होता है यह क्या ववाल चीज़ा आप ऐसा मान के चलोगे यार अगर मैं एक रुपे से मुझे पांच यूटेट्स मिलनी चाहिए पाउच यूटेट्स मिलनी चाहिए आप ऐसा सोच के चलोगे वह आ मैं यर अगर मैं एक रुपे ईक रूपे मार्केट में ओञेसा का अन्दर लें Heil आंप पर अब करती है एक है आप को नहीं पता आपके पास शॉप्सटिूट्व्स अवेबल होता है आपके पास आप जो है आपने स्प्राइट तो सर आप देखो गए क्या इसमें यूटिल जादा मिल रहा है उसमें यूटिल जादा मिल रहा है यह जो बॉटल्ट्ल ऑफ द्रिंस होती है इसके अलग-अलग जो है पैसा ही पैसा होगा करके, सर अगर आप जो होबीज वगेरा पर अपनी इंवेस्ट करो, रेयर कलेक्शन पर इंवेस्ट करो, creative art, painting, music, poetry वगेरा करो, तो सर आप जैसे जैसे और ज्यादा चीज़ें करते जाओ गए, आपको क्रिकेट खेलना पसंद, आपने एक six मारा मज़ा दूसरा मारा, और मरा, तो जैसे जैसे आप six मारते जारों, आपको और जादा मज़ा आ रहा है, अल्कोहल के लात होती है, जिनको सिगरेट के लात होती है, consumer computer games, यह PUBG अगरा के लात होती है, सर उनके लिए के law of diminishing margin utility लगेगा, the answer is no, नहीं लगेगा, मतलब उपर वाले सारे cases में, उपर वाले cases में, सर हमारा DMU नहीं लगेगा, law of marginal utility नहीं लगेगा, consumer equilibrium आजे ही, आप single commodity case में, सर इसका formula क्या होता है, जब आपकी marginal utility, जब आपको satisfaction मिल रहा है, जब आपको price से match हो जाना, जब आपको price से match हो जाना, जब आपको price से match हो जाना है, तो इसको हम equilibrium बोलेग हमारे equilibrium मिल गया, consumer equilibrium मिल गया, अगर मान लीजे, इसके बाद price fall हो जाती है, for example, हमारा satisfaction हमको कम मिलता है, MUX is equal to price हो जाता है, तो हमको satisfaction मिलता है, बिल्कुल समझे, लेकिन अगर मान लो price fall हो गी, price fall हो गी, price fall हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, MUX would be greater than price ऐसा हो जाएगा, अग अगर इस case में आपको क्या हो रहा है, आपको satisfaction जादा मिल रहा है, लेकिन कुसी चीज़ की price कम है, क्या बोल दिया सर, आपको satisfaction जादा मिल रहा है, लेकिन किसी चीज़ की price कम है, अगर किसी चीज़ की price कम है, satisfaction आपको जादा मिल रहा है, तो आप क्या करोगे, sir, उसको और ज इंक्रीज होगे तो क्या गरोगे थे थे अपका फिर इच्छा होगी अंदर से चलो कभी तो करें पर एक पॉइंट आएगा जब्राइब कर देंगे यहाँ चीज़ ले जाएंगे Mux upon Px कर देंगे Mui upon Py कर देंगे और Mum के बराबर कर देंगे तो इसको हम क्या बोलते हैं इक भी Margin Utility में आपको equilibrium कैसे कितना बोलते हैं इसके Deep में मज जाओ जाओ जादा Deep में Institute ने भी नहीं लिखा हुआ है मैंने OneShot में नहीं करवा है इस बॉटल की प्राइस है 500 लेकिन मैं मैं बोल रहा हूँ मुझे प्यास इसने लगी है मैं इसके लिए 800 रुपे देने के लिए ready हूँ मैंने क्या बोला क्या बोला सर समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है जल्दी बुताईए मैंने क्या बोला मैंने क्या बोला सर इस bottle की जो price है इस bottle की जो price है 500 रुपे लेकिन मैं ready हूं कितना देने के लिए 800 रुपे क्योंकि प्यास बहुत जबादा लगी है न तो इस जो difference है 300 रुपे का यही तो मुझे जो है अच्छापन दिखा रहा मार्केट के यार मुझे जो है सस्ते में bottle मिल गए यहां पर देखो यहां पर देखो तर मुझे satisfaction कितने मिल रहा था 30 प्राइस कितनी थी मार्केट में 20 मुझे consumer surplus कितने मिलेगा 10 मार्केट में प्राइस कितनी थी 26 प्राइस कितनी है 20 consumer surplus मिल गया थी आप एक चीज़ नोट करोगे जैसे जैसे हमारी quantity बढ़ती जा रही हमारा satisfaction काम होता जा रहा है अगर मैं यहां पर देखूं कि मेरा total consumer surplus मेरे को कितना मिला तो आप क्या करोगे सबको एड़ कर लेगा 10 प्लस 8 प्लस 6 प्लस 4 प्लस 2 सब कुछ एड़ कर ले ना और 30 आपको consumer surplus मिला ऐसा करके बोल जो एसा करके बोल जो जो एसा करके बोल जो यह समझ मांद कव हमारा reflect करता अब को क्या कहाता सर मैंने क्या कहाता आपको surprise जो है इसकी कितनी ap flor पे देने के लिए कितना रेडिवी मेराampf बिलकुल देने के लिए रेडिव पल्कॉण सिमज्य कोई समझ्या वाली बिल्कुल समस्या वाली कोई बात दो इसके आगे आ जाओ कोई समस्या वाली बात दें कि वहीं चीज़ें यहां पर लिखेंगे हैं कि अगर इस बॉटल का प्राइस किसी ने 400 रुपे कर दिया तो मेरा कंजूमर सर्प्रस 300 रुपे से बढ़े कि इतना हो जाएगा 400 रुपे बात समझ्मारी जितनी कम प्राइस होगी उतना जाधा बात समझ्माई यह निया बिलकुल समझ्माई बिलकुल समझ्माई घर प्राइस दिक्रीज हो जाती है तो हमारा कंजूमर सर्प्रस भी बढ़ जाता है हमेशा धिया धिया ठीक है अगर हम application की बात करें प्रम कंजुमिंग गुद्स बात समय महीं के जितना जैसे अभी अपने टीम स्वर्पे निकाला था नहीं निकाला था यहां पर अपने को किस्षा आप से चल रहा है लोगों को कितना बेनिफीट हो रहा है वो आइडेटिफाइड करने में मंदद मिलता है क्या इस प्राइस को अगर मानलो इस बॉटल की प्राइस को कोई हजार रुपए कर देगा मेरी इच्छा होरी यह आठा सो रुपे देने की अगर इस प्राइ तहीं consumer surplus की वज़े से ही हम price जो है decide कर सकते हैं जैसे इस price कहां तक 500 रुपे से कहां तक बढ़ा सकते हो sir 800 रुपे तर finance minister को पता होता है कि किस चीज पर कितना tax rate ले लोग कहां तक ready हो जाएंगे पे करने के लिए लेकिन सर कुछ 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 लिमिटेशन है जैसे बहुत hypothetical है आसानी साब जवाब थोड़े सकता आपको कितना जो है अगर अभी तो बॉटल की बात हो रही थी अगर पानी की बात होती तो मैं क्या बोलता आ रहे भाई पानी तो अभी पिला दे पानी तो अभी पिला दे बोलता नहीं बोलता सर बिल्कुल बोलता बहुत ज्यादा दिकत वाला काम है सर कंज्यूमर सर प्लस केंनोट विमेजर्ड रहे गा और बहुत साई चीज़े उनने अल्रेडी हम पर लाग दी तो यहां पर कंज्यूमर सर प्लस एक्जेक्ट नापना और बहुत समझ मारी क्या सब आ चुके हैं कारडिनल मेजर्मेंट इनको खतम करके कि सब्ता रहा है कर दिएक दमाक मे गया मझा आ रहा है पहसा सो तो नहीं रहे हो कि जल्दी जल्दी बता दीजिए पोड तो नहीं हो रहे हो हाँ या सोना मत तुम लोग ठीक है हाँ लेकिन एक चीज में बता दू जब तुम अगली बार रिवाइस करो ना इन चैप्टर को प्रिफर वन शॉट हाँ बन शॉट अपने को प्रिफर करना और सबको वन शॉट ही बोलना है वहाँ पर तुम्हारा जो है और डिटेल्ड में और कम टाइम में चीज़ें हो जाएगी जब तुम रिविजन करोगे अभी तुम मेरे साथ समझ लो हाँ नोट्स मगरा सब मिल जाएंगे चिन्ना बत करो है समझ गया ना समंझ गया कि बिल्कुल मझा यहझा रहा है एकदम अनंदम गभध माई तरीके से समझ jsु हा रहा है भीर को सवन्जाइए लागे ह aúnे है कि वन्चॉट की प्लेलिस्ट पर चले जाएगे जब तुम बाद में के ओना बनशाट की प्लेलिस्ट पर चले ताल अभी पूरा मेरे साथ देख लो बाद में बन्शाट में प्लेलिस्ट पर चले हैं झाल आगे बढ़ते हैं। अब आजाते हैं ऑफ आपन 001 प्रेंश की एक बात करते हैं रह एक फेरेंटेश का संदन कॉछ सफान ऑ्दर यहां पर मार्शल साब क्या बोलते थे या यार इस पर 50 यूटिल मिलेगी इस पर 100 यूटिल मिलेगी ऐसा करके बोलते थे नहीं बोलते थे लेकिन ऐसा प्रेक्टिकल पॉसिबल नहीं है बस कहने वाली बात है ठीक है यहां पर इंडिफरेंस को में कुछ-कुछ assumptions की बात करें कुछ- इसको क्या चाहिए और इसका पूरी information about the relevant aspect of economic मेरे को क्या चाहिए मेरे को क्या चीज नहीं चाहिए पेरे को मेरे को पूरा का पूरा कीलियर है ठीक है लाइफ में ठीक है यह सब बेसिक चीज है जो मुझको जो है क्लियर हो नीचे र कंजूमर जो है वो समजदार है और रेशनल एक्षन लेगा समजदार है रेशनल एक्षन लेगा जब भी उसको जो है चूज करने की बारी आएगे न वो रेशनल एक्षन लेगा तर जो इंडिफरेंस का वैंलिस्स है न यह एजूम करके चलती utility is not an ordinally expressible the consumer is capable of ranking all convenient combination मतलब अगर तुमारे सामने चार चीज़ा रग दी जा तुन चार चीज़ों में से तुमको जो जमता है वो तुम चूज कर लोगे ऐसा हम मानके चलते है उन चार चीज़ों में से तुम चूज कर लोगे यार मेरेको ये चीज अच्छी लगती ये तुम कर पाऊ उली करा उर्च स्यूमित कि मतलब क्या अगर एक और बी पसंद आन रहा है उसको और्झ पते हैं अधू को ए क्युक्स चाहिए घृरत तुमको जाधान पटर और इसको हम non-situation का अजम्शन भी बोलते हैं इसको इक वाला क्या होता है सार यहाँ पर हम सारे कॉम्बिनेशन जो बी दो चीज़ों से हम बना सकते हैं सर वो सारे इसको हम इसे पर बना के चलते हैं इसको सरे हम इस किमको उसने बोला कि एक काम करो एक काम करो तुमको हम एक बर्गर और देदेे कंको कि पूछा की एक काम करता है अब तुम कितनी टीषग को ס shootings के कि लिए रेडी हो कि तुमको दूसरा combination तुम्हारा ready हो रहा है second combination is going to be ready तुम कितने clothes जो है sacrifice कर दो वो बुला 6 मेरे को 6 clothes दे दो मैं minus 6 t-shirts अपनी sacrifice कर दूँगा इसका क्या मतलब होगा MRS MRS marginal rate of substitution everyone MRS MRS जो की slope होता है अपने indifference curve का तर हम कितने t-shirt को sacrifice कर दिये 6 t-shirt हमने sacrifice कर दिये जब हमसे पूछा गया कि एक काम कर रहे मेरे दोस्त तुमको एक और बर्गर दे दिया तो फिर पूछा अब हमको बता एक और बर्गर तिर को दिया कितनी t-shirt sacrifice कर दिया तो जोड से आवाज आई हमसे दो ट-shirt और ले लो सैगर भाइज दियो एक और बर्गर के लिए सर आप यहां पर नूटिस करोगे सर आप यहां पर नूटिस क्या करोगे सर आपका सब्सक्राइब अपने पिठाया ना अब आपने कॉम्बिनेशन बिठाया ना यह जो पॉम्बिनेशन आपने बिठाया था पिल्कुल की भाईया मुझे एक बरगर दे दो और बारा कपड़े दे दो सबसे इंपोर्टेंट बात यह A हो चाहे B हो चाहे C हो चाहे D हो सारे कोमबिनेशन पर सारे कोममिनेशन पर तुमको equal satisfaction मिनो उमसे कोई पूछे तुमको कौनसा वाला combination पसन दे, D जाधा पसन दे या B, हम क्या बोलेंगे, मैं तो दोनों में indifferent हूँ, चाहे मेरे को B दे दो चाहे मेरे को D दे दो मैं तो दोनों में indifferent हूँ ऐसा करके बोलोगे नहीं बोलोगे सर equal satisfaction बोलोगे नहीं बोलोगे सर बिलकुल बोलेंगे it is giving us an equal satisfaction जो भी सारे combination है हमारे इंडिफरेंस कर्व पर हमों हमको देते हैं equal satisfaction बात समझ मैं सेम रहे तर उसको हम MRS होते बात सबसे पहली बात सर स्लोब डाउनवर्ड होता है हमको एक फूड की quantity increase करनी है एक फूड की आपको जब एक और बर्गर मिला तो आपने छे टीशट कुर्बान कर दी लेकिन जब आपकी भूग मिट गई आपने बोला रहे यार मेरा तो हो गया मेरा यूटिलेटी की वज़े से आपका MRS फॉल होता है और MRS फॉल होने की वज़े से आपका जो ग्राफ होता है इंडिफरेंस लगा वो सायन यहां पर लेकिन आप ढहां से यहां पर देखिए जब आपका ग्राफ होता था आपका C आपका एमरिस इस केस में आपका मरेस सEEल पर जाता है तो हेसी सी लाइन बज़ातい ए पनिग्स बार से व्जाट्ण बंजा पैरलेल पैरलेल लाइन बन जाती है अगर पर्फेक्ट सब्स्टिटूट होता है तो इंडिफरेंस कव आपका कैसा बनता है पैरलेल वागा लेकिन अगर पर्फेक्ट कॉंप्लिमेंट है तो आपका L-shaped graph बनता है L-shaped because यहाँ पर MRS undefined है MRS को आप define नहीं कर सकते इंडिफरेंस कव कभी में इंट्रसेक्ट नहीं होगा हर इंट्रसेक्ट हो गया इसका यह मतलब हो जाएगा अगर हाँ इंट्रसेक्ट हो गया इस इचनल पे वन्जॉट जिंटा मत करो A और B और C इंसका यह मतलब हो जाएगा बी और C में भी ससेट्सफेक्ट है अगर इंट्रसेक्ट होगया A bab dalla combination फ्र H सब्सक्राइब कर दोगे तो सबस्क्राइब कर दोगे तो सबस्यादा सबस्यादा कहा मिलेगा सर था सबसे ज़्यादा सब्सेशेस कोक्र कभिए ईदर टउस नहीं करेगा कभी यह इक्सेष को भी कभी नहीं करेगा विकास को देख़ यह कोई पडिक्कटली बात है कोई दिक्कटली बत रिखो new अब बजट लाइन पर आजो हमारा चैप्टर बस अंतिम शासे ले रहा है जल्दी खतम हो जाएगा हो वी तो अलगर कमिनेशन बना दे मेरे बाई कि तुम आइसख्रीब करस्थक कर रहेरे संथ हब ना जीड है अगर चैतल लगा घुए तो तो मेरे काम खतम हो जाएगा अगर मानलो एक quantity मैंने आइस्क्रीम खरीद लिए एक इंटू 20 कितना हुआ रुपीज 20 यहां पर खर्श हो गया बचे मेरे पास 80 रुपए बचे मेरे पास 80 रुपए तो मैंने क्या किया मैंने एक काम किया सर्थ 8 चॉकलेट खरीद ली दूपेज 10 वाली 10 वाली 8 चॉकलेट उप्रफेज़ हो गए 80 80 प्लस 20 कितना खताम होंगे 100 माधलब क्या सर्थ budget लाइन क्या शो ले जब आप अपनी पूरी money spend कर देते हो तो एक maximum limit एक maximum limit हमको show कर देती कि tip हमारा कितना budget बन सकता है हमारा कितना budget maximum बन सकता आइस्क्रीज़ें खरीद लिए 30 रुपे कितने about 20 रुपुरह क्ता हो गए को अगर एक रही युझा प्लॉट कर दूआ सब्सक्राइब То एक हमेरा टोटल बजट नहीं बना देगा, यह मेरी maximum limit है, यह this is my उकात, इसके अंदर ही मेरे को जो है, खर्च करना पड़ेगा, अगर मानों यह जो K वाला point है, इसके अंदर plot पढ़ रहा है, सर, यह K वाला point इसके अंदर पढ़ रहा है, इसका क्या मतलब है, सर, मेरी underspending income, मेरी income क्या है, सर, underspend कर रहा हूँ, और सर, अगर बहार पढ़ रहा point, सर, अगर point बहार पढ़ रहा है, H वाला point बहार पढ़ रहा सर, beyond the reach of us consumer है, सर, यह मेरी ओकात के बहार है, this is beyond my reach, बदलब, अगर मैं पूरी अपनी income खर्ज भी कर दू, तो H वाले point तक तो कभी पहुची नहीं सकता, यह होता अपना budget line, budget line अपने को maximum बताता है, या तुम खर्चा कितना कर सकतो, उनको जीवन में satisfaction कितना मिले, लेकिन तुम खर्चा कितना कर सकतो, वो बताता है, सर, budget line और सरी, यह जब 20 रुपे की 10 रुपे में, या फिर यह 10 रुपे की 5 रुपे में, चेंज हो जाए, या फिर यह 100 रुपे का budget, हमारा, 1000 रुपे का हो जाए, तो हमारी budget line शेफ्ट होगी नहीं होगी, सर, बिल्कुल होगी, इसी के कराराई, अमारी budget line हो सकती है, सर, consumer सब आयगा सब आयागा जब आपका कोई है हमारी लॉजीट ॉजसे उसर म独 से हमारी वजट है कि कह अ हमारी बजट नाइनर सर आप सार उइस सरा हमारी बजट कि आपको बजएट लाइन और इंडिफरेंस कभ दोनों में तोगा ना सर यहां पर अपने को maximum satisfaction के लेगा because यहां पर indifference map which show the scale of the preference वो बतारा fixed income उपनी होनी चीए price जो अपने given होने चीए homogenius होने चीए rational होनी चीए assumption से करके जब आपका जो है दोनों चीजे match होगी मतलब क्या सर जब आपका इंडिफरेंस करव का स्लोप MRS और प्राइज लाइन का स्लोप PX अपन प्य सब मैच होगा तो सर अपको maximum satisfaction at point q हमको maximum चीजे जहां जो यहां पर है वो आपर satisfy होगी अच्छी अप्रोच कोन सी थी सर इंडिफरेंस कर वाली वहां पर हमको ऐसे utility utility जो है बोलने का नहीं बोलते है utility बता हम बता पा रहे थे का नहीं सर यहां पर मुझे एक बात बताईए हमने यह वाला point क्यों नहीं चूज नहीं किया सर यह point 2T क्यों चीज चूज नहीं किया क्योंकि यह two concepts C2 पर मतलब lower satisfaction दे रहा है उसी प्रकार सर मैंने R और S वाला भी चूज नहीं कियो सर यह सब IC2 पर आ है यह Q1 लो टा है Q Q Q Q Q क्यूं सर यह IC3 पर आ रहा है सर यह Q जो है वो IC3 पर आ रहा है मतलब higher indifference curve पर आ रहा है तो मुझे satisfaction भी एकदम मज़े वाला दे रहा है satisfaction भी एकदम मज़े वाला दे बास समझ माई इसी नहीं मैंने IC3 वाला Q वाला चूज किया यहाँ पर मेरा budget line और मेरा budget line भी मेरा equal हो गया किससे MRS MRS और इसी प्रकार हमारा second वाला चप्टर भी खतम हो जाता है हमारा indifference curve जो अप्रोच होती नहीं वो अच्छी होती विकॉस यहाँ पर हमको जल्दी बताईए एवरिवन जल्दी बता दीजिए अब स्पीड ठीक लग रही है तुमको अब कंज्यूमर सद प्रस का एक बार ग्राव बता देखो एक बार वन शॉट देखो के तो उसमें और अच्छे से मैंने बता रहा है लेकिन मैं तुमको अभी पास्ट तरीके से बता सकता हूँ मज़ा आया देखो याँ पर क्या है मैंने बताया ना price कितनी मैं कितना pay करने के लिए मैं कितना pay करने के लिए सर मैं 800 रुपई पे लिए लेकिन price market में कितना चल रहा है marketing में जो चल रहा सर वो 500 रुपई सर इसके बीच का जो difference है न वो जो 300 रुपई ये वो consumer surplus मज़ा आ रहा न है बहुत चांदार बस यही चाहिए जीवन में यही चाहिए अगर पूरा अपने हिसाब से अपना बैस दिया ना तो अपन फोड़ देंगे 90 प्लस का लेकिन हां बाद में मैं अभी बोल रहा हूं बाद में रिवाइस करो तो वन चॉट तुमारे लिए बैस राम चो फोड इलाज़ हैं बार बार रिविशन जब ही पहत करना हो बहुत अच्छे सा मुएज हो जाएगा तुमारा अब हूं अपने आइस्याओत सप्लाई पर मूउब करेंगे कि हमारे तीसरे शेप्टर सप्लाई पर मूंब जो क्या बात करें कि अच्छ तर फोड देंगे सार बिल्कुल फोड देंगे कि एक तर नोर्स बना रखे रहे तुम्हारे लिए तुम देखके जाओगे ना जाम के एक दिन पहले मज़ा आ जाए कि अरे कार्थिक भाई विल्कुल ले लेंगे धिरज भाई अभी पूरे फोकस अटेंशन डेडिकेशन के साथ समझ में आ रहा है एक ब्रेक ले लेते हैं हम 3.30 से कंटीन्यू करेंगे तो ब्रेक ले लेके पड़ेंगे तो जाधा अच्छे तो पढ़ भी पाएंगे एक दाम एक्जोर्शन भी नहीं होगा मुझे भी और आपको लेकिन फोकस के साथ आ जाना थी थर्टी पीम ब्रेक पूरा फोकस के साथ पढ़ना है फिर टाइम से आना तुम को ब्रेक दे रहा हूं इसका यहीं मतलब है कि भी है मैं चाहता हूं तुम जो है आखरी तक मेरे साथ मेरे थान में ठीके रहो ऐसा नहीं हो कि भी है अधा दूरा पढ़के चलेगा बाद में देख लेंगे कैसा नहीं पूरा करेंगे 100 इंगे झाल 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 मघ झाल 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 प्रूप्स नद्ट प्रूप्स यस्ट ये बख्थ झाल्च ये वेख ऐखेट है पॉपस्ट पॉपस्ट वाट बढ़ दिवांश शडी पूरिदीम चांदार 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 अडम समित्र विद अल्फेड मार्शल वह वह यह हमारा एक मांक स्कलेक्चर देखने कौन है आपता हो एडम स्मित विद अल्फरड मार्शन है है टैक विद बैंग चलो शांदार शांदार धबागेदार तरीके से बापस हम जो है शुरुवात करेंगे हमारे सेशन की कि लंच आदा ही हुआ अभी बाकी अगली ब्रेक में चलो बस यहीं उट्सा चाहिए यहीं उबंक चाहिए हम पूरा खतम करेंगे आज तो वो मज़ा आ जाए गरें आकरी दून करने जाओगे ना अपना एक अलगी फील आएगा चलो शाप्लाई क्या होता सप्लाई कुछ भी नहीं होता जैसे हमने डिमांड की बात करी ती इमांड में यह बात करी थी कि डिफरेंट कंस्यूमर्स जो चाहते विलिंगनेस और हमचीज खरीद ले हम चींजश करीद ले हैं सब्सक्राइब बेचना चाहते हैं उसको का बलते हैं ईसको हम supply बोलोगेज़, user supply हो या फिर दिमांड हो, supply हो दोटाइज़ हो वियाद, जैसे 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 प्राइज बढ़ती है अगर बढ़ती है तो प्रॉफिट बढ़ता है अगर प्रॉफिट बढ़ता है अगर प्रॉफिट बढ़ता है और जब इंसान को लालच आता है ना प्रॉफिट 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 प लब लबत लबे क्यार तुम दो चीजा बनाते थे तरु तुम दो चीजा बनाते थे थे तुम दो चीजा बनाते थे ओक्रीडिजाली बनाते है उसकी इक काम करता हूं एक, styl भाला जोड़ते था और मैं Most मिखें प्राइट बनाता था एक मैं शॉपनर बनाता था में एक पैन मनाता था जब तो मुझे पताता चले गा कि या मेरे पास रिसोर्ससस तो constant है और प्राइज पेन की बढ़ती जारी है लोगों को पैन की बहुत दिमांड है तो मैं क्या करूंग पैन की original goods will fall. मतलब क्या sir क्या बोल दिया आपने? price of related goods बढ़ेगी न? price of related goods बढ़ेगी न? जो हमारा पडोस वाला goods जिसको हम बनाते थे sir हमारी original goods की supply क्या होगी? original goods की supply original goods की supply कम होगी. ठीक है sir? अगर factor production बढ़ते है sir land, labor, capital, enterprise हो. चार factor होते land, labor, capital, enterprise हो. अगर हमारा पस technology तरो ताजा आगी, technology बढ़िया आगी, advancement होगे technology में, तो sir हमारी supply इंक्रीज हो जाएगी because हमारी profit इंक्रीज हो जाएगा. sir government की policy अगर government की तरफ से में एक को subsidy आगई, subsidy आगई तो मुझे cost of production reduce करने का मौका मिलेगा. cost of production reduce होगा, तो मेरा profit इंक्रीज होगा, cost of production increase होने की वज़े से sir मेरा profit reduce होगा, और सार मेरा अगर profit reduce होगा तो sir में supply हो. sir अगर competitive market है, competitive market है sir बहुत सारे लोग है, sir बहुत सारे लोग है supply करना चाते है, supply जादा होगी, sir बिल्कु supply जादा होगी, लेकिन sir अगर केवल एक ही में सब्सक्राइब करें तो जो लोग जो कि अब रही अब होएगा वह बहुत कम हो जाएगी तो क्या करूं है मैं अभी नहीं लोग स्टॉक रहिसी सप्राइस चेलरव सब्सक्राइब करते। अगर कम लोग सब्राइब करते ही तो कम फार अब यहां पर आजाओ मुमेंट अब इस अपलाइब का domo किंओ डस से बीस होगे रसे थीस हो जएगए इस बड़े doesn't से थीज हो एे बड़े सब्सकुराइब राइस इंक्रिश बड़े सब्सक्राइब हुए ठीड़ी बड़ा लेंगे मिनमित्रों हम भी 10 से 30 कर लेगे और जब हम ऐसा करेंगे तो क्या होगा सर हमारा A to B A to B होगा सर A to B क्या होगा सरी A to B सरी हमारा A to B होगा upward movement क्या होगा सर upward movement upward movement of supply car upward movement of supply car और अगर मान लो उसी टाइम पर मेरी जो है सर हमारी प्राइस तीस से दस्क पर आगे मतलब कम होगी तो मेरी quantity तीस से दस्क पर चली जाएगी इसको हम बोलते हैं downward movement of supply downward movement of supply मतलब क्या सर मुवमेंट किसकी वज़े से होता है movement सप्रैस की वज़े से इंक्रीज इंक्रीजिन सब्सक्रिएर चैंज हाएगा ना जिसके वाज़े सम्मारा बढ़ सकता है तर क्या बोलेंगे सर यह मतलब यह मतलब अच्छी होगी सर तुम्हारा जो cost of production है तो सर क्या होगा राइट वरडडशिफ होगा ना supply क्याव रही रहेगी प्राइस तो सेम थेम रहेगी 100 रूपे की चीज़ 100 रूपे में मिलेगी लेकिन क्या आपका पाesar की वगाई पाठलंस सब्सक्राइन स्युक्राइब वत तब वार यह सेन्ट हम अपना इलास्टिश्टेश्टीन के बात करें सार्टेश्र वही के हुई है कभी चीज डिंच को वह गडिर्यान गोलें ग्राव भी सेम अपना जो डिमांड वाला था डिमांड वाला जो चार्ट था न वो का वोई पूरा चिपका देना तुम्हारा काम पूरा हो जाए तो आप क्वांटिटी इंक्रीज तो कर लोगे लेकिन छोटे से हिस्चे से करोगे जब आपका प्राइस पीवन से पीटू पर जाएगा आपकी क्वांटिटी इंक्रीज तो होगी लेकिन छोटे से हिश्व होगी अगर अगर अब जो है अगर अब जो है आपको एकोनॉमी में जादा सप्लाई करना है तो सर आपके पास जो फिक्स असेट प Q2 से Q3 पर मूव करना है मतलब अगर जादा सप्लाई करना है फिर Q2 Q3 से Q4 पर मूव करना है मतलब जादा सप्लाई करना है तो भहिया तुमारी प्राइस है ना एक अच्छे कासे रेंज से बढ़नी ची मतलब प्राइस शुट भी इंक्रीज बाया ग्रेटर प्रोपोर्श प्राइस ज़ादा हिस्स्य से क्यों बढ़नीचे सर हमको मशीन का हमको कैपिटल का यहाँ पर invest में बढ़ा करना आपका जो होगा ना सर वो अपको बढ़ा होगा सर जब फोटी सी बात आती है quantity increase करने के तो सर छोटा सा प्राइस बढ़ा तो चलेगा नई मशीन से हो पाएगा और वो तभी पॉसिबल है जब प्राइज जादा बड़ी हिस्से से बड़ी सर आर्क इलास्टिसिटी भी से मैं जिससा अपन ने उसमें पढ़ा था डिमांड वाले चेप्टर में डिटर्मिनेंट्स ऑफ सप्लाइप पढ़ लो सिंपल है सर अगर कॉस्ट प्रोड़क्शन अपकी कॉंप्लेक्स होगी हायर होगी तो सर इलास्टिसिटी कैसी होगी सर लेस होगी बहुत मुश्किल से मैंने यारी सामान बनाया है इसको अब लोग खरीद ले तो ठीक है हम में जादा इसमें चेंजर नहीं कर सकता मतलब क्या कॉस्ट प्रोड़क्शन बहुत जादा है मेरा मैं आसानी से सप्लाई इंक्रीज नहीं कर सकता मतलब कॉस्ट अगर कॉंपलेक्स हुआ प्रोड़क्शन कॉंपलेक्स हुआ तो सर आपका एलास्टिसिटी कितनी होगी सर मोर अगर आपके बस पैर क्या बची होगी तो आपक कि चीपली अवेलेबल होगे तो आपकी अशानी से जो है प्रोड़क्शन कर पाएंगे सप्लाई बड़ा पाइंगे लेकिन अगर आपके लेबर कैपिटल मोबाइ्ल है इस कि अर्श करें तो जब आपका जो फ्राइज है जब आपका इसे बात पर हमारा था कितनी जल्दी चप्टर खता हो गया 10-15 मिनिट का था किकाउज हमने डिमांड इतनी अच्छे से पाटर रखा था तुम बोल रहे था न है अर्श्पीड लो क्यों इसलिए थी इसलिए थी बाद समझ मारी कि मज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा है या नहीं आ रहा है कि विल आ रही है क्या हम दूसरे चप्टर पर टूट पड़े है जल्दी बताइए फील आ रहा है अब भी ब्रेक नहीं मिलेगा अभी तो लिया था ब्रेक कि इतने आज तक चलेगा सरा आपका है यह सेशन हम कोशिश करेंगे जब तक आप में जाने में मेरे में भी जाने आप बोलो कि सर अब नहीं हो पा रहा है हम जो है स्टॉप कर दोगें मिलें सेकोनोमिक्स तो कर लेतें दोस्त इसी के प्र अलग कोई सेशन में देखेंगे जब लो साथ में हो पूरा कोकस पूरा डियाडिकेशन से सात में हो सर प्रोडक्षन स्टार्ट कर दे जल्दी बताईयो themes विल्कुल सर जान ही जान है ओके नन ड़ीत पॉडुक्चंभ बिल्कुल बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छी बाति है कि शांदार कि अब बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया प्रोडक्षन दिरे दिरे बेज बनाने पड़ेगा गिता है उसके लिए तुम्हारा फ्रेश मैंड चाहिए उसके रेडी हैं पर पूरा कॉंसेंट्रेशन इधर दे तो मैं पिर्डीक्षन किसको बोलते हैं हम yo यूटिलिटी का creation को जो है production बोलते हैं अगर हमने create कर दी utility यूटिलिटी तो हम उसको बोलते हैं production सर प्रड़क्शन क्या होती सर organized activity होती ही जब हम resources को ट्रांसफॉर्म करते हैं finished goods में उसकोँ प्रॉड़क्शन है ताइय अप्रड़क्शन चार्ट right F 하나ustr Q वू उतिलिटी छिटिलिटी टाइम यूलिटी परसनल ईप्राइज वाम प्लेस का जानाआ प्रिक्शन या से आपने यूएस जिस यूएस ये पनी इंपोर्ट कर ली चीझज है अपनी यूएसे से मार्केट वाला आज चेप्टर नहीं होगा कोशिश करेंगे उसको करने के विकाज मुझे तुम्हारा पूरा अच्छे से उसके लिए देन susceptible सब ले करें और रुसके और जल्ड़केन और भी न्रापकोशीक और सब आपने शीजे बचा के रख ली आपने चीज़ बचा के रख ली आपने चीजा बचा करके रख लिए! आपने जो है…गोड़स करके रख लीुए और टाइम आने पर निकाली है… पर्षिसनल सर्विसेश को हम पर्सचनल परट्चन होताया इसकी जो सप्लाय उती यह वो फिक्स होती है आप ऑब ची स्टान के बड़ा कर सकते हो का सर नहीं कर सकता है रेंड जो होती है वो पर्मानेंट होती है और इसके पास indestructible powers होती है वो destroy नहीं हो सकते it cannot be destroyed land जो है permanent होती है सर उसको हम destroy नहीं कर सकते बगवान के दिया हुआ वरदान है वो बात समझबार यह land जो है passive factor है लोगों को जमीन पर काम करना पड़ेगा human factor is excise on land it does not produce anything on its own लोगों को उस पर कुछ बोना पड़ेगा तभी जाके कुछ उगेगा land immobile है land cannot be shifted from one place to another one place to another shift नहीं हो सकती सर immobile है land has multiple users बहुत अलग-अलग users में काम कर सकतो land पर आप ये भी industry भी बना सकतो आप जो है खेती भी कर सकतो land is heterogeneous no two pieces of land are same land की पूबिया होती है fertility में कोई situation में अतर-अतर होती है अलग-अलग जो है चीज़े उसब होती है labor labor मतलब labor मतलब क्या होता है जो लोग काम करते है उसको generally labor होते है human efforts basically जिस चीज़ पर लगे labor बोते है labor जो perishable होता है labor अज का काम सब्सक्राइब जो आज ही खतम हो सकता है कल इसको ट्रांश्फर नी कर सकते labor जो है active factor होता है labor काम करता है land पर तभी जो है काम होता है labor इस इन से पर फिर वह सम्सक्राइबर सर मजदूर को मजदूर से अलग नहीं कर सकते लेबर है, फूर बार्गिनिग पावर, हर लेबर की जो बार्गिनिग पावर होती है, हर लेबर की बार्गिनिग पावर अलग-अलग होती है, लेबर मोगाइल होता है, एक स्टेट से दूसरी स्टेट अराम से मूव कर सकता है, अप एक दम से थोड़ी ना, लेबर ला सकते ह उसके अक्कॉर्डिक चीज़े हो सकती है चैपिटल वह चीज़ होती है जिसकी वज़यसे चलती है बिल्कुल लेलेंगे इसकूरजवाई अभी पूरा जो काम में आती ही चीज़, जो further production में काम में आती है, further production में उसको हम capital बोलते हैं, capital एक stock concept होता है, हमेशा ध्यान रखना flow concept नहीं होता है, सार, लिग्टा भी तो, ख़ै बहुता है, capital is a stock concept, capital is a stock concept, capital is a stock concept, capital सृ, produced means of production को हि Agnes,raltar, producer means of production, और या फिर man made instrument ofgeschकृ इसको हम क्या भोता है, produce means of production या फिर man made instrument of production, हमेशा ध्यान रखना हूँ, capital refers to capital refers to all man made goods that are used for further production of wealth, जो wealth को और बढ़ाने में मदद करे उसको हम capital बोलते हैं सर जो wealth को और बढ़ाने में मदद करे उसको हम बोलते हैं क्या सर उसको हम बोलते हैं further production सर हम जो distinguish करते है land labor because land and labor are not produced factors हम उनको produce करते हैं मतलब जो labor अपना land पर अलग से काम करने जाता है अलग से चीज़ें बनती है सर इसके एक्जामपल क्या हो सकते हैं डैम्स कैनास ट्रांस्पोर्ट एक्विप्मेंट यह सारे क्या है सर कैपिटल है यह सारे सर क्या है सर कैपिटल है यह रिकॉर्डड वीडियो रहेगी नहीं कि I don't know अबाउट इस ज्यादा लेंथ की वीडिय कि सैटथ हो सकती है जो बार-बार modern English कि गभिदिंग फ्लांट जिसको पड़ी रहती फिक्स कैपिटल नाम एक रियल कैपिटल भी कहा जा सकता है हमारी स्किल्स हमारी एबिलीटी बात समझ मारी इसे बिल्कु सब्सक्राइब जो टेंजिबल हम देख सकते हैं नहीं देख सकते जैसे कॉपिरेट गुट्विल पेटिन वगरा शोचल का रोड ब्रिजे अगरा जो गौवर्न्मेंट अपको प्रिडूस करके देती है इसको ब सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब फेज़े नहीं करसकता हमको चीज़े वार कर रहाए है वंन्हांत जैदा नुप्सान हो दूसरी जगे एंद तीसरा क्या होगा सर इंडस्टियलिस्ट को सर बड़े-बड़े व्यापाई उनको सर जब उनको लोन दिया जाएगा वो यूज कर सकते उस लोन को और वो लोन को यूज करके सर और सर मतलब क्या हुआ सर इसका मतलब सर सबसे पहले सेविंग होगी सर इससे हम क्या करें मोबलाइजेशन ऑफ सी मतलब क्या यहां पर अपने सेविंग खाते खुलेंगे सेविंग अकाउंट ओपन होंगे एवडी अकाउंट ओपन होगा और इसी फंड से इसी फंड से क्या होगा सर लोन्स वगरा दिये जाए इसी फंड से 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 लोन्स वगरा बात समझ में सबस इन तिनों का जो portion जो decide करता है कि किस कितना amount मुझे किस particular factor production का चाहिए यह कौन decide करता है entrepreneur और उन mobilize करता राइट proportion में add करता क्या क्या काम करता है सर वो business start करता है risk bear करता है uncertainty को absorb करता है नई नई चीज़े लाता है innovation लाता है technology में एडिया लाता है अच्छी चीज़े करता है enterprises की objective क्या होता है सबसे पहले होता और गनिक अबजेक्टिव मतलब बिया मैं इतना पैसा दे कि मैं घर पर ठूड़ा सा पैसा ले सकूं फोर्षा प्रोफिट कमा सकूं उसको क्या बोलेंगे economic profit किसको बोलेंगे सरे मैं फोर्षा कमा सकूं उसका मुंने हुआ एकनॉमिक अब्जेक्टिव के पूर्ति होना आगे बढ़ते जाओ सारी चीजे में कवर करवा तो सोशल अब्जेक्टिव मेरी सोसाइटी को अभी थोड़ा भला हो जाया उनके लिए सप्लाय हो जाया गुड़्जन सर्विसे सप्लाय हो जाया कोई गलत काम ना हो जो एम्प आगे बड़े यह यूमन उब्जेक्टिव होता है अच्छे से जो है आगे फ्रॉस्पर हो हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट बड़े थे और गयनिक जिंदा रह सकूं एकनॉमिक पैसा कमा सकूं तोशल सोसाइटी का भला हो जाया लोग काम करने आल उनका भला हो जाया स्क्राइब करेंगे कैसी चीज़े चेंज हो ज़कती कब कोईड आ जाए कब लेवर वगएरा प्रबम्डे ट्रेड यूनियं गरा बनने लग जाए क्या स्टेट वगर पॉडक्शन में दिक्कत आजाया क्या चीज़े चले क्या चीज़े नी चले क्या शॉटे जाजाए कोव फ्लड अर्थ्विक जैसी सिचुएशन आ जाई ये सारी सिचुएशन भी एक बिजनस्मेन को जो है एब्सॉप करनी पड़ती है वो रिस्क को जो है पोसना पड़ता है के अगर बात की हो है अगर मैंने इंडस्टरी लगानी पड़े अगर मैंने स्ट्व से लगाई और मैंने ज्यास्टाशन करने है सर मुझे सोचना पड़ेगा एसन पड़ेद की मुझे कितना बड़ा प्लांट लगाना है यह इसको सोचना पड़ेगा तरी सोचना पड़ेगा अपने एंटर्पियोर, तर मुझे finance के बारे में सोचना पड़ेगा, कहां से loan लूग, कित्ते का loan लूग, कब तक का loan लूग, कब तक ये खतम हो जाएगा, कौस structure क्या रखूं, कितने लोगों को मैं अपनी company का shareholder बनाऊ, organization का structure में मुझे decide करना पड़ हर किसी बंदे को कुछ न कुछ जो है responsibility, authority देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए, marketing के बारे में सोचना पड़ेगा, 4P जो अपने होते है, product, promotion, price, place, उसके बारे में सोचना पड़ेगा, इतनी सारी चीज़े याद रखने हैं कि या सब नहीं, बस conceptually याद रखो, तक यह MCQ में तुम फोड़ दोगे, इतना ज्यादा complexity वेली बात है, legal formalities के बारे में सोचना पड़ेगा, किससे tax audit करवाओ, किससे corporate tax कितना भरू, exercise duty कितना भरू, यह सब किसको सोचना पड़ रहा है, सर, इंडेस्टियल के साथ relations maintain करने पड़ रहे है, मिल जाएगा सर, सब कुछ मिल करूँ, मुझे relations भी सरी time to time बना के रखने पड़ेंगे, बात समय मारी सब बीकु सब, अब आजाओ production function पर, यहां से अपना chapter एकदम you turn लेता है, बहुत चंदार तरीके से, तब आजाए यह production function पर आगए, तब आजाए यह production function पर, आजाए production function पर, जल्दी से बतेंगे, बहुत अच्छे note से तुमको concise way में सब कुछ revise करवा देंगे, चिंता करने वाली कोई बात नहीं, आजाए, सर ठीक है, production function देखिए, production function क्या होता है सर, सर यह production function हमको बताता है, relationship between firms, scarce resources, और output, कि भहिया, कितना input डालू, क्या बोल जी रहा है सर, कितना input डालू, तो कितना output आएगा, सर, एक तरफ से आलू, निकालो, दुसी तरफ से सोना आएगा, ऐसा नहीं, भहिया, input और output में जो relationship है, इन्पूट और आउट्पूट में जो रिलेशन्शिप है सर वो हमको कितना बताएगा प्रोडक्शन फंक्शन बताएगा अब यहां पर कुछ कुछ चीज़े जो है अपने को मान के चलने पड़ेंगे अगर इस फंक्शन को पढ़ना है सबसे पहला इन्पूट और स्पेसिट पीरिट ओफ टाइम पर हम देखते हैं रिलेशन्शिप पीरिड़ पीरिट आउव टाइम की बारे में बात करते हैं स्प्यूट भाoa करते हैं धर प्लस एक मशीन हमारे पास थी हमारे पास चार लेबर थी एक मशीन थी प्लस एक मशीन थी अब हमको relation जानना है सर किसी इसका कि कितने आदमी और कितने मशीन को मैं लगाऊं तो कितना production होगा कितने आलू कितने लेबर और कितने मशीन को डालू तो कितना production होगा यह हमको कौन बताएगा सर यह हमको कौन बताएगा यह हमको बताएगा हमारा प्यारा सा production function यह बताएगा नहीं बताएगा सर यह हमारा प्यारा सा production function अमको बताएगा बताएगा नहीं बताएगा सर बिलकुल production function दो मशीन और एक रोबोट रख़ें तो कि चीज़े गड़वर हो जाएगी पर तो हम जो है रेलेशन देखे नहीं पाएगे कि कितने से कितना बनाएंगे इसलिए हम यहां पर एक चीज इस वारी तेक्नलोजी यहां पर इसा नहीं बोलते कि यारम सारे रोबोट को यूज करने लग जाएंगे हम सबको जो है नौका देए फासर जमारी ठीके वहाटेवर इंपूट कॉमिनेशन सां इंकूड़ेट द। आउट्पूट रिजल्टिंग फॉम इस मैक्सिमम् लेवर हम यहां जितना इंपूट डाल रहें उससे हमारा आउट्पूट जो है मैक्सिमम मैं ऐसा प्रोडक्शन फंक्शन हमको करके दिखा ह चाल रबर दिए और एक मशीन वुभी है उनको मस्क कर सकता है मेंकिसिकली पूरणTrans requisite से दो चीज़े पूछने केकोशिश करते हैं कौन से दो कि भीया मुझे यह बताओ अगर तुमको गिवन इंपुट दिया गिवन इंपुट अगर मैंने दिया इससे मैक्सिमम आउट्पुट कितना मिल जाएगा मैक्सिमम आउट्पुट कितना मिल जाएगा किससे सब गिवन इंपुट से हम पूछते हैं हमारे प्यारे देव मानुस से सर studio मानुसルク किने लगे के मिनिमम इनपुट कितना लगेगा मिनिमम इनपुट कितना लगेगा अगर तेरे को तेरे को यह मैंने input दिया या फिर production function हमको यह बता अगर तेरे को हमने बुला है 2 kg 2 ton का production करना है 2 ton का production करना है तो कितना minimum input लगाएगा यह हम कौन से पूछते सर यह हम production function से पूछते अब आ जाओ short run और long run sir short run क्या होता है sir short run क्या होता है sir short run वो run होता है जहां पर at least one of the inputs use is fixed मतलब एक machine तो minimum अपनी fix हम सब कुछ चेंज नहीं कर सकते है मतलब क्या सब मिला के सर हम जो है यहां पर नया capital equipment नहीं लगा सकते है यहां पर install नहीं कर सकते है अपना production अगर हमको increase करना है तो हमको variable factors को जो है यूज करना पड़ेगा मतलब क्या sir long run is a period of time और उसके जो है difference पर long run कौन सा पीरिड़ होता है जहां पर आप सारे फेक्टर प्रॉडक्शन कि बिल्कुल समझ मैं सर कोई दिक्कत वाली बात है सर यह कॉप डॉग्लस प्रॉडक्शन प्रॉडक्शन के क्या कुछ नहीं आरने की करता है और जो आपकी capital होती है ना capital capital वन फोर्थ कोंट्रिबूट करती यह आजाता है लेबर मतलब बढ़ा आदमी भी इतना जो चाहां करेगा वह उससे साम करेगा आपको प्रॉडक्शन में थ्री फोर्थ लेबर आपको किस्ता कोंट्रिबूट करके देगा थ्री कि जो एक्वेशन है ना वो तुना सा ध्यान रखना ना इननने एक कॉंस्टेंट रहा हुआ है फिर लेबर की पावर एक रख लिए इन्टू सी डेट इस कैपिटल यह जो एल है लेबर कर रहा है ती जो डिनोट कर रहा है और सब जो के हैंना यह के टेकनलोजी हमारी कॉंस यह हमको ऐसा शूओ कर रहा है टेकनलोजी इस एसे करके शोओ कर रहा है ठीक है ऐसा बस याद कर लो ऐसा इनने एक कुष यह कस रखते है मिनिममम मिनिमम एक फैक्टार्ट पक्स्त रखते हैं प्लस अध्र फैक्टर्स वेरिएबल रखते हैं और फैक्टर्स चींच पूरा अच्छे संब्झेंगे कैसे काम करते क्या नहीं करते लेकिन बहुत अच्छे से यहाँ पर देखो मैंने बहुत अच्छे तुमको प्रेजन करके दे रखाया तुमको कोई दिक्कत ही नहीं आएगी जब तुम जो है मेरे नोट से जो है बाद में पढ़ाई करोगे ना तुमको कुछ दिख्कत इस नहीं आएगे यहां पर ध्यान से देखिए हमने टेक्नोलोजी को एक तो सबसे पहले एस्यूम कर रखाए कि वह अंगिवन है और अंचेंज है उसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं सब सबसे पहले अंचेंज देती है उसम अब मस्पी सम इनपूटिटेि इस हमको कुछ-कुछ मशीन ज रखके रखनेए तर हमारी quantity जो कुछ-कुछ मशीने की जो है fix रहनी चाहिए, ठीक है कुछ-कुछ quantity हमारी जो रहती है न वो हमारी fix रहनी चाहिए, बिलकुल-बिलकुल बता देंगे चिंदा मरकर, ठीक है, हमको एक input को fix मानना है, बाकि सारे factors को क्या मानना है, variable, तब the law does not apply to those cases where factors must be used in fixed proportion to ill output, अगर तुमको बता दिया भाईसाब, कि यहाँ पर एक labor लगेगा, एक machine लगेगे, हमेशा ऐसा ही होगा, इससे अगर तुम बड़ा भी लोगे, labor अगर बड़ा भी लोगे न, तो आपका production बढ़ने वाला नहीं है, आपकी cost बढ़ने कम होने वाली नहीं है, अगर आपको ऐ बढ़िया, बढ़िया cost कम कर पाओगे, या फिर और जादा output बढ़ा पाओगे, क्या नहीं कर पाओगे, अब यहाँ पर बहुत अच्छी टेबल है भी या, पूरा concentration मुझे चाहिए, एक बार में table समझना आनी चाहिए, ओके, देखो भाई, देखो, जल्दी जल्दी देख पूरा concentration मुझे चाहिए, इस table पर आपका पूरा concentration इदर देओ, पूरा concentration इदर गो गूड अफ्टेनून सर, गूड अफ्टेनून पूरा concentration मुझे चाहिए, इदर इच, इदर इच, आपका ओहो तेजस सर इन दा हाउस तेजस सर इन दा हाउस हलो सर कैसे हैं आप कल मैंने देखा था सर इंटर के चैनल पर तो अलग ही जो है अहौल बन रहा था तेजस सर इन दा हाउस कल अकाउन्स के सर अराउंड 550 व्यूर्स जो थे एक्जाम आ रहे एक दो दिन में तो अलग ही जो है माहल बन रहा है बच्चों का तेजस सर सब बताओ ना सर मैरोथान का सब वेट कर रहे हैं आपका एक सेशन देखा था हमने उसमें तो एक अलग ही जो साने वाले हैं बच्चे बहुत वेट कर रहे हैं कि अकाउंट भी हमको ऐसे ही दमागेदार तरीके से हो जाए तो 400 में से 200 नंबर का तो खतरनाक बंदोबस हो जाएगा बढ़ियाओं सर आप सर मेरी कोई दूआ नहीं है वाले की दूआ है बागे बढ़िया है दूआ तो आपकी है सारे स्टूडेंट्स पर फाउंडेशन वाले कि आईगे सर कल आपका सेशन स्केडूल्ड है मैराथॉन का आप नॉट रॉग सर अल्रेडी त्यार है सेशन हां तो सारे स्टूडेंट्स एक बार नोट कर लें कि आज के सेशन के बाद तुम्हारा फाउंडेशन का भी शायद कल से जो है मैराथॉन वगेरा स्टार्ट हो जाएगा पूरा धमागेदार तरीके से और अभी एक पता है अच्छी बात बता होने वादा है अकाउंट्स एडवांस अकाउंट्स के फेपर से अभी खतम होन वाले तो अपने तेज़स सर ना पूरे अवेलेबल हो जाएगी अपने फाउंडेशन के लिए टेटी के ठीक है तो एकदम अपना कारिक्रम चका चक टका टक बनने वादा तो पूरी तरीके स से जो है तैयार हो जाओ तेज़सर के साथ जो भी फाउंडेशन में अकाउंट्स पढ़ लेगा ना उसको इंटर में सीए फाइनल लेवल पर अकाउंट्स इगदम इतना हो जाएगा जबरदस्क तगड़ा तैयार कि जिसकी जो है हद भी नी विकॉस सर के जो कॉंसेप्ट से एक बार जिसने पढ़ लिए यह बेस्ट काम हो जाए है ठीक है सर फिर कल जो है मैरेथान में सब जो है स्कूरेंट्स आईएगा और अच्छे से उसको अटेंड करिएगा अभी पूरी टेबल पर कॉंसेंट्रेट करते हैं अगर और कुछ भी शेयर करना हो तो एक काम करिए आप या तो लेट नाइट अपलोड कर दीजेगा अभी मेरेथान मेर जो है वीजी रहेंगे तो शायद वो देख नहीं पाए आप जो है प्रीमेर करने वाले हैं कि पूरा ही उसको अपलोड करने वाले है ऐसे देखतो ले अब यह बहुत शांदार अभी पूरा कॉंसेंट्रेट करो पूरी टेबल एक बार उपर से देखलो फिर मैं आपको बताता हूं कि कौन सी क्मांटिटी पर कितना पूड़क्ट आ रहा है कितना अबरेज पूड़क्ट आ रहा है तो एक दम तुमारा अच्छी तरीके से जो और जाधा कॉंपलेक्सेटी तुमको प्रॉब्लम नहीं आएगी बिल्कुल सब कल सुबर प्रिमेर कर दीजिए आप अपना सेशन अच्छे सारे देख लेंगे उसको कोशिश करेगा लाई भी देख लो दोस्ट प्रीमेर होगा हो सकता है उस पर आप जो है डौट्स पोग जो है कल सेशन हमारा देख पाएंगे वो ठीक है चलो quantity of labor पर आजेगे टोटल प्रोड़क्त के हम बात करते average प्रोड़क्त के हम बात करते मार्जिनल प्रोड़क्त के हम बात कर देखो मेरी बात दोस्त ध्यान से सुनो अगर तुमने quantity एकक करके बढ़ाई एकक करके quantity अगर एकक करके क्वान्टिटि अगर labor की एकक करके बढ़ाई आपने तो मैं तुमको क्या कह रहा था जो initially आपका marginal प्रोड़क्त है सर इनीशली जो आपका marginal प्रोड़क्त है वो इंक्रीज होगा सर 100-110 110-120-110 इंक्रीज होगा बताइए होगा नहीं होगा सर जल्दी बताई प्रोडक्ट है, वो increase होगा सर 100 से 110, 110 से 120, 120 से फिर decrease हो जाएगा, मतलब क्या सर? Initially आप बहुत अच्छे से जो है अपना production increase कर पाएंगे, विकॉज जो आपका additional labor आएगा, सुर जो आपका additional labor आएगा, वो आपको बहुत अच्छा काम करके देगा, यहां पर देखिए ध्यान से देखिए इसी की वज़े से total product भी अपना increase होगा increasing rates से increasing rates से increasing rates से increasing rates से increase होगा जब अपना initially आएगा TP rises at increasing rate as MP rises देखो सबसे पहला point बाल समझ मारीए पूरा तुमारे लिए बहुत अच्छे से notes पर synchronize देखो तुमको कोई दिक्कत इच नहीं आएग देखो दूसरा point देखो सर TP rises at decreasing rate as MP falls as MP falls यहां पर देखो जैसे MP fall हुआ लेकिन किस rates होगा सर MP fall हुआ MP fall हुआ हां हुआ MP fall हुआ सर आमको दिख रहा है लेकिन आपका TP increase होगा still TP will increase at decreasing rate बात सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस वाले पीरेड में सर आपका जो एपी है न एपी एवरेज प्रोड़क्त वो तो हमेशा जो है इंक्रीज होता रहेगा सो से 105 110 110 होता रहेगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है यह वाले होता है फर्स स्टेज सर म होता है फरस स्टेज सर यह ली क्KE खतम कब सबसे पहली बाद यह है आपका टीपी क्या हो रहा है टीपी आपका टीपी आपका इस पेज में यहां तक से फेज में यहां तक क्या और इस फेज में हैं यहां तक यह है आपका य है इस फेज हो देखbles को देखा होग लगा ना उसको तो बहूत जादा सभा रहें َّसें ंस के बादेंजских है यहां टरके हर दिन उनदर चलिया लगे तो यहां तक देख और यहां तक देखें, यहां पर क्या हो रहा है, MP जो है, इंक्रीज हो रहा है, MP यहां तक इंक्रीज होगा, सर बिल्कुल होगा, MP जैसे जैसे इंक्रीज होगा, MP इंक्रीज होगा, आपका TP इंक्रीज होगा, किस रेट पर, TP इंक्रीज होगा, decreasing rate पर, increasing rate पर, जब तक MP सर जब आपका MP decrease होगा MP decrease होगा MP decrease होगा तो आपका TP increase होगा लेकिन decreasing rates होगा इस वाले period पर क्या हो रहा है MP follower लेकिन आपका TP क्या हो रहा है टीपी increase हो रहा है decreasing rate decreasing rate बात सहुनमारी और यहां पर यह stage खतम हो जाएगी जब MP और AP cut करेंगे एक दूसरे जब MP और AP एक दूसरे को cut करेंगे न MP cuts AP MP cuts AP पर यहाली stage खतम होगा यहाली stage खतम होगी सर इसको हम क्या बोलते है increasing return to factor इसको हम क्या बोलते है increasing return to factor यह पहली वाली stage है सब्सक्राइब करते हैं लेकिन decreasing rate से होगा यह तो पता है आपने को क्योंकि अपना यह वाला फॉल है तर यह वाला जो है MP है यह MP हमेशा fall होता रहेगा MP fall हůता रहेगा होता रहेगा नहीं होता रहेगा करेगा चीह पि अपका होता रहेगा सर् यह देखिए यहां पर अब यहां पर आपका AP जो है, सर आपका जो AP है, यहाँ पर ज्यान से देखिए, सर आपका जो AP है, confusing हो रहा होगा, confusing हो रहा होगा, लेकिन टिके रहना, सर जो आपका AP है, MP के उपर चले गया, MP के उपर चले गया, लेकिन यहाँ पर दोनों दोए fall करते रहेंगे, TP आपका increase होगा, decreasing rate से, और इस stage के बाद, जो है, आपका MP zero हो जाएगा, MP zero हो जाएगा, आपका TP भी fall हो जाएगा, TP यह होती है third stage, यह होती है सर थार्ड stage, यह होती है आपके third stage, बात समझ में है, जल्दी बतेए, बात समझ में आई या नहीं है, बात समझ में आई या नहीं है सर relationship के अगर हम बात करे average product और marginal product में relationship क्यों बात करे तो जब तक MP greater than रहेगा AP सर AP rise होगा हमने यहाँ पर भी देखा यहाँ पर भी देखा सर जब तक आपका MP AP से बड़ा रहेगा सर जब तक आपका MP AP से बड़ा रहेगा सर कैसे यहाँ पर देखो यह MP बड़ा है तो आपका जो है अपका MP बराबर हो जाएगा आपका AP अपने maximum पर आ जाएगा विकाज इसके बाद वो fall होने लगे इसके बाद जो है fall होने लगे जब आपका MP देख रखे होंगे बहुत अच्छे दे पहली बार में ही समझना आ लिए होगा जिसने नहीं देखा वो एक बार देख लिए दिखकत नहीं है, कोई परिशानी नहीं है, All Clear, Done यह पूरा आपको अगर confusion भी है तो एक बार जा के आप जो है आप अच्छे से क्या देख लोगे, एक बार वन शॉट देख लिजेगा और अच्छे से से हो के गया है बहुत चाँदा सर सार स्टेज ऑफ इंक्रीजिंग रिटन में क्या होता है total product इंक्रीज होता है increasing rate पर manager product भी rise होता है लेकिन अपने maximum पर जाता है उसको हम point of infection बोलते है है तोटल पूर्ट उसके बाद जो है डिक्रीज होने लगता है लेकिन हमारा जब तक AP और MP जो है कटर नहीं करता तब हमारा इंक्लीजिंग रिटन चलता है ऐसा क्यों होता है इंक्लीजिंग रिटन का एक्स्वेंशन चलता है तर हमारा फिक्स बहुत अच्छे चीज़े यूटिलाइज हो चुकी है बहुत अच्छे जो है चीज़े जाने लगी है बात समझ मारी है ठीक है सर मार्जन प्रोड़क्ट वीरिवन फेक्टर सर जीरो हो जाता है सर उसके बाद जीरो हो जाता है क्यों क्योंकि सर चीज़े डिक्रीज होते गई यह सर चीज़े decrease होती गई है और सब क्यों है labor अपना best काम कर चुका है अब जो है एक दूसरे में लड़ाई होने लगी है confusion होने लगा है अब decreasing चीजों पर चली गए law of diminishing return क्या होता है सर अपना MP होने लगा है अब अपना नेगेटिव होने लगा है सब कुछ negative में चीज़े जाने लगी बिकॉस बहुत साइब चीज़ अब expensive हो गया वेरियाबल फेक्टर भी अब expensive होने लगा है तो इक स्ट्रक्टर ने भी अपना पूरा काम कर दिया सर हम किस फेक्टर और सेकेंड वाले लेवल क्या हो रहा है हमको सोचना पड़ेगा कितनी कॉस लग रही है वन्ना हम चीज़े करनेगे यहां पर देखो stage 1 और stage 3 में तो काम नहीं करेंगे हम stage 2 में हम काम करेंगे अब आजाओ return to scale पर आचुके हो अब मुझे बताओ return to scale पर आ चुके हो आप सब return to scale शरत जल्दी से बता डीजञे सर पोई सोत हो नहιं रहा है जल्दी से बता ठीज़े कोई सोत हो नहीं रहा है सब कुछ मिल जाएंगे चिंता करने वाली कुछ बात रहें नहीं नहीं सर आपकी क्लास में नीम कहां एक दम समझ मा रहा है सबको अच्छे से कोई दिक्कत परिशानी वारी बात तो नहीं है बहुत चांदार यहीच यहीच आपका जोश चाहिए तक यहीच आपका जोश चाहिए रिटर्न टू स्केल पर आज़े लिए तो यू पीपल नीड एनी ब्रेक ब्रेक लेने की इच्छा हो रही कि किसी की कि सर एक ब्रेक ले लेते हैं दस एक मिनिट का वापस फ्रेश होके आ रही है उसके बाद कंटिन्यू करें क्योंकि हमने सप्लाई पूरा कंप्लीट किया अब अभी डिटर्न टू स्केल पूरा कंप्लीट कि तर नीड इन इनफिरियर गुड्स मोह सर के क्लास इस शुपीर देटूस कि जल्दी बताईए इसा कुछ फील हो रहा है इस जो है दस मिनिट बाद स्टाट करें जल्दी बताईए अगर मन हो रहा हो था अब हुआ अब तर इसके बाद लेते हैं ब्रेक इसके बाद ब्रेक ले रिटर्न टूस के लिए आफ्टर करतें ओके दन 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 यहाला चप्टर खतम करते हैं फिर ब्रेक लेंगे यहाला चप्टर खतम करते हैं फिर ब्रेक लेंगे जल्दी बताईए सर, return to scale, return to scale क्या होता है, return to scale होता है long run वाला scene, long run वाला scene होता है, सर, मतलब जहां पर सारे factors of production हमारे variable हो जाते हैं, सारे factors of production हमारे variable हो जाते हैं, कोई समस्य वाली बात ने आती, सर, हम अपना output जो है, सारे factors of production को जो है, change करके ले सकते हैं, लिक्त वाली परिशानी वाली बात ही अब आपर दीखी जोजो important चीज़ें में तुमको बताते जा're तुमको जोए ध्यान हमाजया सबसे फेले यहाँ पर आजया और सबसे important है अब यहाँ पर increasing return constant return w go up यहाँ पर यहाँ पर इंक्रीजिंग return to scale डिक्रीजिंग return यह लगाया था उसे ज़्यादा अउट्पूट इसको बोल कोंने इंक्रीजिंग रिटरण टु स्केल एप्लास सबक् danced चाहिए उनकरीजिंग रेबर से ज़्यादा का इनक्रीजिंग रिटरं 2022 स्केल आपका जो output का जो increase है जो output का आपका increasement है वो ज़्यादा है as compared to increase in increase in आपका factors increase in factors बात समझ मारी है जल्दी बताइए बात समझ मारी है बिल्कुल सर लेकिन दूसरी प्रकार a plus b is equal to 1 sir a plus b is equal to 1 sir इसमें हम क्या बोलेंगे sir इसमें हम क्या बोलेंगे sir आपके जो factors का आपने increase किया उसमें और sir हम a plus b less than 1 कब बोलेंगे sir मतलब क्या sir आपका जो output है ना जो output आपका increasement है ना output में जो increasement है वो less than है जो आपने factors में increase किया जो आपने factors में increase किया बात समझ मारी तीनों चीज समझ माही तुमको एक दम तुमारे भेजे में गया बिल्कुल गया मतलब हमारे output जादा से increase हो रहा है जितना हमने input लगा है उससे increasing return to scale बराबर हो रहा है तो equal to 1 output बढ़ा है लेकिन कम ratio से बढ़ा तो sir उसको हम बोलेंगे decreasing return to scale बात समझ माही इसलिए increasing return to scale हो रहा होगा decreasing return to scale क्यों हो रहा होगा because sir difficulty in management हो रहा होगा coordination control नहीं बन रहा होगा बहुत हट तक हम already expand कर चुके होगे इसलिए क्या हो रहा होगा decreasing return to scale बात समझ माहीं दोनों चीज समझ माहीं कोई समस्य वाली बात तो नहीं है बिल्कुल sir कोई समस्य वाली बात नहीं है अब आजाओ production optimization करने के लिए क्या क्या उसके लिए हम बात करते हैं पर यहां पर हम इसो और फिर यह बात करते हैं इंडिफेंस करना इन नहीं पर अपन क्या बात करते हैं इसको कोई भी कॉमिनेशन देतो जमता है उसको कोई गी combination दे दो, उसको जमता है, कब जमता है, सर, जब तारे combination उसको equal satisfaction दे, उसी प्रकार isocont क्या होता है, सर, isocont क्या होता है, सर, isocont होता है, तारे combination of inputs which are capable of producing the same level of output, same level of output, मतलब क्या सर, आप एक machine दे दो, मेरे को, या फिर मेरे को 12 labor दे दो, 12 labor दे दो, यह जो यह व सब्सक्राइब कर आब भर औल्युचल में दो मसीन लो और आठ लेवल ले लो प्रॉब अज LI दो किता प्तै क्व honesty यह मंतलब क्या सर आईसोक्र क्या एक सारी combination हमको बताता है जहां पर same level of production आये with different combination of labor and machine या फिर different factor production से जो भी combination है लेकिन अपना same same जो है production होना चीए अब जिसको graph पर डाल दिया अपने तो इसा graph बन जाएगा अपना same बन माया ठीक है तर यहां पर एक बात ध्यान रख नहीं कि भी आप जो अपका जो slope होता है इसो कॉन नेगेटिव स्लोप होता है convex to the origin होता है ट्योंकि डिमिनिश्टिंग मार्जिनल रेट अफ टेक्निकल सब्सेटिशन ना नॉट इंटर इंटर सेक्टिंग यहां पर भी जो यह होता ना MRTS यह भी सर फॉल होता है यह भी फॉल होता है बात समझे मारी यह भी फॉल होता है जैसे अपना MRS होता था ना marginal rate of substitution MRTS भी फॉल होता है और यही फॉल होता है लेकिन एक चीज़ में खासियत क्या है इसमें एक चीज़ खासियत क्या है तर हमारा जो indiferenュs कर यह अ को लिएक हमको उसली को आपना MRTS सर यह हमको बता देता है कि कितना कने को करनेतार यह एक मेजर डिफरेंस होता है अब आज्यो अपना बज़ेट लाइन था ना वैसे इसकोंसन लाए यहां पर देखो का किसे इन्हें बना रहा तरह इन्हें बोल रखा है कि मेरे पास हजार रुपय है हमारे टोटल बजट है 1000 करोर्स का है करो चाहिए बताओ हम लेबर कितने लगाएं है ना सार एक काम करो एक लेबल ले लो या फिर दो लेबल ले लो और कितने सच चार है सब्लाव कितना पर दो टीन आप ले लो यहां पर 3 मशीन, सब 3 मशीन ले ली तो कितना खर्चा हो जागा, 3 इंटू 200, 600 रुपे, और यहां पर 400 रुपे, टोटल 1000 रुपे का खर्चा हो गया, हो गया 1000, सर जैसे आपन बजट लाइनमे कर रहे थे, सेम वेसा का वेसा, सर सेम वेसा का वेसा हम किस में सेम वीचा विशा हम आईए सो कॉस्ट मेभी करेंगे और अलग अलग कि मिलाएं मतलब किया सुरी ये ऑला जो जो कॉम्देर के रुपे के बजट मे बना उआ है तप वाला कॉम्दिएशंय कित्य बजट में बना hottest है सिन जो उन जैसा आपका जो हैंस उक्विलिब्रियम कहां पर आएगा सब्डशन अक्रव और पर आएगा सब्सक्राइब सेम हैं प्रोडक्षन सेम क्या सर्? आपके 100 टन्स का आउटपुट बन रहा है, 100 टन्स का आउटपुट बन रहा है, ठीक है, 100 टन्स का आउटपुट बन रहा है, और आपका जो ये लाइन जो है, ये जो अलग-अलग लाइन है, ये क्या शो कर रही है, ये जो लाइन है, L2L1, ये कितने सरी 100 करोड पर बनी सबसे अच्छा काहां पर बनेगा सर यहां पर लेकिन क्या इस पर कोई आई-सो आई-सो अपने जो कर्व है यह तच हो रहा है कर नहीं हो रहा है यहां पर सबसे कम बजट में less budget less budget less budget plus same level of output same level of output मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा सर सेम लेवल और इसी लिए सर हम यह वाला जूज यह वाला जूज करेंगे बिल्कुल चूज करेंगे और इसी करन वह चीज हम चूज करेंगा और इसी के साथ भी है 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 पे लर्निंग हमने जो है प्रोडक्शन का चप्टर प्रोडग्शन का चप्र-पामरिं यह मजा आया सुआ। बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ सुरे जल्दी बताओ। बढ़िया बढ़िया मजा आया मजा आया पूरा अच्छे जब प्रोडक्शन रिवाइज हुआ तो अब तक हम ने कौन-कौन से चेप्टर कर दिये कि रिविशन ड़न कि अपने रिविशन कर दिया डिमांड का कंज्यूमर बिहेवियर का कि अप्लाइए का कि प्रोडक्शन कि रिविशन डिमेनिंग कि रिमेनिंग क्या क्या है सब्सक्राइब को अब है कि बिजनेस साइकल कि मारकेट्स कि इंट्रोडक्शन चैप्टर्स मुझे बताओ और क्या remaining है कि इसके अलावा कुछ remaining है क्या इसके अलावा कुछ remaining है कि मैंने जुलिस्ट बनाएंगे हाँ डिस्क्रिप्शन में से नोट्स ले लेना जिससे मैं पढ़ा रहा हूँ तुमको तुम जो है नोट्स ले सकते हो हाँ अभी भी करवा रहा हूँ ठीक है अब अपना जो रिविजन का सेशन स्टार्ट होगा वो होगा कोड़ा सा बड़ा ब्रीक ले लेते हैं पाइफ पीएंगे हां कॉस्ट के बाद मार्केट ले लेगे हैं अपीश होगे कि अभी लगेगा यार पूरा कपुरा कोर्स करने वैठें अपन पूरा को पूरा कोर्स करने बैठें मजा तो लाईगा और सारी चीज़े तो वहीं है पूरा दम लगाना पड़ेगा तुमको अपनी साइट से और मुझे भी अपनी साइट से तुमको जो है मेरा साथ देना पड़ेगा तभी हम खतम करवा पाईए ठीक है थोड़ा सा ब्रेक्ट दे देते हैं आप भी टाइम साइएगा अगर सब कुछ अच्छे सा कवर करना हो उसके बाद भी वन शॉट तो ही आपके पास लेकिन लाइव में मज़ा लागे स्पील लागे ओके सारे स्टूडेंट्स को बोल दो कि अब अपन कॉस्स से स्टा झाच झाच को झाच सारे सारे स्टूड़ारा ये झाच झाल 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 सब्सक्राइब करें जल्दी से बता दीजे क्या सब आज बहुत है करें जल्दी से बता है बहुत शांदार यही एनरजी के साथ अगर हम चलते रहे तो अपना काम हो जाए यही एनरजी के साथ हम चलते रहे तो हम्मारा काम तो बिल्कुल होगे सारे चंप्र श्यन्ता कहे करते हूं और रहरे का है । चंता करता हुँ करस सब आचुके हैन। बिल्कुल सब्लकुल बिल्कुल आ चुके हैं सर बिल्कुल कि रेडी सेर्श शुरू करिये रेडी सेर्श मेनट क्या सब रेडी है क्या सब रेडी है सर बिलकुल बिलकुल सर सब रेडी है सब रेडी है एकडम शांदार दमादेता तरीका आज आओ सर कॉस्ट निप्टाते हैं कॉस्ट का बहुत अच्छे से जो है फिर से हमारे नोट्स जबरदस्त तगड़े हैं और तुम्हारा काम एकड पूरा जो है फोकस डेडिकेशन और अपना अटेंशन अब मुझे दे दीजे तो मैं आपका बढ़िया सा काम कराओ तर्फ ट्यूरी ओफ कॉस्ट आ जाई ही त्यूरी ओफ कॉस्ट पर आ जाई हूँ सर कॉस्ट अनलिसस का मतलब क्या ओता सर यहां पर अपन ब्येवियर ऑफ कॉस्ट समझते हैं इन रिलेशन टु वान और प्रोड़क्शन प्राइटीरिया मतलब क्या सर जो भी आप आप आउट्पूट बनाना चाहते हैं उस पर कितनी कॉस्ट लगने वाले हो उस पर कितनी सब्सक्राइब करते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं सर राउंड अभी तो तीन घंटे तो अल्रेड़ी अपने को लगेंगे यहां से तीन घंटे तो मिनिम्मम आप मानके चलो तीन घंटे में अपना पूरा सिलेबस जो है टन हो जाए तीन घंटे तो आपको बैठना क्या सब रेडी हैं जल्दी फटा-फट बता दीजिए यस सर वी आ रेडी वी आ रेडी टू कूर अगर जो है जीवन में आगे बढ़ना है तो पड़ा ही करना पड़ेगा दोस्त पड़ा ही करना पड़ेगा और वही जो है आगे लेके जासा अगर मैं तुमको एक दिन में बैठके पूरा का पूरा जो है सिलेवस कंप्लेट करवा सकता हूं तो तुमको भी मेरे साथ जो है बिढ़ना पड़ेगा तब जाके मज़ा आएगा दोस्ते है कि नहीं बताइए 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 जरा हैनत करनी पड़ेगी वाल पूरा हंड्रेट परसेंट जो है अटेंशन मुझे दे दिया गया है बिलकुल सब्सक्राइए करना है यार मैंने तुकलनी पड़ेगी ना दोस्ते हैं ओके ठीक है ओके मेरी बात सुनो मेरी बात ध्यान सा सुनोगे जो कॉस्ट एनलिसस होती ना उस पर कितनी कॉस लगएगी वो उसकी वहले वात किसको कहा जाता है सबसे पहले बात अकाउंटिंग कॉस किसको कहा जाता है अलग से गीक किया अपनी वेंट कीए अगर पिरा पावर ऋऄंट में आपस्प्ने जाय सियल्यान कौकते होंगे तो उसको किते हुए उसको बोते है एक्सिलिशेड। कॉस्ट या फिर अकाउंटिंग कॉस्ट वा समझमारी ठीक है एकनॉमिक कॉस्ट क्या होती है सर एकनॉमिक कॉस्ट होती ही दो प्रकार की कॉस्ट कॉस्ट अकाउंटिंग कॉस्ट अकाउंटिंग कॉस्ट अकाउंटिंग कॉस्ट प्लस प्लस इंप्लिसिट कॉस्ट प्लस इ Economic Cost Economic Cost ये दोनों जब प्यार से मिल जाती Accounting Cost प्रस Implicit Cost सर इसको हम बोलतेs Economic Cost Implicit Cost को basically कहा जाता है Implicit Cost को basically कहा जाता है Normal Return of Money Capital invested by an entrepreneur मतलब सर Implicit Cost वो आली Cost है जो की दिखाएं नहीं देती लेकिन लग जाती है For example, as a owner अगर और कहीं काम करता तो सर वो salary earn करता, बिल्कुल सर वो salary earn करता, उसको नहीं मिलती है वाली cost, जो capital उसने 10 लाग रुपे for example business में लगा रखे, तो इस 10 लाग रुपे को stock market में लगा सकता था, fixed deposit में FD वकिरा करवा सकता था, तर वो bank में जमा करवा सकता था, जो उस पर interest कमाया जा सकता था, वो कही नहीं लगतो रहा है, दिख नहीं रहा, लगतो रहा है, दिख नहीं रहा, उसको हम बोलते है, implicit cost, हम economics में कौनची cost की बात करते हैं, accounting cost plus implicit cost, दोनों cost के हम बात करते हैं, और जब हम normal profit की बात करते हैं, सर हम जो normal profit calculate करते हैं, सर normal profit का हमारा मतलब यह होता है, कि सर हमारी पूरी की पूरी economic cost जो है recover हो दिए सर पूरी की पूरी economic cost recover हो दिए सर इसको हम बोलते हैं क्या economic cost पूरी recover होना उसको हम बोलते है normal profit और economic cost का क्या मतलब मेरे दोस्तों economic cost का मतलब है आपकी accounting cost आपकी accounting cost प्लस आपकी accounting cost प्लस आपकी implicit accounting cost मतलब आपकी जो अलग से दिख रही यह वाली cost और implicit cost दोनों cost दोनों cost जो है लग चुकी है ऐसा वाला हम आगे तब हमारा normal profit आता है और super normal profit किसको बोलते है सर super normal profit सर super normal profit कमाना है तो सर आपको economic cost से ज़्यादा profit अपनी cost total cost से अगर ज़्यादा कमाया तो उसको हम बोलते है super normal profit बात समझ मारें बात समझ मारें बात समझ मारें बिलकुल समझ मारें यहां पर मैंने अच्छे से तुमको लिखा भी रखा है normal profit is a part of implicit cost तर इसको हम zero economic profit भी बोलते है इसको zero economic profit बोलते हैं, implicit cost मतलब सर आप अगर और नोकरी करते हैं तो salary कमाते हैं वाली implicit cost होते हैं, यह जो पैसा आपने business में लगा रहा है सर यह आप जो है, इसका interest आप कमा सकते हैं जो आप नहीं कमा पा रहे हो, इंटरस आप कमाते हैं इसको हम बोलते हैं, implicit cost, super normal profit और a positive economic profit and over and above this normal profit, normal profit से उपर जब आप कमाते हैं, normal profit से जब आप उपर कमाते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, super normal profit, ठीक है सर, Outlay cost क्या होती है, जो अलग से हमको दिखते हैं, cost अलग से दिखाई देती है, क्या रियाली cost तो लगी, Outlay cost includes actual expenditure of funds, wages, material, rent, interest, यह सर, जो अलग सा अपने को दिखती हैं, सर, इसको हम accounting cost भी बोल सकते हैं, क्या हाँ, इसको हम accounting cost भी बोल सकते हैं, सर, opportunity cost क्या होती, सर, opportunity cost, implicit cost, अ cost of next best alternative, या फिर मिस्ट, opportunity को हम क्या बोलते हैं, सर, opportunity, बास समझ मारी है, सर, everyone, सर, बिलको समझ मारी, क्या है, सर, direct cost किसको बोलते हैं, सर, direct traceable जो हमको दिखती है, क्या है, इस पर identify होगी, for example, जब आप raw material लगाते हो, output बनाने के लिए, output बनाने के लिए raw material लगाते हो, तो त क्या सको हो, इसमें इतना steel लगा, इतना यह अपला, जो है, टेटू अगएरा बनवाया, यह सब जो है, अलग से traceable है या नहीं है, तो आप trace कर सकते हो, जो अलग से अपने handle में debit कर सकते हो, उस particular, particular product के सामने, सर, उसको हम क्या बोलते हैं, सर, उसको हम क्या बोलते है, direct traceable cost, लेकिन सर, electricity जो है, for example, electricity, उसको हम apportionment करना हम पढ़ता है, क्या रही हर, यहाँ पर electricity इतनी लगी, क्या हम अनकी electricity इतनी लगी, उस त्वर pryकल इसब हए सर उस electricity को apportionment करना, क्या हं यहाँ पर इतना जो है विजली का खरचा आया, सर उसको हम क्या बोलेंगे, सर जिस cost को उसको हम क्या बोलते हैं, सर, indirect या फिन नॉन traceable cost, सर, incremental cost क्या होती है, सर, incremental cost होती है additional cost, जो कि लग जाती है, आप कुछ चीज़े जो है, अपने business में लगाते हैं, for example, अगर आपकी जो है, machine वगएरा खराब होगी, सर, आपको जो उसको repair करवाना पड़ा, sir, उसको replace करवाना पड़ा, sir, कोई नई production unit को आपको जो install करना पड़ा, नए clients को लाने में जो cost लगती है, जो incremental, usually नहीं लग रही थी, sir, usually वो cost नहीं लग रही थी, लेकिन additionally आपको लगानी पड़े ही, sir, उस वाली visitor cost, टू भी ही cost, एक बार आपने outside, तो क्या वो option recover हो पाएगा? क्या वोMr. customer prior रही थी, वो लग गया, तो लग गया, sir, वो specialized equipment में आपने खरचा कर दिया, एक बशेिलिश देनी में खर्चा कर दिया आर ऑपने तो लग गया, आसर ये लग गया, तो लग गया, करने के वक्त लगी थी कुछ मशीन वगेरा आपने एक्वायर करी थी और उससे रिलेवेंट जो बड़ी मशीन मंगवाई आपने और उसके साथ आपने उसका transportation किया उसका installation किया तो जो installation वाली कॉस्ट है उसको हम historical से लिए सदल सबसके और करना वर 178 को ब्राइट को से सब्सक्राइब क्राइबेटर हाई लिए अधिते कौने क्समे interpreting सब्सक्राइब को सबस्रेस कड़बी तर्भिवेट कॉस्ट होती है सब्सक्राइब को क Schulay incurred दिखरी है जो कि firms ने actually incur करी है जो actually incur करी है लेकिन सर उसकी जगा सर social cost क्या होती है सर social cost सर जो society को born करनी पड़ती है जो cost अपनी business activities है सर उसको हम बोलते है social cost हमारी business activities है जो society को bear करनी पड़ती है सर उस cost को हम बोलते है social cost बात समझ में आ नहीं आ रही सर बिल्कुल बते हैं सर समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बिल्कुल समझ में आ रहा है कोई समस्य वाली बात लिए सर जो cost of resources लगी जो firm ने को price पर करनी पड़ी atmosphere, rivers, roadways वगेरा सबको ठीक करने में सर उसकों क्या बोलते हैं सर शोर्चल कॉस्ट cost function क्या होता जैसा अपने production function बढ़ रखा न कि इतना हमको output बनाना है तो इतना जो है आपको input लगेगा उसी प्रकार कि इतना output आपको अगर बनाना तो कितना cost लगेगा यह हमको क्या बताता है cost function यहाँ पर भी दो चीज़ों की बात होगी सर क्या short run और long run क्या बात होगी सर short run और long run total fixed और variable cost का अगर मैं अंतर समझो total fixed और variable cost short run क्या period होता, short run is a period of time, short run क्या होता, short run is a period of time जहां पर जहां पर सर्थ आपका एक factor fixed रहता और अधर सारे factors क्या रहते है short run is a period of time in which only variable factors can be varied while the quantities of fixed factor remain unknown बात समझ मारी है, याद आ रहा है short run, बिल्कुछ सब याद आ रहा है, सर यहाँ पर जो है चीज़े एक है करके आप समझे जाए और जो fixed रहने वादी सर उसको हम बोलेंगे और जो fixed रहने वाली चो रहनी जो depressed, इसको हम बोलेंगे वारसर भाइस सब्सक्राइब बाक्राइब का क्या वोलेंगे गया, सर आपका output इनक्रीज होते गया लेकिन total variable इसको हम क्या बोलेंगे completely variable cost इसको एक particular आपका जो है दो हजार रुपे का तो मिल आना ही आना है, इसके ऊपर जो अपना बनता है, वो बेरियेबल होता है, जैसे electricity charges में दोनुँ चीज़ ओती सार, fix charge भी होता है और variable charge भी होता है, जो consumption पर depend लेकिन, उसके बात, आप एक limit के बाद, output increase करते हो, तो बढ़ती, for example, यहां पर जो है, for example, हमने एक manager को रखा, supervisor को रखा, इसको रका सर्फूपराइजर को तुपर वाइजर को देखने के लिए रखा कि भीया या और यार कोई गडबन ना हो तूर ना हो है कानडरेड यूनिट्स तक हन्डडर्ट यूनिट्स तक आपको जो है सूपरवाइयर करना है जैसे ही 101 यूनिट बनेगी, सर जैसे ही 101 यूनिट बनेगी, आपको एक और सुपरवाइजर रखना पड़ेगा, पहले तो आपको बस एक ही सुपरवाइजर था, आपको अब हायर करना पड़ेगा, एक और सुपरवाइजर, एक और सुपरवाइजर हायर करना पड़ेगा, कि एक और आपने एड़ किया तो सब फासवार एड़ुए को जाए कि नहीं है, सब बिलकुल अब यह 10 के कहा तक चलने वाली सर सौ से लेकर दो सो सर्ट सार यह वाली ही चलेगी 200Roomvy अध्यां, tusf टु कि आपके दो थिठाइर समाल you उसको हम क्या बहुतने सर्फ stair step, variable cost, बात समझ मारी है, जल्दी बात समझ मारी नहीं, सब बिल्कों समझ मारी, कोई समस्य वाली बात नहीं, अब देखो आजाओ, बहुत अच्छी table बना रगी, तुम्हारे बाइने तुम्हारे लिए, इस table को ध्यान से देखो, इस table को ध्यान देख रही है टेबल जल्दी बताइए टेबल देख रही है आपको बिल्कुल देख रही है सर अब ध्यान से देखिए सो सर जब आप अपना आउटपुट बढ़ाये जा रहे हैं अब अपनी यूनिट बढ़ाये जा रहे हैं आपकी कॉस्ट तो फिक्स रहेगी हजार रुपए के हजार रुपए के हजार रुपए हजार रुपए के हजार रुपए दिख रही है बिलकुल दिख रही है सर कोई दिक्कत आली बात में यहां पर आप देखोगे वेरियेबल कॉस्ट आपकी इंक्रीज हो रही है जैसे जैसे आप आउटपुट बढ़ा रहे हो तो हो रही है नहीं हो रही है सर बिलकुल हो रही ह आपकी variable cost भी increase हो रही है, सर आप total cost कैसे निकालोगे, सर इन दोनों को add कर देना, 1000 प्लस 100, 1000 प्लस 0, यह add करते जाओगे, तो यहाँ पर total आपको cost मिल जाएगी, बिलकुल मिल जाएगी, सर कोई दिक्कत आली बात देना, cost आपको मिल जाएगी, सर average fixed cost कैसे निकालोगे, average fixed cost कैस इसको output से divide कर देना, तो यहाँ पर तो नहीं लाएगा, कुछ भी नहीं आएगा, फिर 1000 से किसको divide करदो का, 1 से divide कर दो कितना आजाएगी, कर देखेंगे वन थाउसन को 2 से डिवाइट कर देना कितना आ जाएगा 500 पिर 1000 को किस से डिवाइट कर दो कि 3 से कितना आ जाएगा 333 ऐसे करके आपके सर बिल्कुल निकल जाएगी. कोई समस्य वाली बात आएगी. आईगी क्या सर बिल्कुल भी नहीं आएगी. अब यहाँ पर देखेंज़ वेरियेबल कॉस्ट. अब देखें़ एवरेज वेरियेबल कॉस्ट. सर अवरेज किसे कितना आ अएगा सबस्टेर कुई से कितना आ चौप sulph slip unfortunate कुछ से कितना आएगा सबस्तिक चुछ से निकालो कि इसके दो तरीकें या तो यह 1000 प्लस 50 यह आजाएगा 5000 प्लस 45 प्लस लो यह आजाएगा या फिर अब टोर्याबल कॉस्स कितनी थी Japanese dollar एंच धी पड़ाल कोस्स कितनी करेंगे यह प्ल मारिंच को की से निकालनला है इसके समस खेसे निकालन है है से हम चेंच कीसे निकालन टोरस निकालनल कोस्स या तो इसका चेंज निकाल लो है कि है और अपर 150-1,050-1,050-0, सब्सक्राइब एसे करके आप मार्छीनल का लोगी मैंचिंपक्स को तो कितना डिफरेंस आ रहा है तो कितना डिफरेंस आ रहा है सर ऐसे करके आप मार्जिनल कॉस्ट भी निकाल लोगे सारे समझ में आये कैसे कैसे निकल रहे हैं अब ठीक से यहाँ पर देखते हैं एक से मेरी बात सुलो मैं और एक मेरी बात सुलो इसे इसे पर आप एक मेरियेबल थे क्रोंगे थे इंक्रीजिंग रिटर्ण टू इंक्रीजिंग रिटर्ण टू फेक्टर् के वज़वता है कि हां इसी के करराण यहां पर नौर्ट बता सकते हैं उपनी टोटल Valley लुदी रहती है फ्शु रिटिक्स्स सब्सक्राइब रहेगी कि हमेशा y-axis से शुरू होगी because zero unit पर भी कुछ न कुछ तो cost रहेगी दूसरा आपकी total variable cost initially इस point से शुरू होगी because जैसे ही आपका zero units पर zero units पर कोई cost रहने वाली है क्या नहीं रहने वाली total cost कितनी रहेगी total cost भी यहां से शुरू होगी because zero unit पर कुछ न कुछ टोटल cost रहेगी और यहां पर रहेगी अब देखो इसका curve जो देखो पहले जो है increase हुआ total variable cost इंक्रीज हुआ decreasing rate से उसी प्रकार total cost भी increase हुआ decreasing rate पर यहां पर देखेए इसलीए यहां 分कर इंक्रीज हुआ है यहां पर 0 से 50 पर आ गए जाना चाहे था काईदे से कहाँ पर आ गाए हुआई कि तना हुआ सर्ड चाली संट का यहां पर हुआ होता हैं किक्रीज हम बता है। इनिशले आपका जो तो marginal product जब increase होता है, सर आपका marginal product आपका increase होता है, पता है आपको marginal product increase होता है, तो आपका total product को क्या होता है, सर total product अपना total product increase होता है, increasing rate से याद आ रहा है, याद आ रहा है increasing rate से बिलकुल याद आ रहा है, इसी time पर आपका marginal cost जो होता है वो fall होता है, marginal cost फॉल होता है, total cost increase तो होत है लेकिन decreasing rates हो और इसी दोनों के फिनोमेना को सर इन दोनों के फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं प्यार से इन दोनों के फिनोमेना को हम प्यार से क्या बोलते हैं इन दोनों के फिनोमेना को ही हम increasing return to factor बोलते हैं इसी इन दोनों के बिलकुल fall हो रहा है, इसी fall के कारण क्या हो रहा है, यह total variable cost increase हो रहा है, decreasing rate से, यहाँ पर तुम्हारा marginal cost fall हुआ, यहाँ पर तुम्हारा marginal cost fall हुआ, और तुम्हारा total variable cost increase तो हुआ, लेकिन कैसे हुआ, decreasing rate से, और यहाँ पर देखो, total cost increase तो हुआ, लेकिन कैसे हुआ, decreasing rate से, increasing rate. से बात समझमा ही इंक्रीजिंग रिटन वाला सीन समझमा है. बिल्कुल सर, कोई समस्य वाली बात गै. अब यहां पर देखो, जब इसके आगे हम चलते हैं, इसके आगे हम चलते हैं, तो क्या होता है? इसके आगे सर, आपका marginal cost Ukraine. लगता है इसके आगे आपका marginal cost increase होने लगता है किया होने लगता है आपका marginal cost increase होने लगता है ना मार्जिनलव्ड इंक्रीज होने लगता न इसको सर हम डिमेनिस्टिन डिमेनेशिंग मतलब क्या होता सर् Manual डिमेनेशिंग रिटर्ण्टू फेक्टर य्याद आ रहा है आपने, पहले बताया था कि अपना marginal product fall हो जाता है marginal product fall होने लगता है और उसकी वज़े से total product increase तो होता है increase तो होता है लेकिन किस rate से होता है decreasing rate से किस rate से होता है decreasing rate से किसी के कारण से diminishing diminishing return to factor के कारण क्या होता सर आपका marginal cost increase होने लगता है marginal cost increase होने लगता है और इसके कारण total cost increase होता है increasing rates total cost बोल लो या फिर total variable cost बोल लो एक ही बात है बात समझ में आ रही है यह देखो यहाँ पर फंडा यहाँ पर यह देखो फंडा अब इसके बात क्या और है marginal cost एकदम उपर जंप ले लिया है इसके कारण ही जो total variable cost एकदम चड़के बोलता है उपर एकदम जाता है किसी को हम बोलते है diminishing return बात समझ मारी है बताईए सर जल्दी बताईए सर मजा आ रहा है नहीं आ रहा है जल्दी बताईए ताके शोड़ो हम इधर पूरा concentrate करते है total fixed cost कर्व कैसा बनता है सर horizontal state line होती है parallel to x-axis total fixed cost तो हमारा fix रहता है हमेशा ठीक है यह हमेशा सर कहां से start होता है y-axis rate start होता है because fixed cost सर इंकर होती है अगर output 0 भी होता है तो ठीक है यह सारी चीज़े तो मैंने तुमको already यह बोलते बोलते भी समझा जी क्या तुमको graph अच्छे diagram अच्छे समझ में आया या नहीं है कि मज़ा आ रहा है सर बिल्कुल सर एकदम मज़ा आ रहा है पूरा concentration से आप काम करते जा रहे है कि पूरा एकदम अच्छे से रिवाइज हो रहा है आप कहा ते सर अभी तक बहुत मज़ा आ रहा है इसके बाद दोस्त वन शॉट रिविजन देखते रहे ना टाइम टू टाइम पर वन शॉट रिविजन बहुत अच्छे से रिवाइज हो अब यह और डिटेल में लेकर गया हूं में एक गंटे के अंदर कि वहां पर कहा र अब आ जाई ये शॉट रन एविज कोस्ट कर टौब लुए अवरेरेज कोस कर देखो अब और एवरेज कोस कि समीसे पहले बात करें फिकश्क जफिक्श कोस को आप डिवाइड कर दे थे नमबर अव यूनिट से ता आपका Кया आ जाता है ऐव्रेज वेरेज वेरेयबल को कैसे निकालते हैं जब आप टोटल वेरिबल कॉस्ट को डिवाइट कर देते हैं नंबर अफ यूनित से वेरिबल कॉस्ट यह मैंने तुमको उपर ही बता दिये और अब अब रिलेशन्शिप भी एक बाद देख सकते हैं मारंजिनल कॉस्ट और येवरिज कोस्ट को सेम जी होती जैसे अपने MP और मतलब जो जा किसा मार्जिनल कोश्ट कम रहेगा कोस्ट से तो आफ्रेज कोस्ट फॉल वहुन से यहुं talks के बड़ाबर हो जाएगा तो आपका Dobrie जायगा और छहमारा स्टीनकभवत वहारह में जाना तो विकाज अगर मैं भगा दूगा ना इस चेप्टर को भगा दूगा ना तुमको समझ में नहीं आगए तुमको समझ में इसलिए आ रहा है क्योंकि मैं तुछ जादा कॉंपलेक्स है यह बहुत सारे बच्चे को पल्ले ही नहीं पड़ता है बात समझ मा आ रही है बात समझ मा आ रही है यह नहीं आए लिश्टा को इसलिए इधर आ जाओ लॉंग रन एवरिज कॉस्ट को पर एंक्यू संफिंग डिफरेंट लॉंग रन एवरिज कॉस्ट को अभी तक हम ने क्या पड़ा सर अभी तक हमने शॉटर रन एवरिज कॉस्ट को पड़ा कैसे कैसे काम से लिकार एलेशन्शिफ अगरा होती है सब हमने देखा किसकी सर शॉटर रन एवरिज को अब आ जाओ लॉंग रन एवरिज कॉस्ट सर इस पीरिड ऑफ टाइम दूरिंग विज अफर्म के वैरी ओल इस इंपूट सारे इंपूट समय कर सकते हैं और जो है मस्त काम कर सकते हैं बास समय मारी है बिलकुल सर बिलकुल बिलकुल सर लॉंग रन में हम कोशिश करते कि यह लीस्ट पॉसिबल कॉस्ट में अपना बेस्ट आउट्पूट कैसे एची हो जाए पैस आउट्पूट अपना कैसे एची हो जाए हम लॉंग रन में यह कोशिश क रिखेंग सारे श् Hil mail क्या एक सब्सक्राइए प्यार्स के वहते हैं कि क्रव कि सब्सक्राइब पर काम कर सकते हैं कि कर्व पर सर किस कर्व पर सर हमको जो है least cost मिल जी सर किस कर्व पर हमको least cost मिल जी आप देखो यहाँ पर ध्यान से यहाँ पर अब ध्यान से देखो क्या होता है अलग-अलग हम शौर्टरन बनाते हैं यह शौर्टरन हुआ यह शौर्टरन हुआ अलग-अलग शौर्टरन बनता अर आए सै बिल्को समझंगा है अब यहां पर बहुत जादा डीटेल बात होगी सर्ब बहुत जादा डीटेल इसमें हमने बात करी ती लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा यह डीटेल है न उसकोgage मेरे detail बात करी थी क्यार अलग-अलग curve हम कैसे बनाते हैं उसको आप उसमें cover कर लेना जब आप वापस revision करोगे ना cost का revision करोगे ना बन short से तो उसमें cover करोगे तो और अच्छे से इसमें समझ में आएगा जब वो बढ़ता है सर वो जो बाद में बढ़ता है सर उसको decreasing return to scale वोगे उसको decreasing वाला जो पार्टन है यह वाला जो पार्टन है यह वाला जो पार्टन है के लिए पास समझ में आ रही है कि पास समझ में आ रही है नहीं आ रही सब बिल्कुल सब क्या हुआ भाई क्या लड़ रहे है कि खुल कुछ इस दर फोकस करना है बहुत कहां पर जो पॉलना एक दूसरे तो इदर पूरा फोकस करो इदर ध्यान दो जो falling long run average cost curve है वो increasing economies of scale की वज़े सा आता है from internal and external economies of scale अब आपनने बात करी आइस सर्ज एक्स्टरन बश्व की वजए से होता है कि creation होता है इस की बॉल इस की वज़ेश्व से होताह च्छेटरा था इस मीं कुरें स्मित होता है इस से बार संप्रहन सुख जल्दी वताइए बाश्व मारी एब highly इस की प्लास सिर्ण कि दॉलिफ़ बात करना za एइसे से शाहते हैं किसलिए वज़े से होती है इसा वह बहुत बढ़िया टेकनलोजी वगरा लेकर आ जाते है सबसे मैनेचीलन एक नॉमीज होती है इनिछाली टो मैनेचमेंट बहुत अच्छे सा काम करता है उसके से और अच्छे से चीज़े चलने लगती है और अच्छे से जो है चीज़े समझने लगती है specialization वगएरा होता है लेकिन बाद में जो है management में ही दिक्कत परिशानी आने लगती है तो सर वो management एक दुसरे से जो सवस्यान commercial economies और डिस प्रिस्की हो जाता है अपना business वगरा आजाता है तो बहुत जादा एक लंबे सतर पर पहुशने के बाद बहुत सारी problem आती है और external economies क्या होता सर उपर तो आपने क्या पड़ी तरी अभी आपने सारी क्या पड़ी internal economies और डिसक्वन पड़ी और external economies जो बाहर की तरफ से आती है इनीशली तो सर क्या होता है हम जो है बहुत अच्छे जो है माल उठा पाते हैं लोग अपने को सपोर्ट करते हैं इंडस्ट्री एक्सपांड होती है बहुत मज़ा आता है करते हैं लेकिन बाद में सर बहुत जादा competition बन जाता है सब सारे लोग आ जाते हैं तो इतना जाद एक ही काम करना है इंडस्ट्री में आदमी तो वह skilled labor जो है अपने country में निकालने लगता है इंसान के पास technical knowledge होती वह हमको as a neighbor जो है अपने को काम दे सकता है इसकी वज़े से भी अपना long run average cost of degrees होने होता है लेकिन बाद में वही सर बहुत जादा bargaining power बढ़ जाती बहुत सारे इंडस्ट्री ट्रांस्पोर्ट बगेरा हो जाता है इंशॉरेंस हो गया बैंकिंग चैनल्स हो गया यह सब ग्रो करने लगती एक्स्टरनल एक्कोनोमी गवर्न्मेंट बढ़ावा देती तो और भी अच्छे से चीज़े चलने लगते लेकिन बाद में सर बहुत जादा प् प्रॉब्लम भी हमको क्लिएट करती इसकी वजह से सर एक्स्टरनल डिस एक्कोनोमी से भी होती है बात समझ माया है इसी बात पर सर हमारा कॉस्ट वाला जो चक्तर है वो भी अच्छे से रिवाइज हो चुका है एक बार इसका आप वन शॉट और देखलोगे तो आपको वन एक वनन शॉट से ही रिविज़न करो बाद में वन शॉट से ही रिवेज़न करो कि वो और जळाधा डिटेल है लेकिन मैं यहाप पर ब्रश अप करवा के बात समझ मes आई या नहीं है जलदी से बता है जलदी से बता है जलदी से बता हैcono अब हमारा नया चप्टर स्टार्ट होने वाला है न्यू चप्टर, कौन-कौन एक्साइटेड इस जल्दी बताईए, न्यू चप्टर स्टार्ट होने वाला है, जल्दी से बताईए, कौन-कौन नया चप्टर एक्साइटेड है, जल्दी से बताईए, कौन-कौन नया चप्टर एक्साइटेड है, पताऊ सब, न्यू चप्टर स्टार्ट करで है, पुरा मेराथॉन खतम करना नहीं, लिशाख खतम तो हम करके रहेंगे मार्केट करेंगे बिलकुल मार्केट यस सर अब मार्केट करेंगे बिलकुल मार्केट करेंगे मैं बस बॉटल में पानी भर के लाया I'm coming in 2 मिनिट्स आप यही पर रहिएगा कोई ब्रेक वगरा नहीं दे रहा हूं में आप मार्केट वाले नोट्स उठाके स्टार्ट करेंगे उसको एक बार रिट्स करेंगे दो मिनिट्स में बॉटल भर के लाया प्रेक नहीं है ठीक है करते हैं झाल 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 ठीक है नए चप्टर शुरुआत करते हैं दफाकेदार तरीके से नए चप्टर को स्टार्ट करते हैं दफाकेदार तरीके के भर लाया में पानी अब देखो इधार अधर देखो ये इधार देखो भूँ अच्छा चप्टर है ये वह बहुत चुन्नुमुन्ना मार्कट प्राइज्ट इन डिफेर्ट मार्कट में इचर्थ के रेडि क्या सब रेडि हो दोस्तों तुट को ऑलकुल सर्द टिफेर्ट मार्कट के हम बात मनी वेल्ःट तरफ दूभाइन करती हैसे looked up हम कितना पैसा खर्च करें और इसको हम बोलते हैं ठ्राइस ठीक है हंप को किटना वेल्यएशन मिल सकता है उसको बोलते हैं बिसिकली प्रैस बात समझ्द मारी यह बिल्कुत सब अब मारी जो है यह दो चीजों सेuct पर सकती है तोब यहां पर एक बाद ध्यान से सुनिएगा एक बार हम क्या देखते हैं साथ हम देखते हैं क्या नहीं देखते हैं हम क्या मारी है हम economics हों हमेशा कहें देखेंगे हमको कितना उससे मिल रहा हम इतना पैसे दे रहे हैं तो हमको कितना आइटम मिल रहा है हम इतना पैसे दे रहे हैं तो हमको कितना आइटम मिल रहा है यह हम देखते हैं अब यहां पर देखिए elements जो होते हैं अपने market के वो क्या-क्या होते है elements क्या होता सर बायर सेलर्स प्रोड़क्ट बार्गेनिग पावर नॉलेज और एक प्राइज होनी चीए तब जाके अपने इक मार्केट ब़ता सर लिसक्लासिफिकेशन अवार्केट के बात करें तो मिलता है मुझे बताईए मुझे बताईए और मॉट्स मार्केट में चीजें मिलती है जो की अपने वो होते हैं अपने लैंड लेबर कैपिटल एंटरपी और प्रोड़क्ट मार्केट मतलब उसको फेक्ट अपने को मिलते मार्केट को 말 के पाकेट ता शुका मार्केट रिजनल मार्केट नेशनल मार्केट इंतरनेशनल मार्केट अलग-अलग चीजों में डिवाइट कर पाएंगे बिल्कुल डिवाइड कर पाएंगे, local market मतलब जो अपने local area में जो है establish होता है जो local area में जो देखने को मिलते हैं सर उसको हम local market बोलते है, regional market उसको बोलते हैं, जो अलग-अलग cities वगरा में जैसे तुम कहीं पर जाते होगे, जहां पर local regional level पर market चलता है, कुछ-कुछ लोग जो प्रिश्व ध्रश्य को बोलते हैं,।iston के बिसेश्व पर कैसे कैसे define हो सकता है, अपना market सबसे पहला है very short period मार्केट मकलब क्या होता है, very short period मार्केट मतलब क्या होता है, very short period मार्केट मतलब जहां पर supply fixed è, it cannot be increase or decrease instantly, क्या बोलोगे sr, जहां पर supply fixped, यहां पर supply fixed, it cannot be increased or decreased immediately, उसको हम क्या बोलेंगे, very short period market, very short period market, जैसे की flour, fish, eggs, fruits, milk, जो अपन local markets increase, अपन बोल सकते हैं रहे बहिए, चलो आज ज्यादा vegetable लाओ, अभी cabbage लाओ, ला सकते हो क्या नहीं लाओ, उसको हम बोलते है, very short period market, short period market क्या होता है, जो थोड़ा सा बड़ा होत होता है, किससे से short period से, खोड़ा सा बड़ा होता है, अपने short period से, मतलब क्या, आप अपने variable factors को use करके, जहां पर supply बड़ा सको, सर, जहां पर आप variable factors को use करके, अपनी supply बड़ा सको, सर, उसको हम क्या बोलेंगे, सर, उसको हम बोलते है short period market, सर, उसको हम बोलते है short period market, बात सम होते हैं और supply जो है बढ़ सकती है और alter हो सकती सर उसको हम क्या बोलते हैं और लॉंग पिरेट में सर जो equilibrium आता है उसको हम equilibrium price बोलते हैं long run equilibrium price या फिर नॉर्मल प्राइस और वैले long period कौन सा होता है सर जहां पर सदियां बीच जाते हैं और धिरे धिरे changes होता है ना जैसो कोईड के पहले का जो है मार्केट कोईड के बाद का मार्केट काफी हद तक जो है चेंज हुआ सर इसको हम क्या बोलेंगे वेरी long period एफिर सेकीड़ हो जाती है जैसे मंडी में गये तुम अपना अनाज लेके किसान मंडी में गया उसने अपना अनाज दिया सामने से क्या हो लेंगे फटक्षट और सटों को होगा क्या होगा सकता है और अनदी बेसित सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो सकता है on the basis of regulation जो बहुत ही तरीके से अच्छे से चलते हैं जिस पर लीगल लॉई रूल्स लगते उसको हम हम रेग्ड बोलते हैं बहुत है पर सब्सक्राइब तो क्यों जैसे की फ्रीं मार्केट होते हैं जहां पर कोई भी डिपैंडेंची नहीं होती कोई भी जिसका लॉज वगोला रूलस लेगिंशेंट जिसका कहीं पर भी निलिगता रु सर उसको हम बोलते हैं अपना हो गया हो ठीव हो गया लाइग उसको हम बोलते हैं फोल सेल मार्केट जहां पर बड़ी कॉंटिटीज जील होती है जहां पर बड़ी कॉंटिटीज जील होती है जहां पर बड़ी कॉंटिटीज जील होती है जहां पर छोटी-छोटी कॉंटिटी जील होती, small quantities जील होती है Please wait Hello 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 Hello, Hello, अभी ठीक है अभी ठीक है अभी ठीक है Economist Adams में तिसलिए नहीं आ रहा है On the basis of competition, competition के basis पर सर हम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं सर चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं यह लैग जितना टेंशन नहीं देता उतना यह लैग इमोजी देख के हो जाता है सर चार पार्ट में सर डिवाइड करते हैं सर परफेक्ट कॉंपटिशन मतलब क्या सर जहां पर इसमें अपन डिटेल की बात करने वाले आगे वाले जो चप्टर आएगा न उसमें सर परफेक्ट कॉंपटिशन मतलब जहां पर बहुत साले sellers हो सेल कर रहे हो आइडेंटिकल प्रोडक्स किसको सर बायर को मोनपोलिस्टिक कॉंपटिशन क्या होता है सर जहां पर selleroti кई हसे चोछ करने और सर मोनपोली कै वताई जहां पर सिंगल सेल्टर हो तर यहां पर बहुत अच्छा सा एक जो है मैंने तुम्हारे लिए टेबल चोकेस किया हुआ है क्या जहां पर number of sellers very large हो उसको हम perfect competition बोलेंगे जहां पर थोड़े large हो उसको monopolistic बोलेंगे oligopoly में कुछ number ही होंगे monopoly में केवल एक होगा product differentiation सर perfect competition में सारे same to same रहेंगे monopolistic में हलके से अलग होंगे oligopoly में लगबग same होंगे और monopoly में तो extremely अलग होगा रहेगी डेटर देन वन रहेगी oligopoly में less than one रहेगी और monopoly में भी लेज़न डिगरी ओफ control सर perfect competition में तोबन price taker होते है monopolistic में भी कुछ हद तक control में रहती ही बाकि तो नहीं रहती है टोटल revenue average revenue and marginal revenue आ गए सब जल्दी जल्दी आ जाओ जल्दी जल्दी आ जाओ मेरे मित्रों होँ तोटल revenue क्या होता है कि अधर amount of money which the firm realizes by selling certain units of commodity तोटल revenue क्या होता सब जो टोटल turnover होता है सर आपका जो total amount आपको recoverable है ना कोई भी quantity वगरा sell करने पर सो उसको हम क्या बोलता है सर उसको हम total revenue बोलता है बास हमनमारी ठीक है सर जब आप price और quantity को multiply कर दोगे प्राइस और quantity को multiply कर दोगे सर उससे क्या आता है अब यहां पर ध्यान से देखिए अब यहां पर ध्यान से देखिए अब जब प्राइस 30 रुपे थी और quantity शोल 40 रुपे थी तो total turnover कितना आएगा बारा सो आएगा नहीं आएगा सब बिलकुल आएगा बारा सो तो ऐसे ही सर अब जब आप total revenue को number of units से डिवाइट कर दोगे number of units से डिवाइट कर दो तो क्या आएगा कि अब जब आएगा नहीं आएगा सब्सक्राइगा जैसे सर एग्जांपल दिया हुआ देखिए आपकर कि तोटल रेविन्यू 1000 रुपे था और आपका सेल 100 यूनित्स था तो आपका एवरेज जबिटीच शायद लूज हो जब तक नेट चलेगा तब तक अब पढ़ाएंगे अगर नेट अगर गया यहाँ पर आंगी तुफान चल रहे हैं कि जब तक रहेगा जब तक अपन पढ़ते रहे हैं कि कमजोर चल रहा है कि क्यों कि एक से चल रहा है थीक चल रहा है बहुत हो रहा थे वीडियो चाहिए कम जोर चल रहा होगा थोरा थे ठीक है मार्जनल रेविन्यू क्या होता साथ चेंज इन तोटल रेविन्यू इसका जब चेंज देखेंगे जैसे हम यहां पर चेंज देखेंगे जैसे अपन यहां पर चेंज देखो टोटल रेविन्यू कितना आया रहा सर एक यूनिट पर टैन यूनिट आया यूनिट पर सर सेकेंड यूनिट पर 18 तो सर हमारा चेंज कितना आ रहा है यहां पर देखो 10 से 18 कितना चीज आया रहा है यहां पर 18 से 24 कितना चीज आया यह ग्राब देखने को मिल रहा है सर क्या हो रहा है यह मार्जिनल रेविन्यू तो अपना क्या हो जाता है मार्जिनल रेविन्यू सर यह एक तरीके से तो प्राइज ही है एक तरीके से तो प्राइज है, प्राइज का जो चेंज आ रहा होगा, अब इनिशली देखो, क्या होता है, अपना टोटल रेविन्यू इंक्रीज होता है, इन क्रीस हो रहा है, लेकिन किस रेट सो रहा है, तर अपना अवरेज रेविन्यू क्या हो रहा है, और अपना अपना मार्जिनल रेवेंडियू बात समझ मारी इस बिल्कुल समझ मारी कोई दिक्कत आली बात नहीं है पर ठीक से एक बार आप पढ़ो गे तो क्या होगा अपना एवरेज रेवेंडियू कर्व जो है वो slope-downwards क्योंकि वो इंवर्स रिलेशन्चींटे बता रहा है किसमें सर प्राइज में और प्राइजरी से गिर रहा है है एक से गर रहा है अपना मार्जनर रेवेन्यूं नीचे है किसके आवरेज रेवेन्यू जल्दी नहीं डिल्कुल समझ बाइया नहीं कोई दिक्कत ताली-परिशाग करें वाज कि आप समझ में यह वाला रिलिश्टिशिप को समझ बात नहीं है हाँ आज टाइम काई पता नी चला छे बच गवल्द आपने पाच घंटे से पढ़ाई कर रहें बॉस पाच घंटे से बास समन मारी है पाइफ आर्स वे आर कंटीम्यूसली स्टडिंग कैसा लग रहा है तुम इतना लंबे सिटिंग देते हो खुद बैठते हो नी बैठते हो यह को बताओ इतने लंबे घंटे तुम खुद बैठते हो नी बैठते हो कैसा जोश है अभी यह बताइए ना अधा आ रहा है हाँ अधा टोटल रेविन्यू में सेली इंक्रूडड़ होती है अधर इंक्रूड़ड़ नहीं होती है कि इतने गंटे के आप जो है सिटिंग देते हों एक बार भी यह बताओ ना जड़ा कि आज रात को भी लाइव आजाना सुबह तक पढ़ेंगे बीसी के भी खतम हो जाएगा कि इसा जो से चाहे पांच गंटे और पड़ाओ सराव कि इस तो इस तो पांच गंटे विद्प्रेक रेक लिया करों अदर ब्रेक लें लेक ब्रेक लें हो जाएगी द्वाइब लेक लेकर शेह साथ गंटे और तीन घंटे हो पाता है मैं नहीं भी आप पड़ना है सेल्फ स्टडी पर घ्यान बने तभी मज़ा आएगा कि दो दिन और मिल जाए ख्लास को नॉन्मल बेटने क्या दुद्व जाएगा नहीं नहीं आधा तो पड़ेगा तो कि बैठना तो पड़ेगा नहीं बैटों के तो कैसे अधा पीची के भी निप्टाद देल जाहां सब निप्टाद मेना कि सभय और नेगेटेव नहीं होता है कि एस़ वेफ्रों कैसे नेगेटिव वह सकता है कि बूसक्तीज नहीं हो सकती तर्थ संदन भाई तर एक बार में दो घंटे तक बैटा हूँ कम से कम दीरे दीरे हो जाएगा अभी सिए फांडेशन पर हो ना तुम लोग दीरे दीरे जो है चीजें जो है और ग्रोथ पर आज़ेगे लेकिन हाँ एक बात में बोलूंगा जब तुम रवाइस करने बैटो नहीं सारे जो चप् नहीं देख रहा है मुझे वह उन शॉट्र रिविजन सीरीज किसके देख रही है कि अधा चिंता मत करो समटें अधा तब जेहलने लग गया है मेरा अधा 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 इडम स्मित एंड अलफिंड मार्शल ने हमारा जो है बताव शॉट डेख वागा तर बीसी के का जब आप करवाओगे तब ही एकदम कंप्लीट कर रहा है कंप्लीट हो जाएगा मेरा सिर्फ दो चैप्टर की है रहे राकेश जीन चिंता मत करो नहीं सर देखूंगा धीरत बोलड़ा देखूंगा मैंने देखा है कारति बोला तीन टाइम देखें है मैंने देख लिया है स निकीता पाटितार बोलड़ी सर मैंने देखा हुआ हमें तो बहुत बार देख लिया सर प्रभजीत मैंने देखा है समधिंग डिफरन मैंने सारे वन शॉट दो बार देखे लिए हैं वन चॉट सर मैं तो पहली बार ही देख रही हूं आपका लेक्चर प्रिशु का मैं एकमिक's का रिविजन हो जाएगा इकनोमिक्स का पूरा रिविजन हो जाए खांज मारी वाट ग다가 हाट को हमने कि अद्हें हर सब्जेक्ट में जाल ले सकता है है तौरह लेक्षर नहीं लगता है record है। जैसे लगता है आप लाइव हो इसा कल से स्टार्ट कर दूंगी वन शॉट देखना विल्कुल रिशु का कल से वह स्टार्ट कर दो के ना तो बहुत साही चीज़ा ओटमेटिकली चीज़ा होताईगी कि आज मैंने यह मैरेथान इसले लिया ताकि में वह सारे स्टूडेंट्स को सिंक में लाना चाता था एक बार मैं ब्रश आप कर दूंग और बार बता दूंग कितना इंपॉर्टेट लिए कि अपने सारे हो जाते हैं और कंप्लीट पूरा कोर्स हो जाता उससे कि वन चॉट की तो एक एक लाइन यादा होगी विकॉम की एकजान होने से लाइब लेंगे अटेंड हो सकता कोई बात नहीं कोई बात नहीं दो अच्छा मैं सोच रहा हूं एक चीज़ मैं सोच रहा हूं जैसे सब्सक्राइब करें यह जादा कुछ इसमें बचा नहीं है ऐसे तो इसको वन चॉट में आप देखो तो ज्यादा बेटर हो जाएगा आप कोई शूनी यह यह प्याला चप्टर अल्रडे इसमें वन चॉट में हैं मैं सोच रहा हूं जो mcqs हैं आपने mcqs जैसे for example mcqs अलग-अलग जगह से हैं जैसे स्टेडी मैट कि कडी मैट कि अधिक है रटीपी एमटीपी या कि अलग-अलग जगह से जो है mcqs है तो इसको अपन compute करके डाल सकते सकते कि ठीक है नहीं था कल है continue करने रहा हुए बहुद में बात कर रहा हूं आप को ई आप लोगों से भुवद में बात कर रहा हूं पर इसको지는लो जैसे अपने जो स्टडी मैट में है RTP में है और MTP में है और अपने स्टडी मैट में यह है पताइए ज़रा मैं सोच रहा हूँ जैसे बहुत सारे स्कूडेंट को नाम एंश्यू वगरा जो है फटाफट जो है सौल करने में दिखकत आती है फिर डाउट्स जो है बहुत सारे एंश्यू में आते हैं स्टडी मैट के रिलेटेड डाउट्स आर्टी एंटीप एंटीप से रिलेटेड हम इसके अलग-अलग सेशन बजाए जैसे स्टडी मैट के सारे एंशी वह मैं सारे एक बार पूरे लेक्चर में रिकॉर्ड कर दू उसको फिर अगर तुम किसी स्टडी मैट के किसी एंशी क्यों में दिखकत आया तो डायरेक्ट तुम जो है आगे मैं सीकुन्स वाइस मेंट कर सकते हैं, ऐसा मैं सोर्ट रहा हँ नगे कि बताईए का एक ना करते हैं से इसको एक दिन पहले मैं आपको इंफॉर्म कर दो कि इल्कुल मैं इनफॉर्म कर दो अच्छा एक काम करते हैं अभी शायद हो सकता है तुम जो बहुत ज्यादा एक्जर्शन हो चुका हो तुम लोगों को तो यह जो बचा हुआ महरत होना अगर हम हुआ तुम कर लेंगे या फिर वन शॉट बूर भी एनफ वर यू मैं सोच रहा हूं आपके साथ एक सेशन जो ह मैं सेशन आफांने कंज्यूमर वाला जो पूरा चैपटर किया है ना कंज्यूमर वाला कंज्यूमरell वाली य्यूनिट करें करेड़ी किया सुखकंप्रूर्वाले हम उसको सुखळ में अलग से ब्रेलिस THR बनवा दूए लुए क्या बोलता हूं एक ब्रेक लेके हम mcq solve कर लेते हैं थोड़ी से अपनी exam related practice गी हो जाएगी बताईए बताईए जल्दी से बताईए जेको मैं तुमको मार्केट का बताऊ ना अल्रेडी जो चीज़े हैं करने के लिए कौन कौन ready है जल्दी से बताईए एंसी क्यों solve करने के लिए कौन कौन ready है जो भी mcq रहेंगे एक दिड़ घंटे में पूरा काम हो जाएगा अपना और बाकी मैं one shot recommend करूंगा जो भी है देखो मैं तुमको बता देता हूं one shot में क्या pending है एक इंट्रोडक्शन वाला चेप्टर जो कि बहुत जल्दी आ जाएगा और एक मार्केट का लास्ट उनिट और उसके भी नोट्स होगे डन है मेरे पास ठीक है तो ज्यादा टाइम लगे का नहीं मुझे तुम यह मान के बहुत बहुत बोल रहा हूं लुदिन अ वीक, पुदी इंदर आपका पूरा पूरा यह एकनोमिक्स उस पर चले जाएगा पूरा का पूरा आपका एकनोमिक्स उस पर चले जाएगा बास्वन मारिया जिन्ता मत करो यार वो भी चले जाएगा उसके अभी हम कंजुमर बीहेवियर का पूरा का पूरा सॉल कर सकते हैं तुम बोलोगे तो बहुत बढ़िया चंदर बहुत बढ़िया चंदर सर मेरा CUT भी है सर SRCC टारगेट फिर CA फाउंडेशन भी है सर 11 से 13 गंटे देता हूं सर डेली के डिकेटड नहीं कर पाता हूं साथ और CA फाउंडेशन को देता हूं फ़त बढ़िया देवाश हो जाएगा काम भी है कि तर आप यह नंच इसुड लें लोगए करर थिक के बिल्कुल धीर्स तो हम ब्रेक लेए थे हैं हमारा ब्रेक लेक लेए था हम कि कहाना वगरे आप आप खाके आजये याँ तो हम फ़्रौसर जादा बड़ा ब्रेक लेए थे है को एशु नहीं है सेवन पीएम का रख लें क्या बताईए है जल्दी बताईए है हां लाइव लूंगा गितांजली चिंता मत्द है हमारा सेशन स्टार्ट हो जाएगा कंजूबर विहेवियर का तर में किंता ही नहीं कितना गंटे पड़ता हूं अभी कि एमसी क्यों यहीं पर होंगे आप आप यह सेशन अपने को बाद में डालना रहेगा इसलिए अब क्षान वगरा करके आजेए आप कि 7.00 पीम से हम कंटिवर कितने से सर 7 पी ओक्यों शाटीए थेवं पीम से हम कंटिभी जाने जाच आजै एक थास्ट के चाहिए विर्ध कि बाट जाच धिर्ध इना इना टूर पलाटीज कि झार पलाटीज चाहिए अच्यट पर चाहिए वूर दक वार्ट देद्सकेत्स गाहिए उर्टच पेंके तोकूließen झाल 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 वेल्ल कHN back कर फर 스송 k वेलिकाग में प्यार क्या थाजिक । कि एड बायों झाल झाल जल्दी जल्दी आजाओ सब जल्दी जल्दी आजाओ सब झाल झाल जल्दी जल्दी बता दीचे कैसे हो आप सब जल्दी जल्दी पटाफट पटाफट अपडेट कर दो कैसे हो आप सब जल्दी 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 की QUESTION क्या सब रेडी है जल्दी से बता दीजे क्या सब रेडी है रेडी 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 है सब रेडी है सब प्रोडक्शन और कॉस्ट के एमसी क्यों सारे सॉल्व कर देगा क्या करेंगे सब प्रोडक्शन और कॉस्ट के सारे एमसी क्यों क्या सब एक्साइटेड है जल्दी से बता दीजे क्या सब एक्साइटेड है क्या सब रेडी है जल्दी सब प्रोडक्शन और क्या सब रेडी है दोस्त प्रोड यसर् वीज़ डिडि टो वी आर डि टो वी अरडी टो वी एर डी टो वी रडी टो वी घुरी यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करेंटली देख रहे है अभी हमने जो है बहुत हद तक आज मेरेथान का लुप्त उठाया लेकिन एक नई सीरीज अभी हम स्टार्ट करने वाले जिसमें हम स्टडी में इसके बाद में आपको कंपाइल करके इसे देता रहोगा क्यों सरी आली सीरीज आप क्यों लेकर आ रहा हूं इसलिए लेकर आ रहा हूं क्या सब रेड़ी है सथ ठीक है तो शलो शुरू करते हैं दोस्तों कि मौसम बड़ा वैवाल करके अभी पूरा कॉंसेंट्रेशन सर आप मुझे इधर दीजिएगा तर पूरा कॉंसेंट्रेशन मुझे आप इधर दीजिए कि तर बिल्कुल रेड़ी है पूरा हंड्र परसन हम फोकस देने के लिए आपको रेड़ी है ठीके दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत है इस MCU सीरीज में जहां पर हम कोशिश करेंगे कि एकनोमिक्स के और अगे बढ़ सकते हैं अगर आपको परिशानी आ रही दिक्कत है आ रही है तो उसका समझ सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं ऐसी हमारी MCQ की जो compilation series है playlist इसके अलग से available रहेगी आपको जब ऐसा लग रहा है कि हमको practice करनी है तो आप यहाली series पर आ सकते हैं देख सकते हैं वैसे आप खुद study material में दे रखें हमारे हां हमारे खुद के institute of chartered accountants of india ने study mat में जो ICAI ने जो questions दे रखें वो सारे आज हम solve कर देंगे जो total MCQ है पूरी इमानदारी से पूरे लगन से हम पढ़ेंगे उसका मतलब समझेंगे और सही answer tick करने के कुशिश करेंगे because at the end अगर हमको 90 plus 95 plus लाना है तो एक मात यही तरीका है लेकिन इसके पहले सर एक request मेरी रहेगी आपसे सर एक request मेरी रहेगी आपसे कि एक बार जाके please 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 आप one shot series का जो one shot series one shot revision जो मैंने आपके लिए निकाल रखे सर one shot revision series जो मैंने आपके लिए लिकाल रखे वो जाके आप देख लिए किसकी सर production post की पूरी की पूरी सीरीज एक बार आप देख लिए फिर आके यहां पर mcq की practice करिएगा because अगर आपने वो पहले देख ली सर अगर आपने पहले वो देख ली तो सर आपके लिए बहुत beneficial हो जाएगी यह वाली सीरीज तो मेरी सबसे request है कि एक बार पहले वाली सीरीज देख लो one shot सीरीज अराम से इस concept की clear कर लो फिर जाके इस वाली सीरीज पर आओगे तो तुमको अलगी feel आएगा अलगी मज़ा आएगा चलो ठीक है तो सर चल चलते हैं हम पहले question पर question number one पर question number one क्या लिखा हुआ है question number one क्या हुआ है question number one क्या हुआ है which of the following is considered production in economics sir किसको economics में production कहा जाता है sir हम एक एक करके चीज़े पढ़ेंगे sir tilling of soil singing a song before friends preventing a child from falling into a main hall on the road painting a picture for pleasure sir मुझे बताईए production किसको बोलते है economics में sir production बोलते है creation of utilities को sir अगर आपने utility किसी के लिए create करी तो sir उसको हम production बोलते है बात समझ में आती है sir यहाँ पर देखो singing a song before friends sir दोस्तों के सामने आप गाना गा रहे हो दोस्तों लोग जो है एक तो आपकी बुराई करेंगे एक तो आपका मजाग उडाएंगे हम आप तो को utility create हो नहीं ना आपको पैसे देंगे करके आपको पैसा मिलेगा तो sir हमारा answer होगा first का a that is tilling of file बात समन्माई concept भी अच्छे समन्माई अच्छा एक चीज और है तुम्हारे लिए एक चीज यह अच्छी है कि मैंने यहाँ पर सबसे पहले सारी स्टेट्मेंट को अच्छे से पढ़ो सारी स्टेट्मेंट को अच्छे से पढ़ो सार सबसेंट में जबने स्टेट्मेंट में में पर्डॉड फेल सकहा है तो बहुत हद थक हद थना राए गेशा लग एपपोचे स्टेट्मेश जएदाग हो रही है कि वीडियो बहुत ज़्यादा लेग हो राएगा सब जल्दी बताएगे कि अरे इधर अपनी बातचीत मत करो इधर मुझे सुनो कि तो जी यह बताओ कि लेग ज़्यादा हो रहे हैं कि हलो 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 कि तो सर कंटिन्यू करो आप तो कि सब ठीक है कोई शूतन क्या रहा ज़्यादा कि अगर हो रहा होगा तो फिर हमको डिस्कंटिन्यू करना पड़ेगा हाथ हिलाके देख लिए तो ज्यादा लेग हो रहा है कि हलो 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 कि ज्यादा बहुत ज्यादा प्रॉब्लों आ रहा है कि प्रणा थोड़ा हो रहा है कि अलेव हलो हलो है कि एक काम करते मेरी बाद सुनों कि कि आज अपने यहीं पर एंड करते साहीं आप जो है वन शॉट सीरीज के बाकिए चीज़ें अप्लीट कर लीजे वन शॉट सीरीज की एक कि आप UC को वगेरा कि आप आप बहुत ज़ादा अटक राना आ मज़ा नहीं आएगा या फिर मैं वह रिकॉर्ड करके डालूंगा ना मज़ा ना आएगा हाँ हाँ राकेश को ही कंट कंट्नाय में को ठीक है बहुत जाधा लैग हो रहा है ठीक है अभी आप जो है वन शॉट सीरीज जो है कंटिन्यू करिए विकाश बहुत जाधा लैग हो रहा है उसको आप देख लीज़े कोई शुनी है कि अब जाधा लैग हो रहा ना या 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 बहुत जाधा हो रहा है फिर मज़ा नहीं आएगा लास लेने में मैं तुम्हारे लिए अलग से सीरीज इसकी में जो है प्रीमियर करके डाल दूगा जो तुमको जो ना आखरी दिन काम में आईगी जंता मत करो मैं अलग से जो है इसकी सीरीज कुई कंपाइल करके डाल दूगा तुमको कोई दिक्कत नहीं आईगी पर अभी जो है मैं रिकॉर्ड भी कर रहा हूं तो बहुत जाधा ही लैग हो रहा है सर अब नहीं टैग ब्रो ट्राई एक बढ़ करो हाँ ऐसा कर लेते हैं ठीक है ठीक है तो आज का सेशन हम यहीं एंड करते हैं बाकि वन शॉट सीरीज आप देखो और भी उसमें चीज़ा हम एड करते रहेंगे ओके बबाई टेक क्यार एंड सी यू इन नेक्स वीडियो जब तक अच्छे से पढ़ो दूसरे सुजेक्स व आना